हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब ठीक होंगे बच्चों। आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, the Limited Liability Partnership Act 2008, और ये हमारा फाइनल चैप्टर होने वाला है बिजनेस लॉज में। एंड हम इस चैप्टर को अगर कर लेंगे तो हमारे टोटल 60 मार्क्स का कवरेज हो जाएगा। ओके सर, सर लेकिन ये एग्जाम में कितने मार्क्स का आता है? अरे बेटा ये एग्जाम में 5 मार्क का आता है। सर 5 मार्क का आता है, सर क्या इसका भी वीडियो सर आप 10 घंटे का बना दोगे क्या? ये कैसा सवाल पूछ लिया बेटा तुमने, 10 घंटे का वीडियो llp act का? हाँ हाँ सर, आप तो 9-9 10-10 घंटे के वीडियो बनाते हो सर, ये भी बड़ा होगा क्या? बेटा नहीं, ये 5 मार्क्स का है। टोटल कितने सवाल आएंगे? एक सवाल आएगा। तो ज्यादा मेहनत करें या कम मेहनत करें, इसमें हम स्मार्ट वर्क करेंगे। कवरेज मैं आपको 100% करा दूंगा, जितना भी आपके syllabus के लिए रेलेवेंट है, पूरा स्टडी मटेरियल आपका कवर हो जाएगा llp act को लेकर। लेकिन लेक्चर ये उतना बड़ा नहीं जाने वाला है बिकॉज ये मार्क्स को जस्टिफाई नहीं करता है और चैप्टर भी छोटा है as compare to other chapters, है ना। तो इसीलिए आप चिंता मत करिए, छोटा ही लेक्चर होने वाला है। कह रहे सर छोटा करके भी कितना छोटा कर दोगे। चलो स्टार्ट करते हैं मेरे बच्चा, बहुत मजा आने वाली है आज के लेक्चर में, है ना, बहुत मजा आने वाली है। आप लोग इंतजार भी कर रहे होंगे कि कब आएगा सर का लेक्चर, तो finally we are here, let's start. सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा आना चाहिए, Limited Liability Partnership. अगर आपने ईयर पे ध्यान दिया होगा ना, ईयर क्या है मेरे बच्चा? 2008, the Limited Liability Partnership Act 2008। जबकि एक तरह की पार्टनरशिप हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, Indian Partnership Act 1932, correct, last lecture में। नाउ क्वेश्चन कम्स कि 2008 से पहले Limited Liability Partnership Act का कोई पुराना एक्ट था या नहीं था? तो ये बेटा पहले इस तरह की बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म होती ही नहीं थी। 2008 में पहली बार, 2008 ईयर में पहली बार इसे इंट्रोड्यूस करा गया, बल्कि ये एक्ट तो 2009 में आया। तो जब ये एक्ट आया ना, जब ये एक्ट आया तब इस नई फॉर्म का इजाद हुआ। नाउ द क्वेश्चन कम्स कि भैया हमें एलएलपी, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे Limited Liability Partnership को शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं? एलएलपी बोलते हैं। ये इसकी हमें क्यों जरूरत पड़ी? Let's understand in layman language, फिर मैं आपको टेक्निकल लैंग्वेज पे लेके जाऊंगा, बट पहले हम लेमैन लैंग्वेज में समझ लें कि हमें एलएलपी की जरूरत क्यों हुई। ठीक है, आपके गुरप्रीत सर कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं? Business Laws and BCR. तो पहले पता है क्या देखना, हाँ पहले मैं दो बैचेस लेता था, ठीक है, एक लेता था रेगुलर बैच, क्या लेता था? रेगुलर बैच लेता था, और एक मैं लेता था Fast track batch, regular batch, fast track batch, ठीक है। रेगुलर बैच, रेगुलर बैच जो थी उसमें क्या होता था, उसमें hundred percent in depth concept clarity, hundred percent in depth concept clarity दी जाती थी, ठीक है, ओके। ड्यूरेशन होता था उसका Business Laws and BCR का भाई जी मान लो टू हंड्रेड आवर्स, थोड़ा सा इससे ऊपर ही जाता था, दो सौ घंटे का, दो सौ घंटे। अगर दो घंटे का एक लेक्चर है, अगर दो घंटे का एक लेक्चर है तो कितने लेक्चर लगते थे मेरे बेटा? हंड्रेड Lectures लगते थे Business Law and BCR को पढ़ाने के लिए, दो सौ घंटे hundred percent in depth concept clarity के साथ, प्लस एक्सक्यूज मी, प्लस मेरे बेटा, प्लस प्लस इसमें ऑल क्वेश्चन सॉल्व करते थे क्लास में ही, चाहे वो फिर एमटीपी हो, आरटीपी हो, कोई भी क्वेश्चन होगा वो सारे क्वेश्चन यहीं सॉल्व हो जाते थे। रेगुलर बैच की जब मैं बात करता हूं तो hundred percent in depth clarity होती थी, ठीक है। ये कौन सा बच्चा लेता था? ये वो बच्चा लेता था, ये वो नोना प्यारा बच्चा लेता था जो कि ट्वेल्थ अभी पास हुआ होता है, ट्वेल्थ पास होता था और उसका जो एग्जाम है वो दिसंबर नवंबर में देना चाहता था। आपका दिसंबर में, बट नॉर्मली नवंबर में होता है, तो वो नवंबर में देना चाहता था। ये वो बच्चा, यानी इसके पास पढ़ने के लिए बहुत वक्त है, ट्वेल्थ पास होते ही ये बंदा ये बैच ले लेता था और हमारे साथ दो सौ घंटे पढ़ता था, हमारे साथ दो सौ घंटे पढ़ता था, रोज दो घंटे सौ लेक्चर, यानी तीन महीने आता था, तीन महीने, तीन साढ़े तीन महीने ये हमारे पास पढ़ता था। ओके सर। फिर एक आती थी fast track batch. Fast track batch में क्या होता था भाई बता दो? हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, क्योंकि वो तो जरूरी है, आप कोई भी बैच लो, अगर हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर ही नहीं है मेरे बच्चे के तो एग्जाम में इनडायरेक्ट वाले क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेगा, हाँ या ना? यस सर। सेकंड होता था, ठीक है, इसमें जो आवर्स लगते थे वो लगते थे मेरे बेटा eighty hours, two hundred hours, eighty hours. अगर दो घंटे का, अगर दो घंटे का लेक्चर हो रहा है, मुझे बताओ ये कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा? ट्वेंटी Lectures में ये बैच कंप्लीट हो जाती थी। ये कौन सा बच्चा लेता था? ये कौन सा बच्चा लेता था? ये वो बच्चा लेता था जो बेचारा लास्ट टाइम क्लियर नहीं हो पाया है, जिसके अटेम्प्ट लग चुके हैं, जिसके अटेम्प्ट लग चुके हैं, बट वो बच्चा ये ले लेता था क्योंकि उसने पढ़ा हुआ तो है एक बारी, उसने लॉ पढ़ा हुआ है, है ना, लेकिन उसे समझ नहीं आती थी भैया कि कैसे करना है, थोड़ी बहुत और हम हेल्प कर देते थे और वो निकल जाता था। क्लियर है ये बात? अब मुन्नी मेरे पास आई, मुन्नी कह रही है गुरप्रीत सर, गुरप्रीत सर। मैंने कहा क्या हुआ? मुन्नी कह रही है गुरप्रीत सर, गुरप्रीत सर। मैंने कहा बता बेटा क्या हुआ? कह रही है मुझे ना, मैंने आज तक कभी पहले लॉ और BCR नहीं पढ़ा। मैंने कहा ठीक है नहीं पढ़ा, रेगुलर बैच ले ले, रेगुलर बैच ले ले। मैंने कहा, कह रही नहीं नहीं मेरे पास तो दिन तीस ही बचे हैं और आपका ये बैच तो, ये बैच तो आपका कितने दिन चलने वाला है, नाइन्टी डेज चलेगा, मेरे एग्जाम को तो तीस ही दिन है। मैंने कहा तो फिर तू फास्ट ट्रैक ले ले। कह रही फास्ट ट्रैक नहीं लूंगी, कह रही फास्ट ट्रैक नहीं लूंगी। मैंने कहा क्यों? कह रही मैंने पहले कभी पढ़ा नहीं ना, इसमें तो आप थोड़ा फास्ट फास्ट पढ़ाओगे, भले ही सब कुछ पढ़ाओगे बट थोड़ा फास्ट फास्ट पढ़ाओगे तो मजा नहीं आएगी, मजा नहीं आएगी, है ना। तो मैंने कहा फिर क्या करें? क्या, मैंने कहा रेगुलर भी नहीं लेना चाहती तू, फास्ट ट्रैक भी नहीं लेना चाहती। कह रही मुझे ऐसा चाहिए जिसमें रेगुलर बैच के सारे फीचर्स हो और फास्ट ट्रैक जैसे टाइम कम लगे। मैंने कहा अच्छा ऐसा कुछ चाहिए तुझे, ओ हो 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 हो। मैंने कहा चल ठीक है, तेरे लिए स्पेशली मुन्नी, वैसे तो मैं सख्त टीचर हूं बट यहां मैं पिघल गया बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चों का प्यार ही इतना है बेटा। बुलेट बैच लेके आया, बुलेट बैच। इसमें क्या किया गया, अगेन हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। अब फर्क देखना है ना, तीनों में फर्क फील करना। यहां पे अगर एक कॉन्सेप्ट के दस एग्जाम्पल दिए जाते हैं और यहां पे उस कॉन्सेप्ट का एक एग्जाम्पल दिया जाता है, तो बुलेट वाले बैच में सर उसके ना दस देंगे ना एक देंगे, अराउंड तीन चार एग्जाम्पल देंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट पूरे पढ़ाएंगे। ठीक है, बुलेट बैच हो गया। Second, important question in class, important question in class, important question class में कराएंगे, बाकी remaining and remaining homework, remaining homework दे देंगे। थर्ड, अब ये कितने आवर्स का बैच बनाया भाई? ये था टू हंड्रेड आवर्स का, ये था एट्टी आवर्स का, हमने बनाया वन हंड्रेड, कितना बनाए? ट्वेंटी आवर्स, वन हंड्रेड ट्वेंटी आवर्स। ठीक है, और मैंने डेली दो घंटे की जगह थ्री आवर का लेक्चर लेना स्टार्ट कर दिया मुन्नी के लिए। तो 120 डिवाइड बाय थ्री, कह रही है नहीं अभी भी नहीं हो रहा है तीस दिन में, तो और बढ़ा दिया मैंने लेक्चर का। लेक्चर मैंने कहा तुझे ज़्यादा पढ़ाएंगे, जल्दी भी कवर करना है। पाँच घंटे का लेक्चर लेने लग गया दिन में। 120 डिवाइड बाय फाइव कितना आएगा, five two four, twenty four lectures होंगे भाई इसके, लेकिन थोड़े बड़े होंगे। यहाँ पे टू आवर्स का लेक्चर होता था, यहाँ फाइव आवर का, ठीक है। सर इसका एलएलपी से क्या लेना देना है? सर आप ये जो इतना ज्ञान दे रहे हो, आ रहा हूं मेरे बच्चा, आ रहा हूं। तो मुन्नी के लिए बनाया गया बुलेट बैच, आ हा हा, मुन्नी के लिए बुलेट बैच बनाया गया, जिसमें concept hundred percent, important question class, remaining homework 120 घंटा और 24 लेक्चर्स, ठीक है। यानी जिसने पहली बार नहीं भी पढ़ा है वो बुलेट बैच लेके कर सकता है। ये क्यों बनाया गया देखना, रेगुलर बैच के एडवांटेजेस भी थे और डिसएडवांटेजेस भी थे। क्या थे? रेगुलर बैच का ये एडवांटेज था कि बच्चा बिल्कुल कहेगा कि भैया सब कुछ कवर हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं, क्लास में ही सारे सवाल भी हो गए, क्लास में पूरे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गए, क्लास में इन डेप्थ स्टडी भी हो गई, करेक्ट, सब कुछ क्लास में ही हो गया, घर जाके बस रिवाइज करना है और एक बारी खुद से राइटिंग प्रैक्टिस जरूर करनी थी, ये तो करना ही पड़ता है ना, CA Foundation क्लियर होना है तो, ठीक है। लेकिन उसके पास टाइम बहुत होता था, तो इसकी जो डिसएडवांटेज थी वो सिर्फ ये थी कि ये बहुत टाइम लेता था, लेकिन बाकी सब कुछ इसमें एकदम बेहतरीन था। टाइम बहुत लेता था, तो ये उन बच्चों के लिए सुटेबल नहीं है जिनके पास टाइम कम बचता है, जिनके पास टाइम कम बचता है। वहीं फास्ट ट्रैक में सब कुछ बढ़िया था, टाइम बड़ा ही कम लगता था, बीस लेक्चर में सर बिजनेस लॉ और BCR बढ़ा देते थे। लेकिन ये उन बच्चों के लिए बढ़िया था जिन्होंने एक बारी पहले फास्ट ट्रैक मतलब खुद से लॉ या तो पढ़ रखा है या किसी और जगह पढ़ रखा है, उनके लिए बहुत बेहतर साबित होता था। लेकिन इसमें इस उस बच्चे को दिक्कत आती थी जो पहली बार करना चाहता है बट कम समय में करना चाहता है। तो मैंने क्या करा, मैंने इनकी एडवांटेजेस ली, रेगुलर बैच की एडवांटेजेस ली, फास्ट ट्रैक बैच की एडवांटेजेस ली, और मैंने मिक्स कर दी, और मिक्स करके बनाया क्या, बुलेट बैच, मिक्स करके बनाया बुलेट बैच, ठीक है। ऐसा ही कुछ, ऐसा ही सिमिलर चीज हुई है Limited Liability Partnership बनाने में। जैसे देखना, आ जाओ मेरे पास, आ जाओ, देखो क्या हुआ, पार्टनरशिप हम पढ़ चुके हैं, कंपनी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, पार्टनरशिप हम पढ़ चुके हैं, कंपनी हम पढ़ चुके हैं। ध्यान देना, पार्टनरशिप की एडवांटेजेस क्या है मेरे बच्चा? पार्टनरशिप की एडवांटेजेस थी कि ये बड़ा ही फ्लेक्सिबल है, जैसे मर्जी करो, कॉन्ट्रैक्ट में जो लिखा है नॉर्मली वही फॉलो होता है, एक्ट को ओवरराइड कर जाता है कॉन्ट्रैक्ट, यस और नो, यस सर। ये एग्रीमेंट के ऊपर होता है, इसमें कंप्लायंसेस बड़े ही कम होते हैं भाई साहब, क्योंकि इसमें सेक्शन ही बड़े कम थे, इसमें सेक्शन ही बड़े कम थे इनके एक्ट में, तो कंप्लायंसेस भी कम थे। इजी टू क्रिएट, इसे बनाना क्या है, ओरली भी बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। इजी टू डिसॉल्व, बंद कर दो भैया, कल से नहीं आ रहे, पार्टनरशिप खत्म, नोटिस दिया बाकी पार्टनर्स को, पार्टनरशिप बंद होगी। कितने सारे फायदे थे, लेकिन इसमें नुकसान थे। क्या नुकसान थे?
अनलिमिटेड लाइबिलिटी, अनलिमिटेड लाइबिलिटी नुकसान थी। म्यूचुअल एजेंसी नुकसान थी कि भैया एक पार्टनर गलत करता था तो उसकी सजा मुझे मिलती थी। वहीं अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी में अच्छाई क्या थी? परपेचुअल सक्सेशन थी भाई साहब, चलती जाती थी, मेंबर्स मरे चाहे जिए कोई फर्क नहीं पड़ता। सेपरेट लीगल एंटिटी है, यानी खुद से अपनी चीजें खरीद सकती है, अपने नाम पे प्रॉपर्टी ले सकती है। Limited liability of members, limited liability of members और अनलिमिटेड मेंबर्स। एक पब्लिक कंपनी में मेंबर्स जो है जितने मर्जी कर सकते थे, जबकि पार्टनरशिप में मेंबर्स 50 से ऊपर नहीं जा सकते। तो यानी पार्टनरशिप की भी कुछ डिसएडवांटेजेस थी, कंपनी की नहीं लिखी क्या? लिखी तो थी यार मैंने, कहां गई? ये लिखी हुई है, ठीक है। हाई कंप्लायंसेस, पार्टनरशिप की डिसएडवांटेजेस क्या है? यहां पे कंप्लायंस बहुत ही ज्यादा है। क्यों कंप्लायंस ज्यादा आपको पता है? 470 सेक्शन है भाई साहब कंपनीज एक्ट में, 470 सेक्शन, हाँ ठीक है। तो high compliance, difficult to wind up, इसको बंद करना जो है बड़ा ही मुश्किल होता है, बहुत समय लगता है, तो ये बड़ी दिक्कत थी। अब हमने बुलाया अपने प्रोफेसर यूटोनियम को। क्या प्रोफेसर यूटोनियम को जानते हो? नहीं सर, तो जो नहीं जानते उन्हें बताता हूं थोड़ी सी स्टोरी। प्रोफेसर यूटोनियम जो है ना हमारे भाई, वो इन्होंने पावर पफ गर्ल्स बनाई थी, इन्होंने सब कुछ अच्छा अच्छा डाला, बट गलती से इनसे डल गया था केमिकल एक्स, तभी पावर पफ गर्ल्स का जन्म हुआ था। बट हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है। यहां पे प्रोफेसर यूटोनियम एलएलपी बनाएंगे, कंपनी के एडवांटेजेस उठा लेंगे सारे, पार्टनरशिप के सारे एडवांटेजेस उठा के बनाएंगे एलएलपी। जैसे हमने रेगुलर बैच की एडवांटेजेस उठाई, फास्ट ट्रैक बैच की एडवांटेजेस उठाई और मिक्स करके बना लिया बुलेट बैच, वैसे ही वैसे ही लॉ के बंदों ने क्या करा, कंपनी की एडवांटेजेस उठाई और पार्टनरशिप के एडवांटेजेस उठाई और क्या बना लिया, Limited Liability Partnership. अगर आप देखेंगे ये सारी एडवांटेजेस यहां आ गई, ये सारी एडवांटेजेस यहां आ गई। क्लियर है क्या? यानी एलएलपी फ्लेक्सिबल भी है, एलएलपी एग्रीमेंट से भी चलती है, सब कुछ एग्रीमेंट बेस्ड ही है। एलएलपी यानी एलएलपी में पार्टनरशिप के भी एडवांटेजेस हैं और कंपनी के भी एडवांटेजेस हैं। यही बहुत प्यारी बात है एलएलपी की। एलएलपी में परपेचुअल सक्सेशन भी है, सेपरेट लीगल एंटिटी भी है, आर्टिफिशियल लीगल पर्सन भी है, लिमिटेड लायबिलिटी ऑफ पार्टनर्स भी है, करेक्ट, अनलिमिटेड पार्टनर्स भी रख सकते हो। वो सारी डिसएडवांटेजेस जो पार्टनरशिप में थी वो सब खत्म कर दी किसने, Limited Liability Partnership ने कर दी। अच्छा, एक और सवाल मुझे अब आप, आपसे आ गया, मुझे बताओ जब हम बुलेट बैच हमने अनाउंस करा, जब गुरप्रीत सर ने कहा कि मुन्नी के लिए गुरप्रीत सर ने बुलेट बैच बनाया, कोई ज्वाइन कर पाएगा, तो क्या उसके बाद, क्या उसके बाद बताना, रेगुलर बैच और फास्ट ट्रैक में बच्चे आने बंद हो गए क्या? क्या अब फास्ट ट्रैक में कोई बच्चा नहीं आता होगा और रेगुलर बैच में कोई बच्चा नहीं आता होगा जब सर ने बुलेट बैच लाया? बताओ सर, ऐसा तो नहीं होगा। आज भी जिसके पास वक्त है वो क्या लेगा? रेगुलर बैच ही लेगा। आज भी जो एक बारी पढ़ चुका है वो फास्ट ट्रैक बैच ही लेना पसंद करेगा। यानी बुलेट बैच आने से ऐसा मत समझना कि रेगुलर बैच बिकना बंद हो गया, फास्ट ट्रैक बैच लेना बंद हो गया। वैसे ही सिमिलर, वैसे ही सिंपली ये मत समझ लेना कि Limited Liability Partnership आ गई तो पार्टनरशिप अब लोगों ने करनी बंद कर दी जो इंडियन Partnership Act में होती है, और कंपनी लोगों ने बनानी बंद कर दी। क्या आप फील कर पा रहे हो मेरी बात को कि नहीं? क्या मेरी बात आपके दिल तक पहुंची या नहीं पहुंची है? सर एकदम पहुंच गई है, कोई दिक्कत की बात हमें नहीं लग रही है। ग्रेट, ठीक है, चलो फिर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी बात कर लेता हूं आपसे। एक तो ना जो हम ये चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, इसमें बहुत जगह लिखा होगा fees as may be prescribed, form as may be prescribed. तो जहां पे भी ये वर्ड है तो यानी समझ लेना कि वो फीस कहां पे लिखी हुई है, LLP Limited Liability Partnership Rules 2009 में वो बात लिखी हुई है। यानी वो आपके syllabus में नहीं है कि कितनी फीस है, कौन सा फॉर्म है, वो एलएलपी के रूल्स में लिखी हुई है। तो वो एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड बार बार आएगा, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड बार बार आने वाला है, ठीक है। एक छोटा सा मैं बस आपको डिफरेंस दिखाना चाहता हूं, ठीक है, एक छोटा सा डिफरेंस स्टार्ट करने से पहले, ताकि आप मेरी बात को आगे और बेहतर समझ पाए, पार्टनरशिप में और एलएलपी में, क्योंकि दोनों में ही पार्टनर होते हैं ना, तो आप फील नहीं कर पाते हो, तो आप फील नहीं कर पाते हो आगे जाके चैप्टर में, इसलिए मुझे लगता है शुरू में ही अगर आपको ये बात फील करा दूंगा तो अच्छा होगा, ठीक है, ओके, यस सर। पार्टनरशिप हम पढ़ चुके हैं। अगर ये बोलूं, मान लो ए बी सी, ठीक है, ए बी सी तीन पर्सन हैं, यस सर, ए बी सी तीन पर्सन हैं, ग्रेट। इन्होंने एक पार्टनरशिप खोली A B C and co, A B C and co. Same एक पर्सन ने Limited Liability Partnership खोली, यही तीन लोग थे ए बी सी, इन्होंने ही खोली, और इसका नाम क्या रहेगा, A B C L L P, ठीक है। हमेशा याद रखना, अगर वो एलएलपी होगी तो उसके नाम के आगे जरूर लिखा होगा एलएलपी लिखा होगा या पूरा नाम लिखा होगा ABC Limited Liability Partnership, ठीक है।
जैसे कंपनी के नाम के आगे प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड लिखा होता है, वैसे एलएलपी के नाम के आगे एलएलपी और Limited Liability Partnership लिखा होता है। बट यहां मुद्दा इसका नहीं है, यहां मुद्दा है पार्टनरशिप और एलएलपी में फर्क करने का, ठीक है। लॉ की नजरों से अब आपको देखना है, किसकी नजरों से देखना है? लॉ की नजरों से। लॉ की नजरों में जब एबीसी ने फर्म खोली, जब एबीसी ने क्या खोली? फर्म खोली ना, फर्म, जब एबीसी ने क्या खोली? फर्म खोली, लॉ की नजरों में ये कोई अलग इंसान नहीं है, लॉ की नजरों में ये कोई सेपरेट लीगल पर्सन नहीं है। लॉ की नजरों में एबीसी एंड को मतलब ये तीनों। जब हम ये कहेंगे एबीसी एंड को, यानी ये इन तीन पर्सन की बात कर रहा है। बट वहीं अगर इन्होंने एलएलपी खोली ना, तो लॉ कहता है एबीसी अलग है और एबीसी एलएलपी अलग पर्सन है। एबीसी अलग पर्सन है और एबीसी एलएलपी एक अलग पर्सन है लॉ की, लॉ की नजरों में, ठीक है। और लॉ की नजरों में है तो आपकी नजरों में भी होगी। जबकि पार्टनरशिप के केस में लॉ कहता है एबीसी एंड कोई अलग बंदा नहीं है, ये तो यही तीनों है, ये तो यही तीनों हैं। अच्छा सर, इसका, इसका इंपैक्ट क्या आ रहा है? What is the impact? इस लाइन से आप क्या इंपैक्ट बताना चाहते हो? बताता हूं। इस लाइन से मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि आपने पार्टनरशिप में म्यूचुअल एजेंसी कॉन्सेप्ट पढ़ा था, म्यूचुअल एजेंसी कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि नहीं? बिल्कुल पढ़ा था। उसमें अगर ए कोई काम करता था तो मानते थे कि वो बी और सी ने भी करा है। अगर ए कोई काम करता था बिजनेस से रिलेटेड तो माना जाता था वो बी और सी ने करा है। पता क्यों? क्योंकि ए करता था वो एबीसी के लिए। ए ने वो काम किसके लिए करा था? एबीसी एंड को के लिए। और एबीसी एंड को कौन है? यही तीनों तो हैं लॉ की नजरों में। तो इसीलिए वो मान लेते थे कि ये काम बी और सी ने भी करा है, है ना। यहां पे म्यूचुअल एजेंसी होती थी, करेक्ट। अब यहां पे अगर ए वही काम करता है बिजनेस से रिलेटेड, तो लॉ कहता है ये काम एबीसी एंड एलएलपी ने करा है। ये काम किसने करा है? एबीसी एलएलपी ने किया है। बी और सी का इससे कोई लेना देना नहीं है। बी और सी का, यानी ए एजेंट तो है, बी और सी का एजेंट नहीं है। ए एलएलपी में एलएलपी का एजेंट है, ए एलएलपी में एलएलपी का एजेंट है, ना कि बी और सी का, क्योंकि एलएलपी की अपनी एक अलग पहचान है, एलएलपी अपने आप में एक अलग पर्सन है, जबकि एबीसी एंड को में वो एक अलग पर्सन नहीं था। इसलिए जब भी ए कोई काम करता तो हम कहते थे फर्म ने करा, और फर्म कौन थी? यही तीनों, इसलिए हम मानते थे बी और सी ने वो काम करा। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ? बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बड़ा प्यारा पॉइंट है। यानी अगर ए ने कोई गलत काम किया ना, यहां पे अगर ए ने कोई गलत काम किया होता है तो बी और सी भी पेनल्टी भरेंगे अपनी जेब से, बट यहां पे अगर ए ने कोई गलत काम किया तो सिर्फ एबीसी एलएलपी अपनी जेब से पैसा भरेगी, बी और सी के पर्सनल एसेट को नहीं बुलाया जाता, बी और सी के पर्सनल एसेट को नहीं मंगाया जाएगा उस पेनल्टी को पे करने के लिए जो उसने गलत काम किया था ए ने। क्लियर है सबको? जल्दी बताओ यस और नो। ये बड़ा प्यारा पॉइंट है, आगे जाके बहुत काम आएगा। और इसमें पता है क्या, पार्टनरशिप में ना कंप्लायंस के नाम पे कुछ था ही नहीं, मिनिमम कंप्लायंस था। मिनिमम मतलब कुछ था ही नहीं सच बताऊं तो, क्योंकि मन करा तो रजिस्ट्रेशन करा लिया, मन करा तो नहीं करा। बट लिमिटेड लाइबिलिटी में कंपनीज एक्ट जितना कंप्लायंस नहीं है, बट कंप्लायंस है। तो अगर मैं लिमिटेड Liability Partnership की बात करता हूं, more compliance than partnership but less compliance, less compliance than, बताओ बताओ बताओ, देन अ कंपनी। यानी कंपनी से तो कम कंप्लायंस करना पड़ता है इसको, कम कंप्लायंस मतलब ज्यादा इस पे भार नहीं है, जितना लिखा है वो तो फॉलो करना ही है, बट ज्यादा इस पे भार नहीं गाया गया है, लेकिन पार्टनरशिप से ज्यादा और कंपनी से कम है। अब यहां पे क्या होता था, फील करना इस बात को भी, लॉ कहता था जब कोई कंप्लायंस करना ही नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, बट एलएलपी में कंप्लायंस करना पड़ता है, है ना। और लॉ ने कहा कि तू अपने सारे पार्टनर्स में से मिनिमम दो पार्टनर्स ऐसे रखना, मिनिमम, मिनिमम दो पार्टनर्स ऐसे रखना जिसको हम बोलेंगे डेजिग्नेटेड पार्टनर, जिसको हम क्या बोलेंगे, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स बोलेंगे। इसका डिस्कशन आगे होगा, बट ये क्यों रखे गए हैं, क्योंकि हमें एक ऐसे बंदे पार्टनर्स भी चाहिए थे जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम कंप्लायंस की डाल सके। यहां पे कोई कंप्लायंस नहीं होता था तो यहां पे पार्टनर्स को डेजिग्नेटेड पार्टनर्स का नाम नहीं दिया जाता था, बट यहां पे टोटल पार्टनर्स में से ही कुछ पार्टनर्स को क्या बना दिया जाता है, डेजिग्नेटेड पार्टनर बना दिया जाता है। आगे डिटेल में डिस्कस करूंगा मैं, चिंता मत करो, बट जस्ट मैं आपको यह बताना चाहता था कि सारे पार्टनर्स में से भी कुछ पार्टनर ऐसे होंगे जो कंप्लायंस के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, उनको हम डेजिग्नेटेड पार्टनर बुलाएंगे। I hope ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे चैप्टर स्टार्ट करने से पहले ही, ठीक है। यस सर, एकदम क्लियर हो गए हैं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर। चलो very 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 good, आओ बेटा। नाउ हाँ ये देखो आईएमपी दिख रहा है, हाँ इसका मतलब है इंपॉर्टेंट। मैंने क्या किया है, आपके पूरे स्टडी मटेरियल को क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया है और उनको स्लाइड्स में आज लेकर आया हूं डिस्कस करने के लिए, और जो एग्जाम पॉइंट व्यू से इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट मेंशन करें। कई बच्चे ये पूछ रहे होंगे कि सर अमेंडमेंट कवर करे हैं कि नहीं, पूरा अमेंडेड पढ़ने वाले हैं हम लोग, पूरा अमेंडेड पढ़ने वाले हैं। अमेंडमेंट मैंने अलग से ग्रीन में दे रखी है मेरी स्लाइड्स में, अमेंडमेंट अलग से ग्रीन में दे रखी है, और आपके syllabus में बस यही एक चैप्टर है जिसमें अमेंडमेंट है, जिसको हमें देख लेना है, ठीक है। ओके सर, चलो इंपॉर्टेंट है तो ध्यान से पढ़ेंगे। चलो explain the advantages of LLP. LLP के एडवांटेजेस बताओ। वैसे तो एलएलपी की ये सारी एडवांटेजेस है जो मैंने अभी आपको बताई, बट इशू पता क्या है? इशू ये है कि इंस्टीट्यूट ने सिर्फ ये पांच लिखी हुई है, इंस्टीट्यूट ने ये पांच लिखी हुई है, तो जो इंस्टीट्यूट ने लिखी हुई है भैया हम वही पढ़कर जाएंगे और एग्जाम में वही लिखेंगे। हमें फुल बटा फुल मार्क्स चाहिए तो हमें यही करना पड़ता है। तो LLP is organised and operates on the basis of an agreement. पहली एडवांटेज क्या है कि वो एग्रीमेंट के ऊपर बेस है। पहली एडवांटेज क्या है? वो एग्रीमेंट के ऊपर बेस है। क्या मैंने ये पॉइंट कवर किया था? The answer is yes. Second point क्या है? एलएलपी फ्लेक्सिबिलिटी देता है, एलएलपी फ्लेक्सिबिलिटी देता है, वेरी फ्लेक्सिबल, ठीक है। एलएलपी को बनाना बड़ा ही आसान है, एलएलपी को बनाना बड़ा ही आसान है, इजी टू क्रिएट या इजी टू फॉर्म। एलएलपी को गिराना इजी टू डिसॉल्व, मतलब डिसॉल्व करना बहुत ही इजी है, बंद करना है तो जल्दी बंद हो जाती है कंपनी से, इजी टू डिसॉल्व। और लास्ट क्या है? All partners of LLP enjoy limited liability, है ना, एंड फ्लेक्सिबल कैपिटल स्ट्रक्चर। तो यहां पे Limited Liability भी आपका कवर हो गया। देख रहे हो यही पॉइंट्स हैं जो एडवांटेजेस में, बस मैंने थोड़े से ज्यादा लिखे हुए थे, है ना, लेकिन इंस्टीट्यूट ने जो लिखे हैं आपको वही याद करके जाओगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ओके सर, क्लियर है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आपने एक पॉइंट सीख लिया कि भैया LLP is nothing but a hybrid form of business organisation, वो कंपनी और पार्टनरशिप के बेनिफिट्स को मिला के बनी है। तो एक और क्वेश्चन आता है एग्जाम में बार बार, ये क्वेश्चन आता है, LLP gives the benefits of limited liability of a company and flexibility of a partnership comment. बताओ क्या ये बात जो स्टेटमेंट है वो सही है या नहीं? चार मार्क के लिए क्वेश्चन आता है एग्जाम में, लिखता है LLP gives the benefits of limited liability. LLP जो है वो कंपनी के बेनिफिट्स भी देती है और पार्टनरशिप की फ्लेक्सिबिलिटी भी देती है। कमेंट करिए क्या ये बात सही है या नहीं, और विद रीजंस बताएंगे। आप विद रीजन बताएंगे कि क्यों आप हां कह रहे हैं और क्यों आप ना कह रहे हैं। मैंने आपको एकदम सिखा दिया है क्यों कह रहे हैं, because LLP बनी ही इन दोनों से मिलके, इन दोनों के फीचर्स लेके, है ना। तो यही बात है, LLP has benefit of both company and partnership firm. Law makers को लगा कि इंडिया की ग्रोथ बहुत तेजी पे हो रही है, इंडिया इकोनॉमी की ग्रोथ, तो एक नए लॉ की जरूरत है, एक नए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की हमें जरूरत लगी जिसको लाना बड़ा जरूरी था, है ना। जो क्या कर सके, जो पार्टनरशिप, ट्रेडिशनल पार्टनरशिप को भी फायदा दे सके, जो ट्रेडिशनल पार्टनरशिप के फायदे थे और जो कंपनी के फायदे थे उसको हम लेना चाहते थे, इसीलिए, इसीलिए हम एलएलपी लेकर आए। अच्छा, इससे किसको हुआ? प्रोफेशनल्स को बहुत फायदा हुआ, प्रोफेशनल्स को बहुत फायदा हुआ, एंटरप्रेन्योर्स को बहुत फायदा हुआ। जब से एलएलपी आई है उन लोगों के तो ये क्या बन गए हैं, फेवरेट बन गई है एलएलपी फॉर्म, ठीक है। और इसीलिए आप कह सकते हैं कि एलएलपी इज द, वही जो क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि दोनों के बेनिफिट्स देता है। ओके, बट जब भी ये क्वेश्चन आएगा तो ये वाला पॉइंट जरूर लिखना मेरे बच्चों। क्या एलएलपी फॉर्म इनेबल्स एंटरप्रेन्योर्स, ये किनके लिए आई है आज की तारीख में, कहां फेमस है? एंटरप्रेन्योर्स को बड़ी पसंद है। प्रोफेशनल्स, आप भी प्रोफेशनल बनने जा रहे हो तो नॉर्मली चार्टेड अकाउंटेंट्स को भी बड़ी पसंद है, डॉक्टर्स को भी बड़ी पसंद है, इंटरप्राइजेस है ना जो सर्विस सेक्टर में है उनको भी एलएलपी बड़ी पसंद आई है, जो साइंटिफिक और टेक्निकल डिसिप्लिन्स में है उनको भी ये बड़ी पसंद आई है, उन्हें तो आई आई है, साथ में स्मॉल इंटरप्राइजेस को भी पसंद आई है। और वेंचर कैपिटल, वेंचर कैपिटलिस्ट मतलब जो दूसरे स्टार्टअप्स में पैसा लगाता है वो बंदा वेंचर कैपिटलिस्ट, जिसके बाद बहुत पैसा और दूसरे की स्टार्टअप में पैसा फूकता है उसको हम वेंचर कैपिटलिस्ट कहते हैं। तो इन लोगों को ये बड़ी पसंद आई है एलएलपी, जब से हम 2008 से लाए हैं तो इन लोगों के किस किस को, प्रोफेशनल्स को, हाँ, स्मॉल इंटरप्राइजेस को, वेंचर कैपिटलिस्ट को, करेक्ट। और जो लोग इंटरप्राइजेस सर्विस सेक्टर में है वहां पे ये धूम मचा रही है एलएलपी, ठीक है। ओके सर, गॉट इट, हाँ got it. Now give brief introduction of Limited Liability Partnership Act 2008, ठीक है। 2008 का ये जो एक्ट आया इसका छोटा सा इंट्रो दे दो। तो क्या इंट्रो है भैया? पहली तारीख Ministry of Law and Justice ने 9 जनवरी 2007 को इसको नोटिफाई करा था। उसके बाद लेकिन इसे प्रेसिडेंट की एसेंट कब मिली थी? 7 जनवरी 2009 को। 7 जनवरी 2009 को इसकी एसेंट मिल गई, यानी ये एक्ट बन गया ड्राफ्ट बिल से। ये एप्लीकेबल कहां होता है? होल ऑफ इंडिया में एप्लीकेबल होता है ये एक्ट, होल ऑफ इंडिया में एप्लीकेबल होता है। और ये क्यों बनाया गया है? ये Limited Liability Partnership की चीजों को रेगुलेट कराने के लिए बनाया गया है या उससे रिलेटेड मैटर। कितने सेक्शन हैं इस एक्ट में? लॉ कहता है 81 सेक्शंस हैं। अच्छा, कंपनीज एक्ट में कितने थे? 470 सेक्शन। llp act में कितने हैं? वो 81। कंपनीज एक्ट में कितने थे? 470। मुझे बताओ कंप्लायंस किसमें ज्यादा होगा? सर कंप्लायंस तो ऑब्वियसली इसमें ज्यादा होगा क्योंकि इसमें सेक्शन ही बहुत है पढ़ने लायक, इतने तो सेक्शन है, यहां पे सेक्शन ही कितने? 81। और उसके साथ 4 शेड्यूल भी हैं। क्या है मेरे बच्चा? 4 शेड्यूल्स भी हैं। लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं। क्या बात कहना चाहता हूं? हाथी के दांत खाने के कुछ और और दिखाने के कुछ और है। मतलब दिखाने के लिए तो एलएलपी पे कितने सेक्शन है? 81 सेक्शन है। llp act में दिखाने के लिए सिर्फ 81 सेक्शन रखे गए हैं। बट अगर मैं आपको कहूं कि ये 470 सेक्शन में से भी बहुत सारे सेक्शन एलएलपी को एप्लीकेबल हैं, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा ना। बट ऐसा ही है। लॉ ने बड़ा बड़ी स्मार्टली लॉ बनाया, लॉ बनाने वालों ने बड़ी स्मार्टली लॉ बनाया। 81 सेक्शन में से एक सेक्शन में एक बड़ा प्यारा सा पॉइंट डाल दिया। पता है क्या कह रहे हैं? अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगेगा, क्या लगेगा कि कंपनीज एक्ट का कोई प्रोविजन एप्लीकेबल होना चाहिए Limited Liability Partnership को, तो वो एक ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देके, ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देकर क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे। यानी इन 470 सेक्शन में से भी कुछ सेक्शन अभी एलएलपी को एप्लीकेबल है और फ्यूचर में और भी बढ़ाए जा सकते हैं। यानी कहने के लिए ये 81 सेक्शन है, बट रियलिटी में ये बहुत ज्यादा है। सिर्फ दिखाने के दांत कुछ और और खाने के दांत बस वैसा ही है मेरे बेटा, वैसा ही है। ठीक है, ओके सर, है ना। लेकिन अगर आप एक बात फील करोगे, मैंने आपको जब बेसिक्स ऑफ लॉ पढ़ाया था, याद है, lecture number 1, basics of law, पापा बेटी फादर खड़ूस बाप, क्राइम मास्टर गोगो डोगो, वहां पे मैंने आपको एक प्रोसीजर सिखाया था कि लॉ अगर आपको बनाना है या चेंज करना होता है तो क्या करते हैं हम लोग, ड्राफ्ट बिल को पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में डालते हैं, हाँ या ना, प्रेसिडेंट की एसेंट लेते हैं। अब यहां पे ये Limited Liability Partnership Act को चेंज कर रहे हैं, यही तो कर रहे हैं ना, 81 सेक्शन से अगर उसको सेक्शन बढ़ा रहे हैं इनडायरेक्टली उस एक्ट में सेक्शन ना डाल के बस ये कह रहे हैं कि किसी और एक्ट के सेक्शन इसको एप्लीकेबल हो जाएंगे, तो लॉ तो चेंज हो रहा है ना। तो क्या वो प्रोसेस फॉलो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, सोच के कमेंट में लिखना। आगे जाके मैं इस पे पक्का डिस्कस करूंगा, आगे जाके मैं इस पे पक्का डिस्कस करूंगा। तो कितने सेक्शन है? 81 sections plus 4 schedules. 4 schedules में अगर मैं बात करूं फर्स्ट शेड्यूल की, सेकंड शेड्यूल की, थर्ड शेड्यूल, फोर्थ शेड्यूल। ठीक है, फर्स्ट शेड्यूल पता है क्या बताता है? Mutual rights and liability, mutual rights and liabilities.
of partner. Sir ये क्या होती है बेटा, याद है हमने जब इंडियन पार्टनरशिप एक्ट पढ़ा था तो हमने बड़ी सारी बातें पढ़ी थी उसके बारे में। हमने ये पढ़ा था कि भैया अगर प्रॉफिट शेयरिंग नहीं लिखी हुई है तो इक्वल शेयर करेंगे, ये लॉ में लिखा हुआ था, एक्ट में लिखा हुआ था, पार्टनरशिप एक्ट में। इन्होंने क्या करा, llp act बनाते हुए वो लॉ में नहीं लिखा, कहां लिख दिया, शेड्यूल में डाल दिया उसको। कहां डाल दिया मेरे बेटा, शेड्यूल में डाल दिया। यानी सारी बातें जो हमने नॉर्मली एक्ट में पढ़ी थी पार्टनरशिप एक्ट में, वो उठा के इन्होंने शेड्यूल में डाल दी। यानी एक्चुअली में 81 सेक्शन से और भी ज्यादा था, क्योंकि भैया जो बातें पार्टनरशिप एक्ट में एक्ट में लिखी हुई थी वो आपने llp act में शेड्यूल का पार्ट बना दी। यानी अगर आपको एक प्यारी सी बात बताऊं, अगर आपको म्यूचुअल राइट्स एंड लायबिलिटीज जाननी है पार्टनर की, so there are two sources. एक है मेरे बच्चा एलएलपी का जो एग्रीमेंट बनेगा वो, और अगर एलएलपी का एग्रीमेंट नहीं बना है तो दूसरा सोर्स क्या है, दैट इज फर्स्ट शेड्यूल। क्या ये बात क्लियर हो गई, यस और no? LLP agreement first schedule, LLP agreement first schedule. बताओ कोई दिक्कत? Mutual rights and liability, LLP agreement first schedule, ठीक है, ओके। ये दो सोर्सेज हैं आपके mutual rights and liabilities of partner के। ओके सर, अब आते हैं सेकंड शेड्यूल, थर्ड शेड्यूल और फोर्थ शेड्यूल पे। llp act कब आया? 2008 के बाद आया, करेक्ट। लेकिन कई लोग होंगे जिन्हें बाद में एलएलपी पसंद आ गया होगा, तब तक एलएलपी था ही नहीं। यानी मैंने पहले पार्टनरशिप खोल रखी थी, क्योंकि पहले एलएलपी था ही नहीं। मैंने 2000 में बनाया था बिजनेस, 2000 में मैंने पार्टनरशिप खोल ली थी, क्योंकि तब एलएलपी जैसा कॉन्सेप्ट ही नहीं था। अब जैसे ही llp act आया, अब मैं चाहता हूं कि मेरी पार्टनरशिप किस में कन्वर्ट हो जाए, एलएलपी में कन्वर्ट हो जाए। या मैंने कोई प्राइवेट कंपनी खोल ली, बट मुझे समझ आया कि यार एलएलपी ज्यादा बेहतर थी, प्राइवेट कंपनी क्यों खोल ली, मैं एलएलपी बनाना चाहता हूं, करेक्ट। या कोई और कंपनी, तो लॉ कहता है हम तुम्हें बताते हैं तुम्हें क्या-क्या करना पड़ेगा अगर तुम अपनी फर्म से एलएलपी बनाना चाहते हो, कंपनी से एलएलपी बनाना चाहते हो, तो क्या होगा। बस उसी की बात मेरे बच्चा यहां लिखी हुई है, उसी की बात लिखी हुई है। सेकंड शेड्यूल बोलता है conversion of a firm into LLP, conversion of a firm into LLP. तो यहां लिख देता हूं conversion of firm into LLP. Third schedule बोलेगा प्राइवेट कंपनी को कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। अगर आप प्राइवेट कंपनी को कन्वर्ट करना चाहते हैं एलएलपी में, प्राइवेट कंपनी को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हैं एलएलपी में, तो conversion of Conversion of private company into LLP, और शेड्यूल 4 बोलता है conversion of unlisted public company into LLP. Firm को एलएलपी बनाना है तो सेकंड शेड्यूल फॉलो करना, प्राइवेट कंपनी को एलएलपी बनाना है तो थर्ड शेड्यूल का प्रोसीजर फॉलो करना, और अगर अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी को एलएलपी बनाना है तो शेड्यूल, अ, फोर्थ शेड्यूल फॉलो करना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि अगर मैं लिस्टेड कंपनी को एलएलपी बनाना चाहता हूं तो उसका शेड्यूल कहां है? ये अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी है, but where is the listed public company, where is the listed public company? मेरे बच्चा, लिस्टेड पब्लिक कंपनी को अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो एलएलपी में तो वो डायरेक्ट कन्वर्ट नहीं हो सकती है। पहले आपको लिस्टेड कंपनी को अनलिस्ट कराना पड़ेगा, अनलिस्ट कराने के बाद वो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी बन जाएगी और फिर आप फोर्थ शेड्यूल को फॉलो करके उसे एलएलपी में कन्वर्ट करा सकते हैं। I hope आपकी ये क्वेरी का आंसर हो गया होगा। तो थर्ड शेड्यूल भी हो गया, फोर्थ शेड्यूल भी हो गया, फर्स्ट भी हो गया, फोर्थ भी हो गया, चारों हो गए। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जैसे हम पार्टनरशिप में जाते थे रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास सारे फॉर्म्स जमा करने, कंपनीज एक्ट में जाते थे रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास, तो llp act में क्या रजिस्ट्रार ऑफ एलएलपी के पास जाते हैं क्या? इसका आंसर देखना। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है and the ROC are interested with the task of admin, यानी यहां पर आप किसके पास जाएंगे? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास जाएंगे। हैं सर, एलएलपी इनकॉर्पोरेट करनी है तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास ही एप्लीकेशन जाता है। सर समझा नहीं सर, सर कंपनीज इनकॉर्पोरेट करनी है तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास जाएंगे, एलएलपी इनकॉर्पोरेट करनी है तो हम रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास क्यों जाएं? क्योंकि गवर्नमेंट ने यह डिसाइड करा है कि सारा का सारा काम रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज ही करेगा। यानी उनको लगा कि भैया रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज वालों के पास तो ज्यादा काम ही नहीं है इतना, तो अलग से रजिस्ट्रार ऑफ एलएलपी बनाने की क्या जरूरत है, इन्हें ये काम भी दे देते हैं। तो उन्होंने क्या करा, इन्हें, यानी अगर आपको कंपनी बनानी है, ये कंपनी से रिलेटेड कोई फॉर्म जमा करना है तो भी आप रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास जाते हैं। अगर आपको एलएलपी बनानी है, एलएलपी से रिलेटेड कोई फीस भरनी है, कोई फॉर्म जमा करना है, कोई कॉपी लेनी है, तो भी आप रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास ही जाते हैं। क्लियर है क्या? यस और नो? Yes sir. और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अथॉरिटी है कि वो रूल्स बना सकती है llp act से रिलेटेड, जो कि बन चुके हैं एलएलपी रूल्स 2009, और उसे चेंज भी कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा बच्चा जो बार-बार आपके मन में आता है वो ये होता है कि सर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 भी क्या एलएलपीज को एप्लीकेबल होता है?
The answer is no, the answer is no. यानी एक एलएलपी को llp act एप्लीकेबल होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो कंपनीज एक्ट के सेक्शन नोटिफाई करे हैं एलएलपी को लगाने के लिए, वो भी एलएलपी को एप्लीकेबल होते हैं। बट इंडियन पार्टनरशिप एक्ट और एलएलपी का आपस में कोई रिश्ता नहीं है, कोई भी रिश्ता नहीं है, कहीं भी एप्लीकेबिलिटी नहीं होती है। क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, क्लियर है। क्या दिख रहा है, क्या चमक रहा है क्या यार? ये वाला कलर, कलर चेंज कर लेना चाहिए, बढ़िया नहीं है। अच्छा वैसे ये ग्रीन कलर है, कलर ये होना चाहिए था, बट ठीक है, I hope it is visible, है ना। आ, ये ग्रीन में दिया हुआ है, ग्रीन में, ठीक है, तो ग्रीन में दिया हुआ है, इसका मतलब है इसमें है अमेंडमेंट। मैंने आपको बताया था कि जहां पे भी आपके एग्जाम्स के लिए अमेंडमेंट होगी वो मैंने ग्रीन कलर में दिया हुआ है। तो यानी हम फर्स्ट अमेंडमेंट पढ़ रहे हैं, एक डेफिनेशन पढ़ रहे हैं, define body corporate, define body corporate, ठीक है, section 2 clause D, section 2 clause D बोलता है कि बॉडी कॉर्पोरेट क्या होती है, बॉडी कॉर्पोरेट क्या होती है। इसको पहले लेमन लैंग्वेज में बताता हूं, लेमन लैंग्वेज में बता देते हैं और फिर डेफिनेशन बता देते हैं, ठीक है। ओके सर, लेमन लैंग्वेज में बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब है एक ऐसा आर्टिफिशियल लीगल पर्सन, एक ऐसा आर्टिफिशियल लीगल पर्सन जो परपेचुअल सक्सेशन है, जिसके पास क्या है, परपेचुअल सक्सेशन। कोई भी, कोई भी पर्सन जो आर्टिफिशियल है और जो परपेचुअल सक्सेशन होल्ड करता है वो एक बॉडी कॉर्पोरेट नॉर्मली होता है, वो एक बॉडी कॉर्पोरेट होता है। जैसे कि वन एग्जांपल इज कंपनी। क्या कंपनी आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है? यस। क्या कंपनी के पास परपेचुअल सक्सेशन है? The answer is yes. क्या कंपनी के पास, आ, क्या एलएलपी के पास भी आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है और परपेचुअल सक्सेशन है? The answer is yes. यानी एलएलपी भी बॉडी कॉर्पोरेट होती है। क्लियर है क्या? और भी बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास ये दो चीजें सेटिस्फाई होंगी, हम उन्हें कहते हैं बॉडी कॉर्पोरेट। कंपनी एक छोटा वर्ड है, बॉडी कॉर्पोरेट एक बड़ा वर्ड है, ठीक है। अब आते हैं डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है। डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है, मेनली चार चीजों को बोला है उन्होंने, देखना। एक तो कंपनीज जो इनकॉर्पोरेटेड हुई हैं इंडिया में, companies incorporated in India, LLP incorporated in India, ठीक है, company incorporated outside India, incorporated outside India, company incorporated outside India. तो company incorporated in India, LLP incorporated in India, company incorporated outside India और last LLP incorporated outside India, outside India. Clear है क्या? जल्दी बताओ। यस क्लियर है सर। तो यही मैंने बताया, company incorporated in India, LLP, ठीक है। अब लेकिन अगर आप डेफिनेशन पे ध्यान रखेंगे, ठीक है, इसमें कुछ चीजें वो कह रहे हैं नहीं आएँगी, but does not include a corporation sole. Sole मतलब अकेला पर्सन जो कॉर्पोरेट की फॉर्म में होता है, जैसे कि आप मान लीजिए, अ, जो ब्रिटिश में क्या है, क्वीन जो है ना, क्या बोलते हैं उसको, ब्रिटिश की क्वीन को, जो क्वीन है वो उनके नाम पे ही सारी की सारी चीजें ऑन हो सकती है, वो एक अकेली एक पोस्ट का नाम है, करेक्ट। क्वींस तो चेंज होती रहती हैं बट वो पोस्ट वहीं पे रहती है, है ना, वो पोस्ट वहीं पे रहती है। तो वो एक एग्जांपल है कॉर्पोरेशन सोल का, वो इसमें इंक्लूड नहीं होगी। कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी इसमें इंक्लूड नहीं होगी, या कोई ऐसी बॉडी कॉर्पोरेट जो सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में दे देगी कि हम इसको बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानेंगे, तो वो भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं मानी जाएगी। ये तीनों को इन्होंने बॉडी कॉर्पोरेट नहीं माना है। तो मेनली आपको बस यही याद रखना है, मेनली जो मैंने बताया जो याद रखने वाले पॉइंट्स हैं वो ये चार हैं, ये चार चीजें बॉडी कॉर्पोरेट में फॉल करेंगी, ठीक है। Okay sir, okay sir. Next, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट सी डेफिनेशन मुझे लगती है क्योंकि इस पे केस स्टडी बन सकता है फाइनेंशियल ईयर पे। लॉ कहता है एलएलपी में, llp act में जहाँ पे भी ये वर्ड यूज होगा ना फाइनेंशियल ईयर, उसका मतलब पता क्या होगा? उसका मतलब होगा 1 अप्रैल से स्टार्ट होके नेक्स्ट ईयर के 31 मार्च तक। 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा हमेशा और 31 मार्च को खत्म होगा। क्यों ऐसा 1 अप्रैल 1 जनवरी क्यों नहीं लिया है भैया? लॉ ने कहा क्योंकि टैक्सेशन में भी इनकम टैक्स में यही ईयर फॉलो होता है, इसलिए एलएलपी में भी उन्होंने क्या करा, यही ईयर फॉलो करा है, एक कॉमन ईयर फॉलो करने की कोशिश करी गई है 1 अप्रैल से। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है जो बड़ा ही प्यारा एक्सेप्शन है, जो ये बोलता है कि अगर आपकी एलएलपी न्यू इनकॉर्पोरेट हुई है, अगर आपकी एलएलपी न्यू इनकॉर्पोरेट हुई है, ठीक है, अगर आपकी एलएलपी न्यू इनकॉर्पोरेट हुई है तो और उसकी date of incorporation after थर्टी सितंबर है, थर्टी सितंबर ही है ना, अक्टूबर तो नहीं है, कहाँ गया, ये रहा, थर्टी सितंबर है। अगर उसकी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन थर्टी सितंबर के बाद की है तो लॉ कहता है आपका जो थर्टी फर्स्ट मार्च होगा ना, जो ईयर एंडिंग डेट होगी वो होगी of next financial year, next financial year. Sir इसका क्या मतलब हुआ, देखते हैं, एग्जाम्पल देखो। इनकॉर्पोरेशन डेट ले रहा हूं मैं, ठीक है, इनकॉर्पोरेशन डेट मान लीजिए आपकी एलएलपी 6 जुलाई 2022 को हुई, तो आपकी फाइनेंशियल ईयर की स्टार्ट डेट क्या होगी, ये हो जाएगी स्टार्ट डेट, क्योंकि आप इनकॉर्पोरेट ही अभी हुए तो आपके लिए फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से स्टार्ट नहीं होगा ना, 6 जुलाई से ही होगा, बिकॉज आप तो इसी साल इनकॉर्पोरेट हुए हो। और खत्म कब होगा, लॉ बोलेगा 31 मार्च 2023, यानी नेक्स्ट ईयर के 31 मार्च को आपका फाइनेंशियल ईयर एंड हो जाएगा, ठीक है। अगर ये डेट होती कह रहे हैं 30 सितंबर 2022, तो आपका खत्म होता 31 मार्च 2023, 31 मार्च 2023। लेकिन यही डेट अगर 30 सितंबर की बाद की ले ली ना, जैसे 1 अक्टूबर 2022, तो लॉ कह रहा है कि आपका जो फाइनेंशियल ईयर है वो आप 23 की जगह ले सकते हो 2024। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे ही इनकॉर्पोरेशन अगर आपका, ये सिर्फ फर्स्ट ईयर में ही होगा, यानी फर्स्ट ईयर में ही ऐसा होगा, उसके बाद नेक्स्ट ईयर से तो, नेक्स्ट ईयर से तो आपका भी ईयर फिर से सेम हो जाएगा, 1 अप्रैल 2024 से लेकर 31 मार्च 2025। समझ गया? मतलब नेक्स्ट ईयर से तो एक एक साल का ही जंप है, बट यहां पे जब आप 30 सितंबर के बाद की इनकॉर्पोरेशन डेट रखते हो तो लॉ कहता है आपको एक और 31 मार्च अगले ईयर की नहीं, उससे भी अगले ईयर की आप ले सकते हैं for the purpose of financial year. But ये सिर्फ डाउट कब होता है, जब एलएलपी नई इनकॉर्पोरेट होती है, पुरानी है तो एक एक ही साल चलता रहेगा ना, क्योंकि वो तो पहले से ही इनकॉर्पोरेटेड है, वो पहले से ही इनकॉर्पोरेटेड है। बताओ क्या ये बात आपको क्लियर हो गई या नहीं, जल्दी बताओ मुझे। ये पॉइंट मुझे ऐसा लगा कि मुझे थोड़ा डिटेल में बताना चाहिए, बिकॉज इस पे हो सकता है वो लोग केस स्टडी बना दे, I don't know but they can create it. आगे चला जाए? हाँ सर आगे चलिए सर। चलो आगे चलते हैं मेरे बेटा। फॉरेन एलएलपी क्या होती है? एक्चुअली हम अभी पहले डेफिनेशंस कवर कर रहे हैं जो सेक्शन टू में दी हुई हैं और आपके syllabus में भी हैं। फॉरेन एलएलपी क्या होती है पहले पढ़ते हैं। ये वो एलएलपी होती है जो इनकॉर्पोरेट या रजिस्टर इंडिया के बाहर होती है। कोई भी एलएलपी जो इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेट हुई है और जो एस्टेब्लिश करती है place of business within India, हम उसको फॉरेन एलएलपी बोलेंगे। ठीक है, यहां पे मैं तीन एग्जांपल लूंगा, आपको क्लियर हो जाएगा। एग्जांपल नंबर वन, एक एलएलपी है एबीसी एलएलपी, ठीक है, इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया, वो इंडिया में इनकॉर्पोरेटेड है एंड उसका प्लेस ऑफ बिजनेस भी इन दिल्ली, उसका प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है? दिल्ली में है। आप बताओ ये फॉरेन एलएलपी है या नहीं? नहीं, ये फॉरेन एलएलपी नहीं है because this is not incorporated outside India. ठीक है, फिर एक है कोका कोला तू कोका कोला एलएलपी, ये इनकॉर्पोरेटेड इन यूएसए है, in USA, but no place of business in India, but no place of business in India. आप मुझे बताइए ये फॉरेन एलएलपी में फॉल करेगा या नहीं? जो बच्चा कह रहा है यस तो गलत है, क्योंकि फॉरेन एलएलपी के लिए दो कंडीशन जरूरी है, एक इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया और जिसका प्लेस ऑफ बिजनेस हो इंडिया में। ठीक है, यहां पे इसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में नहीं है, इसीलिए इसीलिए मैं इसको फॉरेन एलएलपी नहीं कहूंगा, ये भी फॉरेन एलएलपी नहीं है। Last example, Amazon LLP incorporated in USA. आप कोई और कंट्री भी ले सकते हैं इंडिया के अलावा, मैंने बस दोबारा एग्जांपल में यूएसए ले लिया है। And having one branch in Delhi, उनकी एक दिल्ली में ब्रांच भी है, यानी एक प्लेस ऑफ बिजनेस आ गया कि इंडिया में। क्या ये फॉरेन एलएलपी है? The answer is yes. क्या ये फॉरेन एलएलपी है? The answer is yes. This is a foreign LLP, this is a foreign LLP. Clear है सबको? यस और नो? ये तीनों एग्जांपल याद रखोगे फिर वो कोई भी कुछ भी बना के दे देगा केस स्टडी तो हम कर पाएंगे सॉल्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है डिफाइन एलएलपी। इसमें बड़ा बच्चा कंफ्यूज होता है, देखना, हाँ क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, उसने डिफाइन एलएलपी पूछा है या explain the meaning of LLP पूछा है।
Explain the meaning of LLP पूछा है। क्यों सर? डिफाइन पूछा है तो सिर्फ डेफिनेशन पूछ रहा है, जो क्या दी हुई है एलएलपी की डेफिनेशन। एलएलपी वो एलएलपी है, एलएलपी वो एलएलपी है, वो पार्टनरशिप है जो बनी है और रजिस्टर हुई है इस एक्ट के अंदर। इस एक्ट के अंदर मतलब क्या, कौन सा एक्ट की बात कर रहा है? The llp act 2008। तो ये बस डेफिनेशन। तो अगर डेफिनेशन पूछ रहा है तो सिर्फ डेफिनेशन बता देना कि एलएलपी वो पार्टनरशिप है जो फॉर्म और रजिस्टर हुई है अंडर दिस एक्ट, बात खत्म हो गई। लेकिन अगर उसने डेफिनेशन नहीं पूछी, उसका मतलब पूछा, उसका मतलब पूछा, तो आपको क्या करना है, आपको बतानी है पहले डेफिनेशन भी बतानी है, ठीक है, प्लस साथ में उसके फीचर्स को भी थोड़ा एक्सप्लेन करना है, जो मैं अभी आगे दिखा दूंगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरे स्मॉल आ गया क्या, रुको, आ, डिफाइन एलएलपी, ये रहा, explain the meaning of limited liability partnership act. तो एलएलपी क्या है, मीनिंग में बताएंगे। It is a new form of legal business entity, ये नई फॉर्म है बिजनेस एंटिटी की जिसकी with limited liability, but limited liability किसकी होती है, पार्टनर्स की। एलएलपी की लायबिलिटी कैसी है, अनलिमिटेड। पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या है, लिमिटेड, ठीक है। ये अल्टरनेटिव कॉर्पोरेट बिजनेस व्हीकल है, अल्टरनेटिव कॉर्पोरेट बिजनेस व्हीकल है जो आपको किसके बेनिफिट देता है, कंपनी के भी बेनिफिट देता है और साथ ही साथ फ्लेक्सिबिलिटी भी देता है कि जैसे मर्जी आप कर सकते हैं। इसमें सारे के सारे चीजें आ जाएंगी कि सेपरेट लीगल एंटिटी है, खुद के नाम पे एसेट्स खरीद सकते हैं, खुद के नाम पे लायबिलिटीज कर सकते हैं, करेक्ट, वो सारी बातें, फ्लेक्सिबिलिटी भी देता है। तो ये सारी चीजें आपको बता देनी है। अब चलते हैं वापस नेक्स्ट डेफिनेशन पे, define small limited liability partnership. Green colour again, अगर ये ग्रीन कलर में है तो इसका क्या मतलब है कि डेफिनेशन जो पहले थी उससे ये चेंज हो गई है, उससे ये चेंज हो गई है। तो स्मॉल लिमिटेड, स्मॉल एलएलपी बोल लो ना यार, स्मॉल लिमिटेड बार बार बोलना पड़ेगा क्या, स्मॉल एलएलपी बोलिए। स्मॉल एलएलपी क्या होती है, ये वो एलएलपी होती है, ध्यान से पढ़ना, यहां लिखता भी जाता हूं, जिसका contribution does not exceed, does not exceed का मतलब कौन सा साइन लगाऊं, डज नॉट एक्सीड का मतलब है ये, डज नॉट एक्सीड कितना, रुपीज 25 लाख। हाउएवर वो चाहें तो कोई बड़ा अमाउंट भी नोटिफाई कर सकते हैं, यानी 5 करोड़ तक का नोटिफाई कर सकते हैं, बट हमें ये नहीं देखना है, हमें सिर्फ कौन सा याद रखना है, 25 लाख याद रखना है आज की तारीख में। और टर्नओवर टर्नओवर मेरे बच्चा, टर्नओवर, ठीक है, turnover as per the statement of accounts and solvency के हिसाब से पिछले ईयर का turnover of previous financial year कितना होना चाहिए, एक्सीड नहीं करना चाहिए rupees forty lakh, rupees forty lakhs, rupees forty lakhs, ठीक है, और सच हायर अमाउंट पचास करोड़ तक वो चाहें तो इसकी लिमिट बढ़ा सकते हैं। यानी कह रहे हैं पच्चीस लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए कंट्रीब्यूशन और टर्नओवर चालीस लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो वो एक छोटी एलएलपी मानी जाएगी। लेकिन सरकार चाहे तो इस लिमिट को बढ़ा के मैक्सिमम पांच करोड़ तक ले जा सकती है नोटिफिकेशन देके, और इस लिमिट को बढ़ा के पचास करोड़ तक ले जा सकती है। मतलब ये लिमिट तक जा सकती है, बट डेफिनेशन में लिखा है पच्चीस लाख आज बोला है, लेकिन ये लिमिट फ्यूचर में पांच करोड़ तक बढ़ सकती है और ये वाली लिमिट पचास करोड़ तक बढ़ सकती है। और इसी को हम बोलेंगे, अगर ये दोनों कंडीशन एंड है, अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आपकी एलएलपी एक स्मॉल एलएलपी है। ये बिल्कुल सिमिलर है जो हमने स्मॉल कंपनी में सीखा था, ठीक है, क्लियर है क्या? यस और no? Yes sir. Now next definition is define LLP agreement. LLP agreement क्या होता है? ये वो रिटर्न एग्रीमेंट होता है, ये वो रिटर्न एग्रीमेंट होता है जो किनके बीच में होता है? पार्टनर्स के बीच में होता है या पार्टनर्स और एलएलपी के बीच में होता है। तो देखना, ये बड़ी प्यारी बात है, A B C, A B C, इन्होंने एक एलएलपी खोली जिसका नाम क्या है? एबीसी एलएलपी, ठीक है। तो वो कह रहे हैं एलएलपी एग्रीमेंट वो होता है जो इन्होंने आपस में ही कर रखा है, यानी एबीसी के बीच में अगर कोई एग्रीमेंट है रिटर्न तो हम उसको एलएलपी एग्रीमेंट बोलेंगे, या, या जो एबीसी और एबीसी एलएलपी के बीच में, क्योंकि ये दोनों भी तो अलग पर्सन है, अगर वो एग्रीमेंट इन दोनों के बीच में भी है रिटर्न तो उसको भी एलएलपी एग्रीमेंट माना जाता है। और ये इसमें क्या-क्या बातें लिखी होती है, ये राइट्स, ये राइट्स और ड्यूटीज बताता है, किसकी? पार्टनर्स की राइट्स एंड ड्यूटीज बताता है कि पार्टनर्स की आपस में क्या राइट्स एंड ड्यूटीज हैं और पार्टनर की एलएलपी से रिलेटेड क्या राइट्स एंड ड्यूटीज हैं, ये आपको एलएलपी एग्रीमेंट बताएगा। बट यहां पे क्या वर्ड यूज हुआ है, रिटर्न एग्रीमेंट को ही इन्होंने एलएलपी एग्रीमेंट का नाम दिया है, ओरल एग्रीमेंट को ये एलएलपी एग्रीमेंट नहीं बोलते हैं, ओरल एग्रीमेंट को ये एग्रीमेंट नहीं बोलते हैं। बताइए क्या यहां तक सबको क्लियर हो गया कि एलएलपी क्या थी? बिल्कुल हम फ्लो में ही चल रहे हैं जैसा आपका दिया हुआ स्टडी मटेरियल में। यस सर, क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर आता है एक बड़ा सवाल, Explain the characteristics of LLP. LLP के कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ, तो ये ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। बॉडी कॉर्पोरेट होती है क्या एलएलपी? यस, बॉडी कॉर्पोरेट की डेफिनेशन में ही इंक्लूड कराया गया है LLP incorporated under this act, तो इसलिए एलएलपी एक बॉडी कॉर्पोरेट है। क्या एलएलपी की परपेचुअल सक्सेशन भी होती है? बिल्कुल होती है, यानी उसके पार्टनर्स मर जाएं, पागल हो जाएं, कुछ भी हो जाए उनके पार्टनर्स को, डेथ, इंसेंटेंटी, रिटायरमेंट, इंसॉल्वेंट, कुछ भी हो उनके पार्टनर्स को, लेकिन एलएलपी खत्म नहीं होगी, क्योंकि एलएलपी लॉ ने बनाई थी और लॉ ही उसे खत्म कर सकता है। अच्छा, क्या सेपरेट लीगल एंटिटी है LLP? The answer is yes, है ना, सेपरेट लीगल एंटिटी भी है, यानी क्रेडिटर्स किस पे केस करेंगे अगर पैसा नहीं मिला तो सिर्फ एलएलपी पे केस कर सकते हैं, पार्टनर्स के ऊपर केस कर सकते हैं कि नहीं। यानी creditors of LLP can file a case against only against the LLP but not against the partners. Mutual agency होती है कि? The answer is no, the answer is no, mutual agency नहीं होती है। क्यों म्यूचुअल एजेंसी नहीं होती है? बिकॉज यहां पे सारे पार्टनर्स किसके एजेंट होते हैं? यहां पे सारे पार्टनर्स एलएलपी के एजेंट्स होते हैं। यहां पे सारे पार्टनर्स एलएलपी के एजेंट होते हैं, ना कि एक दूसरे के एजेंट होते हैं। ये बात हमने पार्टनरशिप वर्सेस एलएलपी के कॉन्सेप्ट में सीखी थी। एलएलपी एग्रीमेंट, ये तो अभी पढ़ के आए हैं। एलएलपी एग्रीमेंट एक रिटर्न एग्रीमेंट होता है जिसके म्यूचुअल राइट्स एंड ड्यूटीज होते हैं विद एलएलपी, है ना, राइट्स एंड ड्यूटीज होते हैं जो आपस में भी पार्टनर की राइट्स एंड ड्यूटीज बताती हैं और इन रिलेशन टू एलएलपी भी राइट्स एंड ड्यूटीज बताई जाती है। क्या ये एक आर्टिफिशियल लीगल पर्सन भी है? यस। आर्टिफिशियल क्यों है? क्योंकि ये other than by natural birth बनता है। लीगल क्यों है? क्योंकि लॉ ने बनाया। और पर्सन क्यों है? क्योंकि इसके पास वो सारे राइट्स हैं जो नॉर्मली एक पर्सन के पास होते हैं। लेकिन ये क्या नहीं कर सकता? जेल जा सकती है क्या एलएलपी? नहीं। क्या ये मां कसम खा सकती है? नहीं। क्या ये शादी कर सकती है? नहीं। क्या ये डाइवोर्स ले सकती है? नहीं। यानी क्या ये सीए बन सकती है? नहीं। क्या ये डॉक्टर बन सकती है? नहीं। तो लॉ कह रहा है पर्सनल नेचर की चीजें जो सिर्फ एक ह्यूमन बीइंग ही कर सकता है, हो सकता है वो ना करती हो, बट बाकी सारे जो बिजनेस कॉमर्शियल वर्ल्ड में कॉन्ट्रैक्ट करना है, अपना बैंक अकाउंट खोलना है, वो सारी चीजें एलएलपी कर सकती है। ठीक है। कॉमन सील, कॉमन सील आप जानते थे, हमने कंपनी एक्ट में पढ़ा था, वहां पे भी ऑप्शनल है, यहां पर भी मजे की बात है ऑप्शनल है। And LLP being an artificial person can act through his partner, क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन है तो अपने पार्टनर्स के थ्रू एक्ट करती है, तो वो चाहे तो एक कॉमन सील भी रख सकती है, बट ये मैंडेटरी नहीं है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात ये वाली है क्या कि भैया अगर आपने कॉमन सील रखी है तो वो किसकी कस्टडी में रहेगी? किसी रिस्पॉन्सिबल पर्सन की कस्टडी में रहेगी। और जब भी वो किसी डॉक्यूमेंट पे लगाई जाएगी, लगाई जाएगी मतलब अफिक्स्ड की जाएगी, तो उस टाइम पे दो डेजिग्नेटेड पार्टनर, दो डेजिग्नेटेड पार्टनर एलएलपी के वहां पर प्रेजेंट होने चाहिए जब भी वो किसी कागज पे लगाई जा रही है। However this is optional, however this is optional, ठीक है। ऑप्शनल मतलब common seal is optional, but एक बार ले ली तो फिर तो आपको चलानी पड़ेगी, ठीक है।
Yes sir. Then next point is limited liability. किसकी Limited Liability है बताओ, पार्टनर्स की कि एलएलपी की? ओनली एंड ओनली हर पार्टनर की लायबिलिटी लिमिटेड है, बट एलएलपी की लायबिलिटी क्या है? एलएलपी की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। अच्छा, पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड है, इसका मतलब क्या है? उससे कितना पैसा मंगा सकते हैं? उससे सिर्फ उतना ही पैसा मंगा सकते हैं जितना उसने एग्री करा था कंट्रीब्यूशन के लिए। यानी जितना उसने कंट्रीब्यूशन के लिए एग्री करा था सिर्फ और सिर्फ उतना ही पैसा एलएल, अ, पार्टनर से मंगाया जा सकता है अगर जरूरत पड़ी तो। ठीक है, ओके। वही पुरानी बात लिखी हुई कि भैया professional engineers, chartered accountants, lawyers को आज की तारीख में एलएलपी जो फॉर्म है वो बड़ी ही भा रही है, बड़ी ही पसंद आ रही है। मिनिमम नंबर कितने होने चाहिए पार्टनर्स के और मैक्सिमम नंबर कितने होने चाहिए? मिनिमम दो लोग होने चाहिए, मिनिमम दो लोग पार्टनर्स होने चाहिए और मैक्सिमम पे कोई भी लिमिट नहीं है। हाउएवर डेजिग्नेटेड पार्टनर में मिनिमम दो इंडिविजुअल पार्टनर्स होने चाहिए। इस पे डेजिग्नेटेड पार्टनर्स पे एक अलग डिस्कशन होगा, ठीक है, okay. Business for profit only, ये तो हार्ट एंड सोल है कि आप चैरिटेबल काम के लिए, चैरिटेबल काम के लिए या नॉन इकोनॉमिक पर्पस के लिए एलएलपी नहीं खोल सकते हो। पार्टनरशिप खोल सकते थे क्या प्रॉफिट, अ, बिना प्रॉफिट के चैरिटी करने के लिए? नहीं। क्या एलएलपी खोल सकते हो? नहीं। अगर चैरिटी करनी है तो सेक्शन 8 कंपनी खोलो भैया, लेकिन ये अवेलेबल नहीं है, ये अवेलेबल नहीं है। एलएलपी सिर्फ बनी है धंधा करने के लिए, बिजनेस करना है तो एलएलपी खोलो वरना रहने दो, ठीक है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगा कि एलएलपी में कुछ गड़बड़ हो रही है, फ्रॉड व्रॉड हो रहा है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो एलएलपी के बिजनेस को इन्वेस्टिगेट करवा सके किसी अथॉरिटी को अपॉइंट करके कि भैया इनका एलएलपी का बिजनेस चलो। कॉम्प्रोमाइज और अरेंजमेंट भी होते हैं, मर्जर्स भी होते हैं एलएलपी के, वो भी हो सकते हैं llp act के द्वारा। क्या बाकी चीजें, अ, एलएलपी में कन्वर्ट हो सकती है? The answer is yes. Second schedule, third schedule, fourth schedule में यही तो लिखा हुआ है कि भैया पार्टनरशिप फर्म वगैरह, unlisted company, private company convert हो सकती है एलएलपी में। Then next is e filing of documents. ये क्या पढ़ रहे हैं? करेक्टरिस्टिक्स पढ़ रहे हैं एलएलपी के, बहुत ज्यादा ही दे रखे हैं, वैसे इतने आएँगे नहीं पेपर में, करेक्ट, क्योंकि 5 मार्क के लिए आएगा तो इतना सारा थोड़ी लिखेगा मेरा बच्चा, 6-7 पॉइंट लिखेगा, खत्म करेगा। ई फाइलिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स, यहां पे जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको आरओसी के साथ फाइल करने होते हैं वो सारे के सारे आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में फाइल करते हैं। कहां पे? www.mca.gov.in में। और इसे कौन साइन करके देता है? पार्टनर या उसका डेजिग्नेटेड पार्टनर साइन करके देता है। फॉरेन एलएलपी तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। क्लियर है क्या यहां तक? यस सर, यहां तक क्लियर है। Then again minimum number कितने थे? 2, मैक्सिमम नंबर कितने थे? मैक्सिमम नंबर कितने बन सकते हैं partner? Maximum there is no limit. तो मिनिमम दो पार्टनर्स होने चाहिए और मैक्सिमम कितने होने चाहिए? कोई लिमिट नहीं है। हजार रखने हजार रखो, दस हजार रखने दस हजार रखो, कोई दिक्कत नहीं है एलएलपी में। अच्छा, क्या होगा अगर आपके एलएलपी में पार्टनर दो से कम हो गए, अगर किसी वजह से डेथ हो गई, कोई पार्टनर छोड़ के चला गया, आपकी एलएलपी में पार्टनर अगर दो से कम हो जाते हैं, यानी कि कितना रह गए, अगर एक रह गए, अगर एलएलपी में एक ही पार्टनर रह गया तो क्या वो एलएलपी रहेगी? तो आंसर इज नो। तो लॉ कहता है इस पार्टनर के पास ये जो अकेला रह गया है इसको हम छह महीने देते हैं। क्यों छह महीने दे रहे हैं? कि वो एक और पर्सन को तब तक ढूंढ के ले आए पार्टनर बनने के लिए छह महीने के अंदर, नहीं तो इसे प्रॉब्लम होगी। क्या प्रॉब्लम होगी? अगर एलएलपी बिजनेस कर रही है छह महीने से ज्यादा जबकि उसका नंबर दो से कम है, the person who is only partner of the LLP, यानी जो अकेला पार्टनर बचा है जो उन छह महीनों में काम कर रहा था आफ्टर दो सिक्स मंथ, है ना, और उसको नॉलेज थी, है ना, कि भैया वो अकेला ही बिजनेस चलाया जा रहा है, तो लॉ कहता है फिर एलएलपी तो खत्म ही हो गई, आप पर्सनली ही लायबल रहोगे सारे एक्ट्स के लिए जो आपने उस पीरियड में करे थे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और साथ में बताऊं, साथ में हो सकता है कि वाइंडिंग अप भी हो जाए, हम आगे जाके पढ़ेंगे। साथ में पॉसिबल है कि आपकी एलएलपी की वाइंडिंग अप हो जाए बाय अगर कोई ट्राइब्यूनल में कंप्लेंट कर दे तो। यानी अगर आप छह महीने में नहीं पार्टनर लाते हैं तो पर्सनल लाइबिलिटी भी हो जाती है उस अकेले पार्टनर की, और साथ में हो सकता है ट्राइब्यूनल इस एलएलपी को बंद भी कर दे, साथ में हो सकता है ट्राइब्यूनल इस एलएलपी को बंद भी, वाइंड अप भी कर दे। हाँ फाइनली आ गया भाई, फाइनली आ गया डेजिग्नेटेड पार्टनर। इसमें थोड़ा डिटेल डिस्कशन करूंगा मैं, है ना, कुछ चीजों पर डिटेल डिस्कशन होना चाहिए। चलो, नॉर्मल पार्टनर ऑफ एलएलपी, ठीक है, designated partner of LLP, designated partner of LLP. क्या मैं सीधी लाइन खींच पा रहा हूं कि नहीं? नहीं सर, आप तो सीधी लाइन भी खींच नहीं पाते हैं बेटा। लाइन मारना मुझे थोड़ी आता है, लाइन मारना तो हमारे ऋषभ सर सिखाएंगे, है ना। अकाउंट्स तो वो पढ़ाते हैं ना, मैं तो लॉ पढ़ाता हूँ। मिनिमम, हाँ मिनिमम नंबर, मिनिमम नंबर कितना चाहिए बताओ? नॉर्मल पार्टनर्स का अभी हमने पढ़ा था, कितना नंबर होना चाहिए जल्दी बताओ, कितना नंबर होना चाहिए? मिनिमम नंबर है टू, ठीक है। डेजिग्नेटेड पार्टनर का कितना चाहिए यहां पे पढ़ लेते हैं। Every partner shall be a designated partner में भी कहां लिखा हुआ ज्ञान पीछे चला गया क्या वो? हाँ, एटलीस्ट टू, मिनिमम कितने चाहिए डेजिग्नेटेड पार्टनर भी दो ही चाहिए।
मिनिमम ये भी कितने चाहिए? दो। यानी मिनिमम नॉर्मल पार्टनर भी दो चाहिए और डेजिग्नेटेड पार्टनर भी दो चाहिए। Who can become partner? Normal partner कौन बन सकता है और डेजिग्नेटेड पार्टनर कौन बन सकता है? लॉ कहता है नॉर्मल पार्टनर इंडिविजुअल भी हो सकता है, ठीक है, या कोई बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकता है। बॉडी कॉर्पोरेट हमने डेफिनेशन पढ़ ली थी, यानी कोई एलएलपी, बॉडी कॉर्पोरेट मतलब कोई एलएलपी या कंपनी, चाहे वो फिर इंडिया के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई हो चाहे बाहर के इनकॉर्पोरेट हुई हो, बट डेजिग्नेटेड पार्टनर एक इंडिविजुअल ही बन सकता है। डेजिग्नेटेड पार्टनर एक इंडिविजुअल ही बन सकता है, लेकिन नॉर्मल पार्टनर एक इंडिविजुअल और बॉडी कॉर्पोरेट दोनों बन सकते हैं, ठीक है। अब एक एग्जांपल लेते हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी ने मिलकर एक एलएलपी खोली, ठीक है, सारे एग्जांपल लेंगे, चिंता मत करना। मिस्टर ए और मिस्टर बी ने एक एलएलपी खोली, आप मुझे बताना इसमें डेजिग्नेटेड पार्टनर कौन बनेगा। ये नॉर्मल पार्टनर है, मान लो ये है नॉर्मल पार्टनर, इसमें दो नॉर्मल पार्टनर चाहिए थे, बना दिए। डेजिग्नेटेड पार्टनर कौन बनेगा? तो लॉ कहता है डेजिग्नेटेड पार्टनर हमेशा नॉर्मल पार्टनर्स में से ही सेलेक्ट होंगे। अब नॉर्मल पार्टनर दो ही हैं तो सेलेक्ट करने की बात ही नहीं आती, क्योंकि हमें दो ही चाहिए। तो मिस्टर ए और मिस्टर बी नॉर्मल भी हैं और डेजिग्नेटेड भी हैं। क्या बात समझे क्या? फील हुआ या नहीं हुआ? नहीं, फील नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अब होगा। Mister A, mister B, mister C, mister A, mister B, mister C, normal partners, LLP खोली, एबीसी एलएलपी, डेजिग्नेटेड पार्टनर बनाने हैं मिनिमम दो, बताओ कौन बनेगा? ए बनेगा, बी बनेगा, सी बनेगा। आपको इसमें से किन्हीं पार्टनर्स को डेजिग्नेट करना है एज डेजिग्नेटेड पार्टनर, तो कौन? अब आपके पास ऑप्शन है, देखना, आप हो सकता है ए और बी को भेज दो, हो सकता है ए और सी को भेज दो, और हो सकता है बी और सी को भेज दो। और मजे की बात है मिनिमम दो हैं, क्या दो से ज्यादा भी हो सकते हैं क्या? यस, यानी हो सकता है आप तीनों को ही भेज दो, आप कहो तीनों ही बन जाओ डेजिग्नेटेड पार्टनर, हो सकता है, आपकी मर्जी है। मिनिमम दो है, यानी मैक्सिमम कितने हो सकते हैं ये पार्टनर्स? मैक्सिमम, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? No limit नो लिमिट। क्लियर है क्या? कोई लिमिट नहीं है, यानी आप सारे के सारे नॉर्मल पार्टनर्स को डेजिग्नेटेड बना दो, उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। एक और स्पेशल एग्जांपल लेता हूं और मजा आएगा। A private limited, B public limited, दो कंपनी थी प्राइवेट लिमिटेड और पब्लिक लिमिटेड, इन दोनों ने मिलकर एज अ पार्टनर, ये पार्टनर वन है, ये पार्टनर टू है, इन दोनों ने मिलकर क्या करा, एक एलएलपी इनकॉर्पोरेट करी, उस एलएलपी का क्या नाम रखा, A B LLP. A B LLP, ये पार्टनर है, ये पार्टनर है, क्या ये वाली कंडीशन पूरी हो गई क्या? ये वाली कंडीशन मिनिमम नंबर दो नॉर्मल पार्टनर्स होने चाहिए, दो डेजिग्नेटेड चाहिए। अब दो डेजिग्नेटेड चाहिए बट इंडिविजुअल चाहिए। अब मुझे बताओ, जब यहां इंडिविजुअल है या नहीं तो कैसे बनेंगे वो डेजिग्नेटेड पार्टनर? अब डेजिग्नेटेड पार्टनर कैसे करोगे, ये मेन क्वेश्चन आता है। तो लॉ कहता है ए किसी पर्सन को एजेंट अपॉइंट करेगा और उसे डेजिग्नेटेड पार्टनर बनाएगा, बी किसी पर्सन को एजेंट अपॉइंट करेगा और उसको डेजिग्नेटेड पार्टनर बनाएगा। यानी जब पार्टनर्स अदर देन इंडिविजुअल होते हैं तो उनको डेजिग्नेटेड पार्टनर बनाने के लिए किसी एजेंट को अपॉइंट करना पड़ता है जो इस एलएलपी में as a designated partner appoint होगा। जल्दी बताओ क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ मेरे बच्चों को या नहीं? सर एकदम क्लियर हो गया। तो कितने लोग चाहिए? दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए जो कि क्या होने चाहिए, इंडिविजुअल होने चाहिए। और एक और प्यारी बात, उसमें से एक एटलीस्ट मिनिमम एक इंडिया का रेसिडेंट होना चाहिए। रेसिडेंट होना चाहिए मतलब क्या कि वो लास्ट ईयर, लास्ट नहीं सॉरी, फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर अब आप जानते हो क्या होता है, एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च के बीच में वो 120 days, not less than 120 days, not less than 120 days, यानी 120 दिन से कम वो इंडिया में, 120 दिन से कम वो इंडिया में नहीं रहना चाहिए, उससे ज्यादा ही रहना चाहिए। तो रेसिडेंट होना चाहिए मतलब क्या, a person who has stayed in India for a period of not less than 120 days, यानी 120 दिन से कम वो नहीं होना चाहिए। तो डिफरेंस में लिख दूं क्या, रेसिडेंट, रेसिडेंट होना चाहिए क्या? क्या नॉर्मल पार्टनर में ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है? The answer is no. But designated partner में ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है? यस, डेजिग्नेटेड पार्टनर में रिक्वायरमेंट है। Yes, one partner, one designated partner should be resident, should be resident. But यहां मैं लिख नहीं रहा हूं, क्यों नहीं लिख रहा हूं? बिकॉज अगर कोई बंदा हमें रेसिडेंट चाहिए तो वो नॉर्मल पार्टनर भी तो रेसिडेंट होना चाहिए ना, तो वो वाली एक डिफिकल्टी आती है। लेकिन बॉडी कॉर्पोरेट के केस में वो किसी और बंदे को भी अपॉइंट कर सकता है। क्लियर है क्या? यस और नो? इस पे भी एक केस स्टडी आएगा।
ए 110 दिन, ए 110 दिन इंडिया में था, आप मुझे बताओ क्या वो डेजिग्नेटेड पार्टनर बन सकता है? ए इंडिया में 110 दिन था, क्या वो डेजिग्नेटेड पार्टनर बन सकता है? The answer is no. A India में 130 दिन था, क्या वो डेजिग्नेटेड पार्टनर बन सकता है? The answer is yes, the answer is yes. बस यही चीजें तो आपको याद रखनी है, यही चीजें आपको याद रखनी है। क्लियर है क्या? Okay, now question is how to become partner, how to become partner and designated partner in LLP. अगर आप किसी एलएलपी में पार्टनर या डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना चाहते हैं तो कैसे बनोगे? अगर वो कंपनी न्यू स्टार्ट हो रही है, ओ कंपनी बोल रहा हूं सॉरी, अगर वो एलएलपी न्यू एलएलपी है, अगर आपकी एलएलपी नई इनकॉर्पोरेट होने जा रही है और आपको पार्टनर बनाना है, आपको पार्टनर बनाना है या क्या बनाना है, सॉरी डेजिग्नेटेड पार्टनर बनाना है। मेरे बच्चा आपको पार्टनर बनाना है या डेजिग्नेटेड बनाना है न्यू एलएलपी में, तो जो आप इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करते हो ना, एक डॉक्यूमेंट अभी हम सीखेंगे एलएलपी बनाने के लिए लगता है, जिसका नाम क्या है, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, उनमें इनका नाम होना चाहिए पार्टनर या एज अ डेजिग्नेटेड पार्टनर, तो वो लोग क्या बन जाएंगे, पार्टनर बन जाएंगे या डेजिग्नेटेड पार्टनर बन जाएंगे। बट अगर मैं बात करता हूं किसी ओल्ड एलएलपी में, अगर आप पार्टनर या डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना चाहते हो तो लॉ कहता है as per LLP agreement, as per LLP agreement. LLP agreement में जो लिखा है कि पार्टनर और डेजिग्नेटेड पार्टनर कैसे बनेगा वैसे बन जाना। तो न्यू एलएलपी में इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट से बनते हैं और नई एलएलपी में एलएलपी एग्रीमेंट से बनते हैं। यही बात मेरे बच्चा यहां लिखी हुई है, यही बात बस यहां पर लिखी हुई है, ठीक है। Okay sir, so any partner may become, यानी any normal partner may become a designated partner in accordance with the LLP agreement, in accordance with the LLP agreement. Clear है क्या? यस और नो? ठीक है, ओके। हाँ, डेजिग्नेटेड पार्टनर एक इंडिविजुअल तब तक नहीं बन सकता जब तक वो अपनी कंसेंट नहीं देता कि मैं डेजिग्नेटेड पार्टनर बनने को रेडी हूं। यानी उसको पता होना चाहिए, उससे कंसेंट क्यों ले रहे हैं सामने वाले बंदे की, इसलिए ले रहे हैं कि भैया उसे पता। अब पता चला एबीसी में, एबीसी में ए बी सी डी थे, ए और बी ने कहा चलो सी और डी को डेजिग्नेटेड पार्टनर बना देते हैं, और इनसे कंसेंट ली ही नहीं, उन बेचारों को पता ही नहीं है वो डेजिग्नेटेड पार्टनर बने हुए हैं। इसलिए लॉ ने कहा कि अगर आप सी और डी को डेजिग्नेटेड पार्टनर बना रहे हो तो उनकी कंसेंट जरूरी है, एक रिटर्न में उनकी कंसेंट दे देना और आप क्या बना लोगे उन्हें। अच्छा किस फॉर्म में दोगे? एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, ये वर्ड तो आप मैंने बताया था बार बार सुनोगे। एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड का मतलब क्या है मेरे बच्चा? रूल्स में लिखा हुआ है कौन सा फॉर्म और किस तरह से करना है रूल्स में। ठीक है सर, क्लियर हो गया सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, तो एवरी एलएलपी, एलएलपी जो है वो फाइल करेगी रजिस्ट्रार के साथ। रजिस्ट्रार कौन सा है? कंपनीज के साथ, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। क्या एवरी इंडिविजुअल, जिसने इंडिविजुअल ने अपनी कंसेंट दी है कि हाँ वो रेडी है डेजिग्नेटेड पार्टनर बनने के लिए, उस फॉर्म और उस मैनर में जो कंपनी, जो एलएलपी रूल्स में बताया गया। कितने दिन में फाइल करेंगे? विद इन थर्टी डेज फाइल करेंगे ऑफिस अपॉइंटमेंट। अपनी अपॉइंटमेंट के तीस दिन के अंदर तुम्हें वो कंसेंट फाइल कर देनी है। किसके साथ? आरओसी के साथ। Individual eligible to be a designated partner, उसको वो सारी कंडीशन सेटिस्फाई करनी पड़ेगी, यानी वो इंडिविजुअल होना चाहिए और एक सौ बीस दिन इंडिया में रहना चाहिए। ठीक है, ये स्पेशल पॉइंट है। जब आप डेजिग्नेटेड पार्टनर बनते हो तो लॉ कह रहा है डेजिग्नेटेड पार्टनर बनोगे तो आपको लेना पड़ता है डेजिग्नेटेड पार्टनर आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसको हम बोलते हैं डीपीआईएन। डीपीआईएन डेजिग्नेटेड पार्टनर का आइडेंटिफिकेशन नंबर। ठीक है, किससे लेना है? फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट। और ये लेने के लिए मैंने आपको बताया था कि कंपनीज एक्ट के कुछ सेक्शन भी किसको लगते हैं, किसको लगते हैं? एलएलपी को लगते हैं। तो कह रहा है कंपनीज एक्ट के सेक्शन नंबर 153 से लेके 159 तक मुतातिस मुतांदिस, मतलब same to same, same as it is, same as it is, ऐसे के ऐसे चिपका के किसको लगेंगे, किसको लगेंगे? एलएलपी को भी लगेंगे, एलएलपी को भी एप्लीकेबल हो जाएंगे। यानी उसके भी डेजिग्नेटेड पार्टनर्स को सेक्शन 153 से 159 में जो भी लिखा हुआ है वो फॉलो करना पड़ेगा in respect to designated partner identification number. Clear है क्या यहां तक? जल्दी बताएंगे सब लोग।
अब हम पढ़ेंगे कि अगर एलएलपी नहीं बनाना चाहते हो तो उसका प्रोसीजर क्या है। मान लो कोई क्लाइंट आपके पास आते हैं और कहते हैं सर हम एलएलपी खोलना चाहते हैं, तो आप तो चार्टेड अकाउंटेंट बन जाओगे कल को, तो आपको एलएलपी आनी चाहिए बनानी, इनकॉर्पोरेट करनी, तो उसका प्रोसीजर है। देखो पहला स्टेप क्या है, स्टेप वन, आपको पहले नाम का रिजर्वेशन करना पड़ेगा, यानी आप जिस नाम की एलएलपी खोलना चाहते हैं उसका नाम पहले ही रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास रिजर्व करा के रखना पड़ेगा कि भैया ये नाम आप किसी को मत देना, हम इस नाम की एलएलपी खोलने वाले हैं। फिर, फिर जाके मेन प्रोसीजर चालू होगा नाम का रिजर्वेशन कराने के बाद, जिसमें आप एलएलपी इनकॉर्पोरेट करेंगे बाय रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर। जब आपकी एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो जाएगी, थर्ड स्टेप ये होने के बाद कंपनी वैसे यही, एलएलपी वैसे यही बन जाएगी मेरे बच्चा, लेकिन फिर कुछ दिन बाद 30 दिन के इनकॉर्पोरेशन के बाद आपको फाइल करना पड़ेगा एलएलपी एग्रीमेंट फाइल करना पड़ेगा with ROC within 30 days of incorporation. यानी सबसे पहला स्टेप क्या होगा, नाम को रिजर्व कराएंगे, अभी डिटेल में इसके प्रोविजन पढ़ेंगे, फिर एलएलपी को रजिस्ट्रेशन कराएंगे पूरा का पूरा प्रोसीजर फॉलो करके, इसका भी पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। और थर्ड है एलएलपी एग्रीमेंट को 30 दिन इनकॉर्पोरेशन यानी सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आने ते ही, इशू होते ही 30 दिन के अंदर क्या कर देंगे, फाइल कर देंगे आरओसी के साथ। यानी एलएलपी एग्रीमेंट पहले नहीं देना होता, बाद में देना होता है। ये बात आपको पता चल गई कि नहीं? बहुत बढ़िया बात है, बहुत ही प्यारी बात है, समझ गए आप। तो पहले स्टेप वन के ऊपर डिस्कशन करते हैं डिटेल, नेम रिजर्वेशन से लेकर। तो देखो कोई भी पर्सन अप्लाई कर सकता है फॉर्म में, वो फॉर्म जो हमने प्रिस्क्राइब करा होगा रूल्स में, ठीक है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास किस चीज के लिए अप्लाई कर सकता है, for the reservation of name set out in the application, ठीक है। आप दो रीजंस के लिए नेम रिजर्व करा सकते हो, दो रीजन के लिए। एक, अगर आप कोई नई एलएलपी खोल रहे हो तो उसके लिए नाम रिजर्व करके रख सकते हो, या अगर आप अपनी पुरानी एलएलपी का नाम चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए भी करा। यानी दो रीजन के लिए आप एप्लीकेशन कर सकते हो रजिस्ट्रार को नेम से रिलेटेड। पहला, जब नई एलएलपी इनकॉर्पोरेट कर रहा हूं, पहला जब नई एलएलपी इनकॉर्पोरेट कर रहा हूं तो उसके लिए, या दूसरा पुरानी एलएलपी का नाम बदलना चाहता हूं उसके लिए, ठीक है। ये पॉइंट अभी के लिए नेक्स्ट स्लाइड के बाद दोबारा पढ़ाता हूं, फिर आपको समझेगा। लॉ कहता है कि जब आप एलएलपी का नाम रखोगे तो उसके नाम के आगे हमेशा लिखना Limited Liability Partnership या एलएलपी, ताकि लोगों को पहचान आ सके कि ये एक एलएलपी फॉर्म ऑफ बिजनेस है। और आप जब नाम दोगे ना तो हम आपका नाम चेक करेंगे, अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए?
अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए या मिलता जुलता आइडेंटिकल और नियरली, या तो एकदम सेम टू सेम आइडेंटिकल या नियरली टू रिसेंबल यानी मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। To which of any other LLP, किसी एलएलपी से, किसी और एलएलपी से या किसी और बॉडी कॉर्पोरेट से मिलता नहीं होना चाहिए या किसी के ट्रेडमार्क से मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। देखना, हाँ, जैसे मैंने अपनी एलएलपी का नाम रखना चाहा PhysicsWallah, यहां पे डबल एल आता है, मैंने एक ही एल लिखा, PhysicsWallah एलएलपी। क्या मुझे रखने दिया जाएगा? नहीं रखने दिया जाएगा, because this is nearly resembles, nearly resembles to one of the body corporate, one of the body corporate. तो लोग कहेगा, लोग कंफ्यूज होंगे, ये PhysicsWallah कंपनी है, मतलब मेन कंपनी और इसके नाम में कंफ्यूज होंगे, तो ऐसा नाम आप रिजर्व नहीं करा सकते हैं। या मान लो मैंने रखा सर्फ एक्सल एलएलपी, आहा कितना प्यारा नाम लाया हूं ना मैं, सर्फ एक्सल एलएलपी। तो लॉ कहता है सर्फ एक्सेल तो ऑलरेडी हिंदुस्तान यूनिलीवर का ट्रेडमार्क है, आप उस ट्रेडमार्क को अपने नाम में यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीजों का ध्यान रखना, एक तो वो नाम अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए या वो मैच नहीं होना चाहिए किसी और एलएलपी या किसी बॉडी कॉर्पोरेट, अब आप जानते हैं, या किसी के रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क के लिए आप नहीं कर सकते हैं रिजर्वेशन, ठीक है। ओके, क्लियर है यहां तक? तो यही बात है कि जब एप्लीकेशन आएगी, जब आप एप्लीकेशन जमा करेंगे रजिस्ट्रार को फीस पे करके, तो रजिस्ट्रार चेक करता है नॉर्मली कि भैया कहीं आपने वो वाला नाम तो नहीं रखा जो किसी से मैच हो रहा है। अगर वो रखोगे तो वो क्या कर देगा, रिजेक्ट कर देगा, वो रिजेक्ट कर देगा भैया, रिजेक्ट कर देगा कि भैया आपने नाम गलत है, नाम दूसरा रिजर्व कराइए। या अगर आपका सही था नाम तो नाम को रिजर्व कर देता है कितने महीने के लिए, तीन महीने के लिए from the date of intimation, यानी वो तीन महीने के लिए नाम आपकी एलएलपी के लिए रिजर्व हो गया है। तो जैसे ही अगर आप तीन महीने के अंदर अगर एलएलपी इनकॉर्पोरेट करा देते हैं तो वो नाम आपको एलोकेट कर दिया जाएगा, वो नाम आपको एलोकेट कर दिया जाएगा। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर है? अच्छा, अब आता है, अब आता है भैया, मान लो अगर गलती से किसी को मिलता जुलता दे दिया, मान लो वैसे तो देना नहीं चाहिए था, लेकिन मुझे गलती से सर्फ एक्सेल एलएलपी मैंने अप्लाई करा और रजिस्ट्रार बेचारा चेक नहीं कर पाया सही से और उन्होंने मुझे सर्फ एक्सेल एलएलपी नाम रखने दिया, क्या होगा जल्दी बताओ।
क्या होगा इससे सर? इससे एक्चुअल कंपनी का नुकसान होगा। एक्चुअल कंपनी क्या करेगी अब? तो लॉ कहता है अगर जिसका आपने ट्रेडमार्क यूज करा या जिसका नाम यूज करा उसने एप्लीकेशन कर दी सेंट्रल गवर्नमेंट को कि इन्होंने भैया हमारा नाम यूज करा है, हमारा ट्रेडमार्क वायलेट करा है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको बोलेगी ए गलती से तेरे को नाम दे दिया था, चल चल इसको फटाफट बदल, गलती हो गई हमारे रजिस्ट्रार से, चल इसको चेंज कर ले फटाफट, तेरे को टाइम दे रहा हूं, अगर तूने टाइम पे चेंज नहीं करा ना जितना टाइम मैं तुझे दे रहा हूं, तो मैं खुद तेरी एलएलपी का नाम रख दूंगा, मैं खुद डिसाइड करूंगा तेरी एलएलपी का नाम क्या है, अगर तूने इस नाम को चेंज नहीं करा तो। यही बात आगे लिखी हुई है, नॉट विद स्टैंडिंग कि आपको वो नाम गलती से मिल गया था सेक्शन 15 और 16 के अंदर, लेकिन अगर बाद में गलती से पता चला कि एक एलएलपी को, ठीक है, फर्स्ट रजिस्ट्रेशन पे या नाम चेंज करने में कोई ऐसा नाम मिल गया है जो आइडेंटिकल है, जो आइडेंटिकल है किसी दूसरी कंपनी, किसी दूसरे ट्रेडमार्क से, तो क्या होगा? और सामने वाले ने एप्लीकेशन भी करी है, उसने एप्लीकेशन करनी चाहिए कि इन्होंने मेरा नाम यूज करा है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको बोलेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट आपको क्या बोलेगी? बदल ले रे, बदल ले, अपना नाम बदल ले, नया नाम रख ले। कितने टाइम में बोलेगी? 3 महीने आपको मिलेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर से 3 महीने आपको दिए जाएंगे अपना नाम चेंज करने के लिए, ठीक है, 3 महीने दिए जाएंगे। लेकिन लॉ कहता है ये जो कंपनी आ रही है ना सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, ये सिर्फ 3 साल के अंदर ही आ सकती है। यानी जिस दिन आपको ये नाम दिया गया था उसके 3 साल के अंदर ही वो पर्सन आके क्लेम कर सकता है कि ये मेरा नाम है, 3 साल बाद नहीं। यानी लिमिटेशन एक्ट टाइप लग जाएगा ना, करेक्ट, कि भैया 3 साल बाद अब आप नहीं आके कह सकते ये मेरा है, फिर नहीं करेंगे क्योंकि बहुत साल से वो यूज कर रहा है, अब तो उसकी ब्रांड इमेज बन चुकी होगी, इसीलिए 3 साल के अंदर आपको ये एप्लीकेशन करनी है। अच्छा, अगर मैंने अपना नाम चेंज नहीं किया, ठीक है, मैंने अपना नाम चेंज, एक तो है कि मैंने कर लिया, चेंज कैसे करूंगा अपना नाम? रजिस्ट्रार को बोलूंगा मैं ये नाम रखना चाहता हूं, रजिस्ट्रार कहेगी अच्छा सर्फ एक्सेल नहीं, आप कुछ और नाम रखना चाहते हो, ये लो तुम्हारा नाम रख दिया, और एक नया सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मुझे इशू कर देगी, ठीक है, certificate issue, certificate of incorporation issue कर देगी 30 दिन के अंदर। लेकिन अगर मैं नाम रखना भूल गया सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने पे भी, तो सेंट्रल गवर्नमेंट मेरा एक नया नाम रख देगी, सेंट्रल गवर्नमेंट मेरी एलएलपी का एक नया नाम रख देगी। बस इतनी ही बात आपको याद रखनी है। अब आते हैं, स्टेप 1 कंप्लीट हो गया, that is reservation of name. Now step 2, अब एलएलपी इनकॉर्पोरेट करना सच में स्टार्ट। अभी तक तो सिर्फ नाम फाइनल हुआ था, नाम फाइनल भी हो गया और बुकिंग भी हो गई, फाइनल भी हो गया और बुकिंग भी हो गई। अब देखो, गोपाल, लक्की, माधव तीनों पार्टनर्स बनना चाहते थे, तो ये क्या करेंगे, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास फॉर्म फाइल करते हैं जो रूल्स में लिखा हुआ है, फॉर्म के साथ देते हैं इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट प्लस, कलर बढ़िया नहीं है क्या? बच्चा कह रहा है सर कलर नजर ही नहीं आ रहा, कैसा वाहियात कलर यूज कर रहे हो, सॉरी बेटा।
ये लो, ये वाला दिखेगा, मेरा दिल कह रहा है ये वाला दिखेगा। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, यानी आप क्या क्या फाइल करोगे आरओ के साथ, यहां लिख देता हूं और बेहतरीन दिखेगा मेरे बच्चों को। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करोगे प्लस एक स्टेटमेंट फाइल करोगे, ठीक है। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में क्या जाएगा वो अभी डिस्कस करेंगे, बट आप एक इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट फाइल करोगे, एक स्टेटमेंट फाइल करोगे, आरओसी उसे चेक करेगा, अप्रूव कर देगा और आपको इशू कर देगा क्या, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। आरओसी आपको इशू कर देगा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। कैसा दिखता है मैं हमेशा आपको दिखाता हूं कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कैसे दिखता है, देखो, ताकि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी थोड़ी होनी चाहिए कि नहीं। देखो कैसा दिखता है, government of India, ministry of corporate affairs, form number 16, certificate of incorporation किसका है, एलएलपी का है। और एलएलपी को एक मिलता है एलएलपी आइडेंटिफिकेशन नंबर। जैसे कंपनी को मिलता है कॉर्पोरेट आइडेंटिटी नंबर सिन मिलता है, वैसे यहां पे एलएलपीआईएन मिलता है। It is hereby certified three G yoga पेटा एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो गई है, गिवन अंडर my hand, कौन सी तारीख को, 28 फेब 2020, ठीक है, लेटेस्ट लाया हूं, 2 साल पुराना ही है। चलो, असिस्टेंट रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज ने दिया है, साइन करके, आवास पटवेकर सर है, registrar of company, central registration centre, और ये उन्होंने सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देती है। जब आपका सब कुछ सही होता है, this is the proof, this is the proof कि 28 फरवरी 2020 से एक थ्री जी योगा पेटा एलएलपी नाम की, एक थ्री जी योगा पेटा एलएलपी नाम की एक क्या इनकॉर्पोरेट हो गई है, एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो गई है, जो आज की तारीख से एक नया पर्सन। और देखो एलएलपी रूल्स के अंडर ये दिया गया, मैंने बताया था ना फॉर्म्स कहां दिए होते हैं, एलएलपी रूल्स में दिया हुआ है, llp act में नहीं दिए होते फॉर्म्स, रूल्स में दिए होते हैं, इसलिए यहां पे रूल्स लिखा हुआ है, जबकि ये जो एलएलपी बनी है वो सेक्शन 12 के अंदर बनी है। क्लियर है, यस और नो, जल्दी बताओ। ओके, और ये सर्टिफिकेट क्या एविडेंट करता है, ये सर्टिफिकेट एविडेंस है कि इस नाम की एलएलपी बन चुकी है, इस नाम की एलएलपी बन चुकी है। ओके सर, क्लियर हो गया सर। अब डिटेल में पढ़ेंगे प्रोसीजर को, एक एक स्टेप पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे, कहीं भागना तो नहीं है सर। आप तो कह रहे थे जल्दी जल्दी पढ़ाओगे, फिर से धीरे धीरे पढ़ाने लगे, क्या करूं क्या करूं मैं बच्चों, मैं हूं आदत से मजबूर, मजबूर मजबूर, मैं हूं आदत से मजबूर। आ, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, चलो आओ। सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है जब आप एलएलपी का रजिस्ट्रेशन कराने जाते हो, दैट इज इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट। अगर आपको एलएलपी इनकॉर्पोरेट करानी है तो दो या दो से ज्यादा लोग आएंगे जो लॉफुल बिजनेस करने आए हैं, वो इस इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट पे सब्सक्राइब करेंगे, यानी साइन करेंगे, करेक्ट, साइन करेंगे और उस मैनर में उस फीस के साथ फाइल कर देंगे जो रूल्स में लिखा हुआ है, ठीक है। इसके साथ एक स्टेटमेंट भी जाती है, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट के साथ एक स्टेटमेंट भी जाती है, ठीक है। वो कौन बनाता है, कौन साइन करता है उस पर, या तो एडवोकेट जो एलएलपी बनाने में हेल्प कर रहा है, या कंपनी सेक्रेटरी जो एलएलपी बनाने में हेल्प कर रहा है, या एक चार्टेड अकाउंटेंट, या एक चार्टेड अकाउंटेंट जो आप लोग फ्यूचर में बनने वाले हैं और मैं ऑलरेडी हूँ, करेक्ट, या एक कॉस्ट अकाउंटेंट। इन चारों में से जो भी एलएलपी बनाने में क्लाइंट की मदद कर रहा है उसका साइन लगता है ये स्टेटमेंट पे। और साथ में एक और पर्सन जो इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट पे साइन कर रहा है, यानी वो पार्टनर, उसके भी साइन लगेंगे। बट ये हमसे किस डॉक्यूमेंट पे साइन करा रहे हैं ये ध्यान देना। कह रहे हैं हम इस डॉक्यूमेंट पे साइन करा रहे हैं कि सारी की सारी requirements, all the requirements of this act and the rules जो थे वो सारे के सारे कंप्लाई हो गए हैं। मतलब अगर कल को कुछ घपला निकला तो आपको पकड़ेंगे क्योंकि आपने साइन करा था ना, सीए ने साइन करा था कि नहीं, ए तूने तो साइन करा था, सब कुछ कंप्लाई हुआ है, ये वाला रूल तो कंप्लाई नहीं हुआ है, तूने फिर साइन कैसे कर दिया बिना इसके? आपसे डिक्लेरेशन ले लिया जाता है in respect of incorporation and matters incidental thereto, incidental thereto. अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में क्या डाटा जाता है? इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में क्या क्या जाता है? तो एलएलपी का नाम जाता है जो आपने रिजर्व करा के रखा था, क्या बिजनेस करने वाली है एलएलपी का वो जाता है, एड्रेस जाता है एलएलपी का, रजिस्टर्ड एड्रेस जाता है, नेम और एड्रेस हर पर्सन का जो पार्टनर बनने वाला है, करेक्ट, नेम एंड एड्रेस जो डेजिग्नेटेड पार्टनर बनने वाले हैं, और थोड़ी बहुत इधर उधर की और जानकारी जो रूल्स में प्रिस्क्राइब करी गई है, ये सारी चीजें आपको देनी पड़ती है। अगर आप क्या बना, ये कहाँ पे देनी पड़ती है? इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में देनी पड़ती है, क्योंकि मैंने बताया ना फॉर्म जाता है, इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट जाता है और स्टेटमेंट जाती है, तो इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में ये डाटा जाता है। अच्छा, कल को अगर पता चल गया कि जो आपने स्टेटमेंट फाइल करी थी वो झूठी है, फॉल्स है, या आपको लगता था कि वो बात सच नहीं है, तो आपको क्या कर देंगे आपके साथ? टा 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 टा, जेल भेज देंगे for a term which may extend to years. Maximum दो सालों तक की जेल हो सकती है, एंड और नहीं एंड साथ ही साथ जेल तो जाओगे ही, जेल की चक्की तो पीसोगे ही, साथ में फाइन भी, which shall not be less than rupees दस हजार but which may be extend to पांच लाख, यानी दस हजार से लेके पांच लाख रुपए तक का फाइन भी लगेगा अगर क्या पता चला कि जो आपने स्टेटमेंट थी वो झूठी दी थी या आप उससे सच नहीं मानते थे तो। क्लियर है? यहां पे आपका खत्म हो गया भैया वो आपकी तरफ का पार्ट। अब चालू होता है रजिस्ट्रार की तरफ का पार्ट, रजिस्ट्रार की चेकिंग। जब रजिस्ट्रार को लगेगा कि जो रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी हो गई है सेक्शन 11 की, तो रजिस्ट्रार क्या करेगा, सारे के सारे इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, करेक्ट, वो साथ में अपने पास रख लेगा, है ना, साथ में अपने पास रख लेगा। लेकिन अगर पूरी नहीं हुई तो आपको बोलेगा भैया चौदह दिन में क्या करेगा, देखना, आपकी इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को रजिस्टर करके आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू कर देगा कि एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो गई है इस नाम से। ठीक है, क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर है। द रजि और जो आपने स्टेटमेंट फाइल करी थी ना, वो हम सफिशिएंट एविडेंस मानते हैं कि आपने रूल को कंप्लाई किया, यानी रजिस्ट्रार कह रहा है मैं चेक नहीं करूंगा आपने सच में एक्ट को कंप्लाई किया है कि नहीं। स्टेटमेंट आपने फाइल करी थी कि हाँ हमने कंप्लाई करा है, तो मैं मान लूंगा कि आपने कंप्लाई करा है। The certificate issued under clause B shall be signed by the registrar and the authenticated by the his official seal. यानी जो वो सर्टिफिकेट इशू कर रहे हैं, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, वो कौन साइन करेगा? रजिस्ट्रार साइन करेगा, और उस पर उसकी ऑफिशियल सील भी लगी होनी चाहिए। आओ देख लें लगी होती है कि नहीं। कहां गया भैया ऑफिशियल सील, कहां लगी हुई है भैया? ऑफिशियल सील डिजिटल है इसलिए नहीं लगी हुई है, साइन तो हो रखा है बट ऑफिशियल सील देखनी पड़ेगी। चलो कोई बात नहीं, आजा। चलो, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जिस दिन मिल जाता है उससे उस दिन क्या होता है? उस दिन एक नई एंटिटी का जन्म होता है जिसका नाम वो नाम होता है जो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे लिखा होता है। और उस दिन से वो एलएलपी जिस दिन से वो रजिस्टर हुई है उस दिन से वो अपने नाम से केपेबल होती है क्या करने के लिए, केस करने के लिए, या उस पर भी कोई केस कर सकता है। उसी दिन से वो खरीद सकती है, ओन कर सकती है, होल्ड कर सकती है प्रॉपर्टीज को, चाहे वो मूवेबल हो, इमूवेबल हो, टेंजिबल हो, इंटेंजिबल हो। कॉमन सील भी अपने पास रख सकती है, वैसे ऑप्शनल है, अगर डिसाइड करेगी तो रख सकती है। और वो सारे एक्ट कर सकती है जो कि एक बॉडी कॉर्पोरेट कर सकता है, क्योंकि एलएलपी एक बॉडी कॉर्पोरेट है, तो जितने भी एक्ट एक बॉडी कॉर्पोरेट लॉफुली कर सकती है वो सारे वो एक्ट कर सकती है, या वो सारे एक्ट से वो सफर कर सकती है। Now comes the important question. देखो ये ध्यान रखना कि कहां कहां पे इंपॉर्टेंट है, है ना। मैं तो सारे ऐसे पढ़ा रहा हूं, सब इंपॉर्टेंट है, बट मैंने फिर भी स्पेशली मार्क करे हुए हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट आपको जो मस्ट है याद करके ही जाने और लास्ट देख के भी जाने हैं। Explain the provision relating to registered office of LLP and also the penalty if any of the provision contravened by the LLP. Law कह रहा है ये बताओ रजिस्टर ऑफिस से रिलेटेड एक्ट के अंदर क्या बातें लिखी हुई हैं। सबसे पहली बात क्या लिखी हुई है, हर एलएलपी के पास होना चाहिए, हर एलएलपी के पास होना चाहिए, हर एलएलपी के पास होना चाहिए क्या, अपना एक रजिस्टर्ड ऑफिस। क्यों होना चाहिए? ताकि उस पर कोई भी कम्युनिकेशन या नोटिस भेजा जा सके, भेजा जा सके, इसीलिए एक रजिस्टर्ड ऑफिस हर एलएलपी के पास होना चाहिए। ठीक है, Okay sir, a document may be served, आप कोई भी डॉक्यूमेंट एलएलपी को या उसके पार्टनर को या उसके डेजिग्नेटेड पार्टनर को, आप एलएलपी को या पार्टनर को या उसके डेजिग्नेटेड पार्टनर को भेज सकते हो, चाहे पोस्ट से भेजो under a certificate of posting, या बाय रजिस्टर्ड पेज से भेजो, या कुरियर वोरियर से भेजो, जैसे मर्जी भेजो, at the registered office and any other address specifically declared by the LLP for the purpose in such form and manner as may be prescribed. ठीक है, अगर आपका रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज होता है तो ये बात भी आपको बतानी पड़ेगी, ये बात भी आपको बतानी पड़ेगी रजिस्ट्रार को, ये बात भी आपको रजिस्ट्रार को बतानी पड़ेगी। जब तक आप ये नहीं बताएंगे ये चेंज माना नहीं जाएगा। यानी अगर आप अपना रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज कर लेते हो और रजिस्ट्रार को नहीं बताते हो तो ये माना नहीं जाता है कि आपका रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज हो गया, पुराने वाला ही चलता रहता है, पुराने वाला ही चलता रहता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, अगर आपने अपना रजिस्टर्ड ऑफिस रखा बट बताया नहीं या रखा ही नहीं तो आपको लगेगी पेनल्टी। आपको लगेगी क्या? पेनल्टी लगेगी। पेनल्टी क्या बोलती है? If any default, if any default is made in complying with the requirement of this section, तो कितनी पेनल्टी लगेगी? एलएलपी एंड मैं यहां भी लिख रहा हूं, हो सकता है आपको ना दिख रहा हो, एलएलपी और उसके पार्टनर को पता है कितनी पेनल्टी लगेगी? 500 rupees per day, per day, जब तक कि, जब तक कि, जब तक कि वो आपका कॉन्ट्रावेंशन रहेगा, यानी जब तक आप कर नहीं देते। और मैक्सिमम कितनी रहेगी? पचास हजार रुपए। मैक्सिमम कितनी रहेगी? Rupees fifty thousand. So this is the penalty अगर आप रजिस्ट्रेशन ऑफिस से, रजिस्टर्ड ऑफिस से रिलेटेड कुछ भी घोल गपला करते हैं तो। चलिए, how to decide the mutual rights and duties of the partners of LLP, कैसे डिसाइड करोगे ये तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि ये कैसे डिसाइड होती है। ये डिसाइड होती है in accordance with the LLP agreement, in accordance with the LLP agreement. और अगर कोई बात एलएलपी एग्रीमेंट में नहीं लिखी होती है तो कहां से पता चलती है? शेड्यूल वन से पता चल जाती है। कहां से पता चलती है मेरे बच्चा? शेड्यूल वन से पता चल जाती है। क्लियर है क्या? बस यही बात यहां पे लिखी हुई है। आगे चलते हैं। हाँ, ये एक प्यारा और पॉइंट आया। ये प्यारा पॉइंट क्या बोल रहा है? कह रहा है कई बार देखना, ये दस लोग यहां मिले और इन्होंने सोचा बिजनेस करते हैं, ठीक है। दस लोग कहां मिले? यहां पर मिले, इन्होंने सोचा बिजनेस करते हैं। इन्होंने एक एग्रीमेंट बना लिया, दस लोगों ने बना लिया आपस में, आपस में इन दस लोगों ने क्या बना लिया? एक एग्रीमेंट बना लिया। उसके बाद क्या हुआ देखना, दस लोग एग्रीमेंट, ठीक है, यहां पे कहीं पे इन्होंने एलएलपी इनकॉर्पोरेट करी, ठीक है, बट एग्रीमेंट क्या था, पहले ही बन गया था। तो लॉ कहता है अगर इन्होंने एलएलपी बनने से पहले ही कोई एग्रीमेंट बना लिया तो वो एलएलपी एग्रीमेंट कैसे होगा, क्योंकि एलएलपी तो एग्जिस्टेंस में ही नहीं थी, है ना। तो यहाँ पे अगर कोई पुराना एग्रीमेंट है जो एलएलपी बनने से पहले ही बन गया था तो आपको इस एग्रीमेंट को रेटिफाई करना पड़ेगा सारे पार्टनर्स को after the incorporation of LLP, after the incorporation of LLP, यानी an agreement in writing made before the incorporation. Writing में अगर कोई एग्रीमेंट हुआ था एलएलपी से पहले बिटवीन द पर्सन जिन्होंने इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट्स को साइन करा, यानी फर्स्ट पार्टनर्स को, may impose obligations on the LLP provided, यानी आप इसको एप्लीकेबल कर सकते हो प्रोवाइडेड आपने उस एग्रीमेंट को रेटिफाई करना होना चाहिए सारे पार्टनर्स ने after incorporation of the LLP. और अगर एग्रीमेंट में कोई बात नहीं लिखी हुई है तो वो एग्रीमेंट की बात कहां से पता चलेगी, फर्स्ट शेड्यूल में लिखी हुई है, वहां पे जाके पढ़ लेना, ठीक है। ये आए, अब जरा प्यारे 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 सेक्शंस आ रहे हैं सर, हर सेक्शन को अगर आप प्यारा बताओगे। चलो आओ, हम्म, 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 हम्म। हाँ, सिसेशन ऑफ पार्टनरशिप की बात करते हैं। आप cessation of partner in LLP, आप एलएलपी में पार्टनर थे बट अब नहीं रहना चाहते, इसके क्या-क्या मुद्दे हो सकते हैं। पहला हो सकता है, बाद में लिखेंगे, <laughs> दूसरा लिखते हैं पहले, डेथ हो गई पार्टनर की तो क्या वो पार्टनर रहेगा? नहीं रहेगा। अगर वो इंसॉल्वेंट हो गया तो क्या वो पार्टनर रहेगा? नहीं रहेगा। अनसाउंड माइंड का हो गया तो क्या वो पार्टनर रहेगा? नहीं रहेगा। तो अगर कोई पार्टनर की डेथ हो जाती है, इंसॉल्वेंट हो जाता है, अनसाउंड माइंड का रहता है, तो हम कहते हैं भैया पार्टनर जो है खत्म हो गया, करेक्ट, पार्टनर जो है भैया खत्म हो गया। सो अ पर्सन में ceases to be a partner of LLP, एक पर्सन एलएलपी का पार्टनर, सीजेस मतलब स्टॉप, अब वो पार्टनर नहीं रहा। लेकिन अगर आप जाना चाहते हो पार्टनरशिप से तो आपके पास दो ऑप्शन है। देखो, अगर आप वॉलंटरी जाना चाहते हो, है ना, ये डेथ, इंसॉल्वेंसी और अनसाउंड है ना, मैं वॉलंटरी जाना चाहता हूं, यानी ये रिटायरमेंट की बात कर रहा है। अगर मैं वॉलंटरी जाना चाहता हूं एलएलपी से तो लॉ कहता है एज पर एग्रीमेंट जाना, as per LLP agreement. LLP agreement में जो भी लिखा है जाने के लिए वो कंप्लाई कर लेना। लेकिन अगर there is no mention in absence of agreement, कुछ लिखा ही नहीं है एग्रीमेंट में, इन एब्सेंस ऑफ एग्रीमेंट, तो क्या करेंगे? तो लॉ कहता है नोटिस देके जाना, नोटिस, और वो भी कितने दिनों का लॉ कहता है, नोटिस कितने दिनों का देना पड़ेगा राइटिंग में, तीस दिनों का देना पड़ेगा टू अदर पार्टनर्स। तो अगर आप वॉलंटरी रेजिग्नेशन लेना चाहते हैं, करेक्ट, तो एज पर एलएलपी एग्रीमेंट जाएंगे, जो भी एलएलपी एग्रीमेंट में लिखा हुआ है वो फॉलो करिए। बट अगर एग्रीमेंट नहीं है तो लॉ कहता है नोटिस दे दीजिए, कौन सा, वो भी रिटर्न नोटिस।
not less than thirty days, यानी minimum thirty days, minimum thirty days, और निकलते बनिए यहां से, ठीक है। तो यहां पे ये होता है, डेथ में तो ऑटोमेटिकली चला जाएगा, इंसॉल्वेंसी में भी ऑटोमेटिकली चला जाएगा और अनसाउंड माइंड में भी ऑटोमेटिकली चला जाएगा। लेकिन अनसाउंड माइंड में ना आप नहीं कह सकते ये अनसाउंड माइंड का, या वो नहीं कह सकता मैं अनसाउंड माइंड का है, कोर्ट ने डिक्लेयर करना चाहिए कि हाँ ये अनसाउंड माइंड का है, ठीक है, ओके। अच्छा, जब आप पार्टनर नहीं रहेंगे तो जाते हुए अपना हिस्सा लेकर जाओगे कि नहीं? लेके जाएंगे। तो आप अपना कैपिटल कंट्रीब्यूशन लेके जाना जो आपने दिया था, प्लस आपके एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स में जितना हिस्सा था वो भी लेके जाना, एक्यूमुलेटेड लॉसेस को माइनस करके, ठीक है। यानी जाते हुए जाने वाले को क्या दिया जाएगा? जाने वाले को दिया जाएगा अमाउंट अमाउंट एक्चुअली जो उसने कंट्रीब्यूट किया था, amount actually contributed plus share of accumulated profit जितना भी आपका बनता है, share of accumulated profit minus share of accumulated अगर कोई लॉस है वो भी, तो जो अमाउंट आएगा वो आप लेके जाएंगे। अगर पॉजिटिव आएगा ये अमाउंट तो आपको दे दिया जाएगा, और अगर नेगेटिव आएगा तो क्या आपसे मंगाया जाएगा? हाँ मंगाया जा सकता है, लेकिन कितना मंगाया जाएगा? जितना आपने प्रॉमिस कर रखा था कंट्रीब्यूशन में उतना मंगा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं मंगा सकते, बिकॉज लाइबिलिटी क्या है यहां पर लिमिटेड है मेरे बच्चा, लाइबिलिटी क्या है। और जो पार्टनर यहां पे चला जाता है ना, जिस पार्टनर की डेथ हो गई या रिजाइन कर गया, इन सबको एक ही नाम से बुलाया जाएगा, इनको हम बोलते हैं फॉर्मर पार्टनर। क्या बोलते हैं? फॉर्मर पार्टनर, यानी पुराना पार्टनर, ठीक है। Voluntary death, insolvent, unsound mind, former partner के नाम से उसे बुलाया जाता है, फॉर्मर पार्टनर के नाम से बुलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भैया आपका पार्टनर छोड़ के भाग गया, मतलब रिटायर हो गया, डेथ हो गया, जो भी हो गया, बट ये बात क्या रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को पता चली? क्या उसने अपने रिकॉर्ड में अपडेटेड करी? नहीं। तो कौन बताएगा? एलएलपी। तो यहां पे मैं तीन चीजों को लेके चलूंगा, ठीक है, ध्यान देना। अगर पार्टनर का नेम चेंज होता है, या एड्रेस चेंज होता है, नेम चेंज होता है या एड्रेस चेंज होता है, तो ये बात पार्टनर एलएलपी को बताएगा, ये बात पार्टनर एलएलपी को बताएगा। अगर एलएलपी में कोई पार्टनर आता है, पार्टनर ज्वाइंस और partner leaves due to any reason, correct, plus plus एक और बात यहां थी, यहां लिख देता हूं, प्लस पार्टनर का नाम चेंज। सर पार्टनर का नाम चेंज मतलब क्या? पार्टनर क्या अगर कल को आप अपना नाम चेंज करना चाहते हो तो नहीं कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। कई लोगों का शादी की वजह से नाम चेंज हो जाता है, तो जब भी नाम चेंज या अपना घर बदलते हैं तो पार्टनर को एलएलपी बताना है। और एलएलपी को ये तीन बातें देखना, पार्टनर का नाम चेंज और एड्रेस चेंज, ठीक है, एड्रेस चेंज किसको बताना है, ये बात इसको बतानी है आरओसी को, ठीक है। तो पार्टनर को क्या बताना है एलएलपी को? पार्टनर को एलएलपी को बताना है अगर उसका कोई नाम बदला या एड्रेस बदला तो वो एलएलपी को बताएगा। एलएलपी आरओसी को क्या क्या बताएगी? ये तो बताएगी नाम बदला या एड्रेस बदला, साथ में अगर कोई नया पार्टनर ज्वाइन करा या कोई पुराना पार्टनर छोड़ के गया, चाहे वो डेथ हो, चाहे इंसॉल्वेंसी हो, चाहे खुद से छोड़ के गया हो, किसी भी रीजन की वजह से, तो वो आरओसी को बताएगा। यही वो रीजन है, यही वो सेक्शन है जो आगे हमें पढ़ना था, ठीक है। अच्छा, कितने दिन में बताएगा? पंद्रह दिन में बताएगा चेंज के। तो ये जो नोटिस देगा ये कितने दिन में देगा? फिफ्टीन डेज में देगा, fifteen days of change, fifteen days of change, ठीक है। एलएलपी कितने दिनों में बताएगी? तीस दिनों में बताएगी। एलएलपी कितने दिनों में बताएगी? तीस दिनों में बताएगी, थर्टी डेज में। तो एलएलपी को बताना है, नोटिस फाइल करना है within thirty days of change, ठीक है, within thirty days of change. अब लॉ कह रहा है जब आप नोटिस फाइल कर दोगे रजिस्ट्रार को उस फॉर्म में और उस फीस के साथ, फीस भी देनी पड़ती है, शॉल बी साइंड, ये साइंड होना चाहिए किसका? डेजिग्नेटेड पार्टनर का, और ऑथेंटिकेट होना चाहिए, ठीक है। हाँ, और अगर कोई नया पार्टनर आ रहा है ना तो नोटिस के साथ एक और चीज लगेगी, दैट इज हिज कंसेंट। जब पार्टनर ज्वाइन करेगा तो नोटिस तो दो गई, plus consent of new partner, plus consent of कि भैया हाँ मैं पार्टनर बन रहा हूं, उसकी कंसेंट, उसकी कंसेंट। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, यानी नोटिस भी जाएगा पार्टनर ज्वाइनिंग में साथ में, प्लस कंसेंट भी जाएगी उसके नए पार्टनर बनने की। अब आगे बड़ा प्यारा पॉइंट आता है, आगे आती है पेनल्टी, कि अगर एलएलपी ने नोटिस नहीं दिया तो क्या होगा अगर एलएलपी ने नोटिस नहीं दिया तो क्या होगा? कॉन्ट्रावेन, अगर एलएलपी ने कॉन्ट्रावेन करा तो क्या होगा? देखना, अगर एलएलपी ने कॉन्ट्रावेन करा तो एलएलपी एंड इट्स डीपी यानी designated partners and its designated partner कितनी पेनल्टी लगा दी भाई जी? आ हा हा, दस हजार रुपए। कितनी penalty? Shall be liable to a penalty of ten thousand rupees, ten thousand rupees, ठीक है, ओके, रुपीज टेन थाउजेंड। और अगर इस पार्टनर ने एलएलपी को नहीं बताया, अगर पार्टनर कॉन्ट्रावेन करता है तो कितनी पेनल्टी लगाएंगे? रुपीज टेन थाउजेंड। यहां भी दोनों सेम है, यहां भी टेन थाउजेंड लगाई है और ये ग्रीन में है, इसका मतलब है अमेंडमेंट है इस पेपर के लिए। और मजे की बात पता क्या है, जो सारी मेजोरिटी ऑफ द अमेंडमेंट्स हुई है एलएलपी में वो पेनल्टीज में ही हुई है, यानी सेक्शंस में इतने चेंजेस नहीं करे गए हैं जितने पेनल्टीज में चेंजेस करे गए हैं, ठीक है। दस हजार रुपए, दस हजार रुपए, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब ये बोलता है लॉ आगे कि अगर जाने वाले पार्टनर को ऐसा लगता है, जो पार्टनर जा रहा है, कहां गया ये रहा, जो पार्टनर जा रहा है उसको ऐसा लगता है कि एलएलपी आरओसी को नोटिस फाइल नहीं करेगी, उसे कैसा लगता है, एलएलपी आरओसी को नोटिस फाइल नहीं करेगी, तो ये पार्टनर खुद से ही आरओसी को इंटीमेट कर सकता है कि मैं अब उस एलएलपी का पार्टनर नहीं रहा। जैसे ही ये बात पार्टनर आरओसी को बताएगा तो आरओसी एलएलपी को एक नोटिस भेजेगी, क्या ये बात सच है, क्या ये बात सच है। अगर एलएलपी टाइम पे रिप्लाई नहीं करती है तो वो मान लेगी कि हाँ ये बात सच है। बस यही बात लिखी हुई है कि भैया पार्टनर जो है वो खुद ही रजिस्ट्रार को नोटिस दे सकता है अगर उसे लगता है कि एलएलपी नोटिस फाइल नहीं करेगी। एंड अगर ऐसा नोटिस रजिस्ट्रार को पार्टनर से मिलता है तो रजिस्ट्रार ये बात एलएलपी से कंफर्म करेगा, लेकिन अगर एलएलपी ने करेक्ट कंफर्मेशन नहीं दी पंद्रह दिन के अंदर तो रजिस्ट्रार मान लेगा कि हाँ ये पार्टनर अब नहीं रहा, एज्यूम कर लेगा। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया? बहुत सिंपल था, है ना, कुछ हार्ड नहीं था, बट बहुत सारी चीजें मिक्स थी तो हमने जब अलग करके उन्हें पढ़ा तो हमें इजीली समझ आ गई, हमें इजीली समझ आ गई। Now the concept comes of the agency concept. जैसे हमने एजेंसी कॉन्सेप्ट पढ़ा था पार्टनरशिप में म्यूचुअल एजेंसी का, यहां पे म्यूचुअल एजेंसी वाला कॉन्सेप्ट नहीं। यहां पे क्या है, यहां पे सिर्फ ये बोलता है कि एलएलपी का हर एक पार्टनर बिजनेस के लिए एजेंट है, लेकिन किसका? दूसरे पार्टनर्स का? नहीं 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 नहीं, एलएलपी का, but not of the other partners. यानी अगर पार्टनर बिजनेस में कोई गड़बड़ करता है तो उसके लिए एलएलपी को पैसे देने पड़ेंगे, ना कि दूसरे पार्टनर्स की जेब से। जबकि पार्टनरशिप में दूसरे पार्टनर्स को देने पड़ते थे, यहां पे पार्टनरशिप, अ, एलएलपी की जेब से जाते हैं, एलएलपी के एसेट्स में से वो पैसा रिकवर किया जाएगा, बट दूसरे पार्टनर्स को हाथ भी नहीं लगाया जाएगा। क्या ये पॉइंट क्लियर है? Yes sir. एलएलपी बाउंड नहीं होगी अगर किसी पार्टनर ने ऐसा करा, ठीक है, जिसके पास अथॉरिटी नहीं थी, जिस पार्टनर के पास अथॉरिटी नहीं थी वो काम करने की, और जिसके साथ उसने डीलिंग करी उसको भी पता था कि इस पार्टनर के पास अथॉरिटी नहीं है। यानी कोई पार्टनर ने किसी पर्सन के साथ कॉन्ट्रैक्ट करा तो एलएलपी कह रही है मैं उसका पैसा नहीं दूंगी अगर मैंने उस पार्टनर को अथॉरिटी नहीं दे रखी थी, और थर्ड पर्सन को जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसे भी पता है कि इसके पास अथॉरिटी नहीं है, या वो ये मानता है कि ये उस एलएलपी का पार्टनर नहीं है, तो मैं लायबल नहीं रहूंगी, वरना मैं लायबल रहूंगी क्या? यस, वरना मैं लायबल रहूंगी। ठीक है। <clears throat> अगर कोई पार्टनर गलत काम करता है या कोई काम करना भूल जाता है बिजनेस में या अपनी अथॉरिटी के अंदर, तो, तो क्या होगा? तो लॉ कहता है the LLP is liable if a partner, तो एलएलपी लायबल रहेगी अगर पार्टनर कोई गलत काम करता है, ओमिशन भूल जाता है कुछ करना बिजनेस में, तो लायबल होगी, तो लायबल होगी। ठीक है। और लायबिलिटीज जो होगी वो एलएलपी की कहां से मेट होंगी? वो लायबिलिटीज जो होंगी एलएलपी की प्रॉपर्टी से मिली जाएंगी, पार्टनर्स की प्रॉपर्टी को हाथ नहीं लगाया जाएगा, पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी को हाथ नहीं लगाया जाएगा। ठीक है। Therefore a partner is not personally, partner कभी भी पर्सनली लायबल नहीं होगा, चाहे डायरेक्टली बोलो चाहे इनडायरेक्टली बोलो, for the liabilities of the LLP. LLP की लायबिलिटीज के लिए कभी भी पार्टनर पर्सनली लायबल नहीं होने वाला है। सिर्फ और सिर्फ कौन लायबल होने वाली है? सिर्फ और सिर्फ कौन लायबल होने वाली है? एलएलपी लायबल होने वाली है। ठीक है, ओके। फिर आता है बेटा होल्डिंग आउट का कॉन्सेप्ट, ये तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे। होल्डिंग आउट में मतलब मैं पार्टनर नहीं होता, बट अगर मैं दिखाता हूं, या तो मैं कुछ बोल के बताता हूं कि मैं पार्टनर हूं, मैं हूं नहीं बट मैं बोल रहा हूं मैं पार्टनर हूं, या मैं लिख के दे रहा हूं मैं पार्टनर हूं, या मैं कंडक्ट से बता रहा हूं मैं पार्टनर हूं, या कोई और मुझे बता रहा है उस एलएलपी का पार्टनर और मैं उसे अलाउ भी कर रहा हूं कि हाँ हाँ मैं पार्टनर हूं। यानी पार्टनर बाय होल्डिंग आउट मतलब not really a partner, not really a partner but showing myself as a partner of the LLP. तो लॉ कहता है आप लायबल रहेंगे, आप लायबल रहेंगे अगर उस पर्सन ने एलएलपी को उधार दिया है आपका नाम समझ के, आपके नाम की वजह से अगर उधार दिया है तो आप लायबल रहेंगे। और साथ ही साथ लेकिन सबसे पहला वो पैसा किससे रिकवर करा जाएगा? एलएलपी से ही रिकवर करने की कोशिश की जाएगी। सबसे पहले वो पैसा एलएलपी से ही रिकवर करने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, हमने अभी पढ़ा कि पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है और एलएलपी की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड होती है और एलएलपी की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। बट ऐसा केस जहां पे पार्टनर्स की भी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाएगी, वो कौन सा केस है? That is the case of fraud. In case of fraud, अगर फ्रॉड होता है, in the event of an act carried out by LLP या एनी ऑफ इट्स पार्टनर, किसी को फ्रॉड, क्रेडिटर्स को फ्रॉड करने के लिए या किसी और पर्सन के साथ अगर आपने फ्रॉड करने के लिए करा, तो लॉ बोलता है एलएलपी और उसके पार्टनर्स की जिन्होंने फ्रॉड करा था उसको क्या हो जाएगा, उसकी भैया लायबिलिटी क्या हो जाएगी, अनलिमिटेड हो जाएगी फॉर ऑल और any of the debts और अदर लायबिलिटीज ऑफ द एलएलपी। यानी सिर्फ एक ऐसा केस है फ्रॉड का ही, सिर्फ एक फ्रॉड का ही ऐसा केस है जहां पे क्या हो सकती है, लायबिलिटी अनलिमिटेड हो सकती है। लेकिन अगर वो एक्ट एलएलपी की नॉलेज के बिना किया गया, ठीक है, अगर वो एक्ट एलएलपी की नॉलेज के बिना करा गया तो वो तो आप एलएलपी को नहीं पकड़ोगे। अगर such act is carried out by the partner, तो नॉर्मली एलएलपी लायबल रहेगी क्या? हाँ रहेगी, because partner is an agent of LLP. But अगर ये आपने प्रूव कर दिया एलएलपी ने कि भैया वो हमारी नॉलेज के बिना पार्टनर ने किया है, बिना अथॉरिटी के किया है, तो फिर हो सकता है एलएलपी लायबल ना हो और उस पार्टनर को खुद की जेब से जिसने फ्रॉड किया था उसको अपनी जेब से ही देना पड़ जाए, देना पड़ जाए। पनिशमेंट वगैरह भी मिलेगी, यस और नो? कितनी पनिशमेंट मिलेगी भैया? जेल जा सकते हो पांच साल के लिए, पांच साल के लिए जेल, और साथ ही साथ फाइन जो कम से कम पचास हजार का और मैक्सिमम कितना, पांच लाख रुपए का। कम से कम पचास हजार का फाइन और मैक्सिमम पांच लाख का फाइन। साथ ही साथ यानी फ्रॉड के केस में अनलिमिटेड लायबिलिटी भी मिलेगी, जो फ्रॉड करोगे पांच साल के लिए जेल भी जा सकते हो, पचास हजार से पांच लाख के बीच की पेनल्टी भी भरनी पड़ेगी, ठीक है। सो वेयर अ एलएलपी और एनी पार्टनर और डेजिग्नेटेड पार्टनर और एम्प्लॉय, यानी किस किस की बात कर रहे हैं, एलएलपी, पार्टनर, डेजिग्नेटेड पार्टनर या employee, has conducted the affairs of the LLP, उन्होंने फ्रॉड किया है, इन चारों में से मिलके किसी ने भी फ्रॉड किया है, देन क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स तो चलेंगी ही चलेंगी, उसकी बात नहीं कर रहे, जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग चलेंगी वो तो अलग चलेंगी, है ना, जो अदर लॉ में होने वाली है। एलएलपी और वो पार्टनर या वो डेजिग्नेटेड पार्टनर या वो एम्प्लॉय लायबल होंगे कंपनसेशन देने के लिए उन्होंने जिसके साथ फ्रॉड किया है। यानी फ्रॉड करोगे तो डैमेजेस भी दोगे, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी होगी, पांच साल के लिए जेल भी जाओगे, फाइन भी भरोगे, क्या क्या होगा, इसलिए कभी फ्रॉड मत करना मेरे बच्चा। यही तो बहुत तगड़ी बात है कंप्लायंसेस की यहाँ पे, है ना। हाउएवर वो एलएलपी, ये तो आप जानते ही कि वो एलएलपी लायबल नहीं होगी अगर ये प्रूव कर दिया, ये प्रूव कर दिया कि उस पार्टनर, डेजिग्नेटेड पार्टनर ने जो फ्रॉड किया था वो एलएलपी की नॉलेज के बिना करा था, यानी एक एम्प्लॉय ने फ्रॉड कर दिया चुपके से, हमने एक एम्प्लॉय को रखा था, ठीक है, हमने एक एम्प्लॉय को रखा अपनी एलएलपी में और उसने क्या किया, एक होटल से जाके एक करोड़ रुपए ले लिए हमारे नाम पे और घर चला गया, भाग गया। तो अब हमें उसने बताया था कि फ्रॉड कर रहा है, अब वो कर गया, हमने प्रूव कर दिया कि हमारी नॉलेज के बिना एम्प्लॉय लेके गया, तो कह रहा है फिर वो एम्प्लॉय वो होगा, हम नहीं, एम्प्लॉय लायबल रहेगा, हम नहीं लायबल रहेंगे, एम्प्लॉय लायबल रहेगा, हम नहीं लायबल रहेंगे। ओके, क्लियर है क्या? यस यस क्लियर है। चलो न्यू कॉन्सेप्ट, इंपॉर्टेंट नहीं लिखा हुआ क्योंकि एग्जाम में अभी तक नहीं आया, बट विसल ब्लोइंग सिर्फ समझ लो क्या है, आ तो सकता ही है, इतना नया कंसेप्ट है, इतना प्यारा कंसेप्ट है। सिंपल सी बात बताऊं, अगर आप अंदर की बातें बाहर वाले को बता देते हो तो उसे विसल ब्लोइंग कहा जाता है। अगर आप अंदर की बातें बाहर, यानी एलएलपी का कोई अंदर का बंदा अगर अथॉरिटीज की हेल्प कर देता है इन्वेस्टिगेशन में, तो हम उसको बोलते हैं इसने विसल ब्लो कर दी, इसने अंदर की बातें बाहर बता दी, इसने अंदर की बातें बाहर बता दी, क्योंकि अंदर की बात तो सिर्फ अंदर वालों को पता होती है, बाहर वालों को कैसे पता चलेगी। तो अगर कोई अंदर का बंदा बाहर बता देता है, यानी अथॉरिटीज को बाहर, मतलब अथॉरिटीज को इन्वेस्टिगेशन हुई हमारी एलएलपी में, वो बातें सिर्फ हमें पता थी जो हमने गलत काम कर रखे थे, लेकिन उस एम्प्लॉय ने वो बात अथॉरिटीज को बता दी, तो लॉ कहता है वो बन गया है विसल ब्लोअर। और क्योंकि उसने हेल्प कर दी तो लॉ कहता है इसको अब हम कुछ नहीं होने देंगे। तो देखना कितनी प्यारी बात बोलता है, कोर्ट या ट्रिब्यूनल चाहे तो मैं चाहे तो घटा सकता है या पूरी की पूरी माफ कर सकता है पेनल्टी, किसके अगेंस्ट, पार्टनर के अगेंस्ट या किसी एम्प्लॉय के अगेंस्ट, अगर ये सेटिस्फाई हो गया कि उस पार्टनर और एम्प्लॉय ने हेल्प करी है, किस चीज की हेल्प करी है, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन दी है जो इन्वेस्टिगेशन में बड़ी काम की थी, या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन दी है जिससे कि दूसरे पार्टनर या एम्प्लॉय का क्या हो गया, बंटाधार हो गया, यानी उनको कन्विक्टेड प्रूव कर दिया गया, उनको कन्विक्टेड दोषी प्रूव कर दिया गया, ऐसी इंफॉर्मेशन दी तो उसकी सजा माफ या वेव करी जा सकती है, पेनल्टी माफ करी जा सकती है। नो पार्टनर और एम्प्लॉय ऑफ एनी एलएलपी, अच्छा जो आपके भेद खोल रहा है वो पार्टनर और एम्प्लॉय को आप ना ही भगा सकते हैं, ना ही डिमोट कर सकते हैं, यानी उसका प्रमोशन नहीं बल्कि डिमोशन, उसे सस्पेंड भी नहीं कर सकते हैं, उसे डरा भी नहीं सकते हैं, उसे हैरेस भी नहीं कर सकते हैं, या किसी तरह से उसका डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, या उसकी एम्प्लॉयमेंट का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं, बिकॉज सिर्फ इस रीजन पे कि उसने आपकी बातें पूरी दुनिया को बता दी, पूरी दुनिया मतलब अथॉरिटीज को बता दी कि क्यों, इस बेस पे कि उसने आपकी इंफॉर्मेशन अथॉरिटीज को बता दी, आप इस बेसिस पे ना ही उसे निकाल सकते हैं, ना ही उसे डिमोट कर सकते हैं, ना ही उसे हैरेस कर सकते हैं।
यानी उसको पावर दी गई है, तभी तो, नहीं तो बंदा क्यों बताएगा? बंदा कहेगा अगर मैं अपने पार्टनर्स का राज खोल दूंगा ये लोग तो मुझे अगले दिन लात मार के निकाल देंगे। तो इसीलिए ये प्रोविजन रखा गया कि नहीं निकाला जाएगा, आपको कोई नहीं निकाल सकता। क्यों नहीं निकाल सकता? बिकॉज विसल ब्लोअर का अगर है तो फिर वो केस कर देगा उनके ऊपर और फिर पैसा ले लेगा पूरी सैलरी का जीवन भर का। हाँ या ना? यस। चलो ये टॉपिक्स हो गए। अब आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे, जो ये बोलते हैं एलएलपी को क्या-क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स रखने होते हैं, एनुअल रिटर्न फाइल करना होता है कि नहीं, क्या-क्या चीजें डॉक्यूमेंटेशन में रखनी होती है, उसकी बात करेंगे अब, ठीक है। Proper books of account LLP को मेंटेन करने पड़ेंगे प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट जो भी रूल्स में प्रिस्क्राइब करे गए हैं। रिलेटिंग टू इट्स अफेयर हर साल के लिए ऑफ इट्स एग्जिस्टेंस, जब तक वो एग्जिस्ट करेगी, वो चाहे तो कैश बेसिस पे रखे चाहे तो एक्रूअल बेसिस पे रखे, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बुक्स ऑफ अकाउंट रखना उसको जरूरी है। According to double entry system of accounting, according to double entry system accounting, यानी उसको बुक्स रखनी है, हर साल की रखनी है, चाहे कैश पे रखो चाहे एक्रूअल पे रखो, लेकिन double entry, single entry system नहीं फॉलो कर सकते, डबल एंट्री करना है। और कहां पे वो जो बुक्स बना रहा है वो कहां पे रखी होंगी, हमेशा उसके रजिस्टर्ड ऑफिस पे पड़ी रहनी चाहिए। कितने पीरियड तक? जितने पीरियड तक हम रूल्स में प्रिस्क्राइब करेंगे, जितने पीरियड तक हम रूल्स में प्रिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है statement of accounts and solvency. ये क्या है? हर एलएलपी को फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के छह महीने के अंदर, फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के छह महीने, फाइनेंशियल ईयर अब आप जानते हैं एक अप्रैल से इकतीस मार्च का होता है और न्यू एलएलपी के लिए कुछ और होता है। From the end of each financial year बनाएगी, क्या बनाएगी भैया? एक स्टेटमेंट बनाएगी, किस चीज का? अकाउंट्स का और सॉल्वेंसी का। सॉल्वेंसी का मतलब ये प्रूव होता है कि वो इंसॉल्वेंट नहीं है, तो एसेट्स लायबिलिटीज का एक सॉल्वेंट बनाना पड़ता है। For the said financial year as at the last day, as at the last of the said financial year, उस फॉर्म में जो हमने रूल्स में बताया हुआ है। और ये स्टेटमेंट कौन साइन करेगा? ये स्टेटमेंट डेजिग्नेटेड पार्टनर साइन करेंगे। अब यहां पे आपने बना लिया, ये क्या किया? बना लिया। बनाने के बाद सिर्फ बनाना ही मत, बनाने के बाद हर एलएलपी को उसे फाइल करना पड़ेगा। बना तो लिया लेकिन इस स्टेटमेंट को आपको फाइल करना पड़ेगा विद इन द प्रिस्क्राइब टाइम जो रूल्स में लिखा हुआ है। The statement of account and solvency, correct, with the registrar of company, form के साथ और फीस के साथ आपको ये जमा कराना पड़ेगा, ठीक है। तो बनाना भी पड़ेगा, बनाना भी पड़ेगा, जमा कराना भी पड़ेगा। बन नहीं रहा है क्या? चलो ठीक है, छोड़ो, आओ वापस चलते हैं हम लोग, ठीक है।
अच्छा ऑडिट भी कराना पड़ेगा क्या? यस, कह रहे हैं आपकी एलएलपी के अकाउंट्स जो आपने बनाए हैं उनका ऑडिट भी कराना पड़ेगा, जो भी हमने रूल्स में प्रिस्क्राइब करा है उस हिसाब से। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो नोटिफिकेशन से एग्जेम्प्ट कर सकती है एलएलपी को ऑडिट की रिक्वायरमेंट से, ऑफिशियल गैजेट में निकाल के। ये तो हो गया। यानी क्या समरी बताओ यार सर, समरी बताओ। समरी ये है, बुक्स ऑफ अकाउंट बना लेना, चाहे कैश पे बनाना चाहे डबल एंट्री पे, बट, अ, कैश पे चाहे एक्रूअल पे, बट डबल एंट्री सिस्टम में, ठीक है। Statement of account and solvency बना लेना, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट बुक्स है वो ऑडिट करा लेना, और statement of account and solvency को क्या कर देना, फाइल कर देना आरओसी के साथ। अगर अब ये सब नहीं करा तो पेनल्टी आ गई। यही तो ब्यूटी है एक्ट की, नहीं करोगे तो थप्पड़ खाओगे। ऐसा होता नहीं था बेटा, होमवर्क कराना, हमने बोला होमवर्क कराना, नहीं करा कर अगले दिन तो क्या होगा, दे थप्पड़ दे थप्पड़। वैसा ही है यहां पे, थप्पड़ से कुछ होता नहीं ना, यहां तो लगता है पैसा। जब जेब से, जब बिजनेसमैन की जेब से पैसा जाता है ना, तब उसे फील होता है कि हाँ मैंने कुछ सच में गलत किया है। थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, पेनल्टी से लगता है। थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, पेनल्टी से लगता है। चलो चलें क्या? हाँ सर चलिए। पेनल्टी क्या बोलती है? ग्रीन में है, ग्रीन में है मतलब क्या? अमेंडमेंट। ग्रीन में है मतलब क्या? अमेंडमेंट। कोई भी एलएलपी जो फेल हो जाती है सब सेक्शन 3 को फॉलो करने में, सच Limited Liability Partnership और उसके designated partner shall be liable to a penalty of 100 rupees for each day. कितनी बोली? सौ, हंड्रेड, सौ कह रहा हूं, हंड्रेड रुपीज, सौ रुपए पर दिन का, during which such failure continues, यानी वो जितने दिन तक statement of accounts and solvency file नहीं करेगा, यानी स्टेट फाइलिंग की, ये फाइलिंग अगर आपने नहीं करी, अगर आपने फाइलिंग नहीं करी तो आपको 100 रुपए पर दिन का लगेगा जब तक आप उसे फाइल नहीं करोगे, जिसका मैक्सिमम कितना हो सकता है? 1 लाख, जिसका मैक्सिमम कितना हो सकता है? 1 लाख रुपए हो सकता है। और ये किसको लगेगी? एलएलपी के लिए मैक्सिमम है 1 लाख और 50,000 रुपए फॉर एवरी डेजिग्नेटेड पार्टनर। यानी ये तो एलएलपी का है, और डीपी का कितना है? डीपी का है 100 रुपए पर डे, मैक्सिमम 50,000, है ना। सबसे पैसा लेंगे तभी तो बिजनेस चलेगा आरओसी का, यस और नो। और अगर किसी एलएलपी ने या तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स नहीं बनाए सबसेक्शन 1, या statement of accounts and solvency नहीं बनाया सबसेक्शन 2, या ऑडिट नहीं कराया दैट इज सबसेक्शन 4, अकाउंट्स नहीं बनाए, statement of accounts and solvency नहीं बनाया, बुक्स का ऑडिट नहीं कराया, तो उसके साथ क्या होगा? Such partnership shall be, such LLP shall be punishable with fine which shall not be less than 25,000 rupees, यानी मिनिमम कितना? Minimum 20,000 rupees, but may extend to 5 lakh rupees. LLP को लगेगा मिनिमम 20,000 रुपीज और मैक्सिमम कितना था मेरे बच्चा?
कहां गया, पांच लाख रुपए। ठीक है, ओके, आगे चलें। हाँ, ये हो सकता है आपकी बुक में पुरानी पेनल्टीज लिखी हो, हमने नहीं दी रखी है ना, जिनके पास स्टडी मटेरियल है अपडेटेड नहीं रहेगा तो उनके लिए दिक्कत है। और डेजिग्नेटेड पार्टनर को क्या लगेगा, डेजिग्नेटेड पार्टनर को लगेगा मिनिमम दस हजार और मैक्सिमम एक लाख। तो यहां पे डेजिग्नेटेड पार्टनर की लिख देता हूं, वहां एलएलपी की लिखी थी, मिनिमम दस हजार मैक्सिमम एक लाख। क्लियर है क्या? यस सर, क्लियर हो गया है, क्लियर हो गई। सेम आ गई क्या? हाँ सेम आ गई है। ठीक है, आ, ठीक है, तो इसको कट कर देंगे क्योंकि रिपीटेड स्लाइड है तो मैंने इसलिए इसको कट कर दिया। चलो अच्छा, कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करेगी एलएलपी, कौन से ऑडिट कराते हुए कौन से ऑडिट स्टैंडर्ड फॉलो करेगी, ये सब आप सी इंटर में पढ़ेंगे। अकाउंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स वगैरह जो डिटेल में, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स भी वहीं पढ़ने वाले हैं। लेकिन कौन से फॉलो करेगी, तो लॉ कहता है सेंट्रल गवर्नमेंट जो नफरा से पूछ के, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी है, उनसे पूछ के, उनसे कंसल्ट करके जो भी प्रिस्क्राइब करेगी, यानी जौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड प्रिस्क्राइब करेगी वो लगेंगे और जौन से ऑडिटिंग स्टैंडर्ड प्रिस्क्राइब करेगी वो लगने वाले हैं। ठीक है, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड रिकमेंड कौन करता है? Normally institute of chartered accountants of India ही करता है। ठीक है, जो किससे बना है? Under section three of chartered accountants act 1949 से बनाया गया है। क्लियर है क्या? तो कौन से फाइल करेगी? सिंपल है, वो फाइल करेगी जो प्रिस्क्राइब करे हुए। किसने प्रिस्क्राइब करे? सेंट्रल गवर्नमेंट ने। किससे कंसल्ट करके? नफरा से। दैट इज नफरत नहीं मेरे बच्चा, नफरा, national financial reporting authority. Okay, next question है, explain the provision relating to annual return. ठीक है, अभी हमने statement of account and solvency पढ़ा था, वो अलग कॉन्सेप्ट था, एनुअल रिटर्न का अलग कॉन्सेप्ट है। ये बोलता है हर एलएलपी को एनुअल रिटर्न फाइल करना होता है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास, कितने दिन में? साठ दिन के अंदर, जब उसकी क्लोज हो जाए financial year in such form and manner, और उस फीस के साथ जो हमने प्रिस्क्राइब करा हुआ है। इसकी डेट बस याद रख लेना, बहुत बच्चे गलती करते हैं। साठ दिन इकतीस मार्च के बाद कहां खत्म होते हैं? साठ दिन तीस मई को खत्म होते हैं, ना कि इकतीस मई को। यानी जो ड्यू डेट है वो ड्यू डेट क्या है इसकी? थर्टीएथ मई रहेगी, थर्टीएथ मई टू जीरो एक्स एक्स, जो भी ईयर है उसकी ड्यू डेट क्या है? थर्टीएथ मई है, सिक्सटी डेज, ना कि थर्टी फर्स्ट। कहीं बच्चे इसको थर्टी फर्स्ट लिखते हैं, तो वो क्लियर रखना अपना कि लास्ट डेट क्या है, तीस दिन है, उसके बाद से पेनल्टी लगने लग जाएगी कि if any LLP partnership fails to file his annual return, ठीक है, before the expiry of period, तो वही हुआ जिस बात का हमें डर था, एलएलपी और उसके डेजिग्नेटेड पार्टनर को पेल दिया गया कितना, shall be liable to a penalty of, यानी एलएलपी और उसका डेजिग्नेटेड पार्टनर को पेनल्टी लगाई, कितनी? वही है सौ रुपए पर डे लगाएंगे जितने दिन तक आप फाइल नहीं करोगे। अगर दस दिन लेट करोगे हजार रुपए, ठीक है, जब तक कंटिन्यू करेगा, बट मैक्सिमम कितना होगा? हाँ, इसकी एलएलपी की अलग लिखनी पड़ेगी और डीपी की अलग लिखनी पड़ेगी, यही तो होता है। डी एलएलपी से ज्यादा पैसे, पहले डीपी की लिख दूं क्या? डीपी से भी लिए जाएंगे सौ रुपए पर डे, ठीक है, बट मैक्सिमम कितना लेंगे डीपी से? कह रहे हैं पचास हजार रुपए हर डीपी से लेंगे भाई साहब, इसलिए डीपी कम से कम अपॉइंट करा करो, नहीं तो सबकी जेब से पैसा ले लेंगे ये लोग। एलएलपी से कितना लेंगे? है तो रुपीज हंड्रेड पर डे, बट इससे मैक्सिमम कितना लेंगे? एक लाख रुपए, ठीक है। चलो मैं समरी यहीं पे लिखते जा रहा हूं ताकि जब आप लास्ट डे देखोगे ना तो यहीं से आपको दिख जाएगी कि हाँ अगर ये नहीं करा तो डीपी को इतना और एलएलपी को इतना, वर्ड्स में पढ़ने में टाइम लगता है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि क्या फर्म कन्वर्ट करा जा सकता है एलएलपी में? क्या प्राइवेट कंपनी कन्वर्ट करी जा सकती है एलएलपी में? क्या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी कन्वर्ट करी जा सकती है? ये तो हम पहले ही जान चुके हैं, यस करी जा सकती है। फर्म सेकंड शेड्यूल फॉलो करके, private company third schedule follow करके और फोर्थ शेड्यूल फॉलो करके क्या बना सकते हैं? अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी करी जा सकती है। और लिस्टेड पब्लिक कंपनी को कन्वर्ट करना है तो उसे लिस्ट, अ, अनलिस्ट कराओ और अनलिस्ट कराने के बाद फोर्थ शेड्यूल फॉलो कर लेना, हो जाएगा आपका काम, हो जाएगा आपका काम। तो देखिए जब आप, जब आप उस शेड्यूल को फॉलो कर लेते हो तो रजिस्ट्रार अगर सेटिस्फाई हो गया कि अगर आप फर्म कन्वर्ट करा रहे हो या प्राइवेट कंपनी करा रहे हो या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी कन्वर्ट करा रहे हो, जो भी केस है, एज द केस में भी, कि आपने अपने रेलेवेंट शेड्यूल को फॉलो कर लिया है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, आपके डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर करके एक नई सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन या आप सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन बोल लो, है ना, आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन दे देगा और आपकी क्या बन जाएगी, एलएलपी बन जाएगी। The LLP shall within 15 days, और जिस दिन आपकी नई एलएलपी बन जाएगी तो ये फर्म प्राइवेट कंपनी तो अब किसी काम की नहीं रही क्योंकि वो कन्वर्ट हो गई है। तो इस नई एलएलपी को 15 दिन के अंदर अगर आपने फर्म कन्वर्ट कराई थी तो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म को बताओगे, अगर आपने प्राइवेट कंपनी या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी कन्वर्ट कराई थी तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को बताओगे कि भैया अब हम, अब हम, अब हम, अब हम llp act में रजिस्टर हो गए हैं, यहां से हमारा नाम हटा दिया जाए, यहां से हमारा नाम हटा दिया जाए, अब हम यहां से और ज्यादा आपका और हमारा कोई रिश्ता रहा नहीं है। और जिस दिन ये कन्वर्ट हो जाती है तो जो फर्म के पार्टनर थे वो किसके पार्टनर बन जाएंगे, एलएलपी के। अगर आपने प्राइवेट कंपनी या अनलिस्टेड कंपनी कराई है तो जो कंपनी के शेयर होल्डर थे वो क्या बन जाएंगे, वो एलएलपी के पार्टनर बन जाएंगे। जिस दिन से क्या होगा, एलएलपी कन्वर्ट होगी, ठीक है। और जितने की भी सारे के सारे एसेट्स, सारी की सारी लाइबिलिटीज पुराने फर्म की थी, सारी की सारी प्रॉपर्टीज, चाहे वो टेंजिबल हो चाहे इनटेंजिबल हो, मूवेबल हो, जितनी लाइबिलिटीज थी वो सारी की सारी, सारी की सारी ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाएँगी एलएलपी को, वो सारी की सारी। यानी देखो सिंपल है, इसको समरी में बना देता हूं। फर्म है, प्राइवेट कंपनी है, समरी बना रहा हूं, ठीक है, पूरे सेक्शन की। Firm, private company, public, but कौन सी मेरे बच्चा, अनलिस्टेड, ठीक है। ये क्या करोगे, कौन सा शेड्यूल फॉलो करोगे, सेकंड शेड्यूल। ये कौन सा शेड्यूल फॉलो करोगे, थर्ड शेड्यूल। और ये कौन सा शेड्यूल फॉलो करोगे अगर ये कन्वर्ट कराना चाहते हो, ठीक है। और क्या बन जाएगी, एलएलपी बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एलएलपी बन जाएगी। क्या बन जाएगी, एलएलपी बन जाएगी। और ये क्या हो जाएँगी, ये खत्म हो जाएँगी। ये क्या हो जाएँगी, ये खत्म हो जाएँगी, क्योंकि अब आपकी चीजें, इनके जितने भी एसेट्स होंगे, जितने भी लाइबिलिटीज होंगे, वो किसके हो जाएँगे, एलएलपी के हो जाएँगे। सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज, सारे एसेट्स एंड लाइबिलिटीज जो फर्म के थे वो किसके हो जाएँगे, एलएलपी के हो जाएँगे। सारे एसेट्स और लाइबिलिटीज जो प्राइवेट कंपनी के थे वो इसके हो जाएँगे। सारे एसेट्स और लाइबिलिटीज इसके हो जाएँगे, ठीक है। इसके जो पार्टनर थे, फर्म के जो पार्टनर थे, वो किसके पार्टनर बन जाएँगे, वो अब एलएलपी के पार्टनर बन जाएँगे, ठीक है। जो प्राइवेट कंपनी और इसके शेयर होल्डर थे वो किसके बन जाएँगे, वो इन एलएलपी के क्या बन जाएँगे, शेयर होल्डर नहीं बनेंगे मेरे बच्चा, पार्टनर बन जाएँगे। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। बस यही बात लिखी हुई है। मेन इंपॉर्टेंट ये है कि सारे के सारे एसेट लाइबिलिटीज जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं, सारे के सारे एसेट लाइबिलिटीज कन्वर्ट हो जा, कन्वर्ट नहीं मतलब ट्रांसफर हो जाते हैं। Now next question is, next question is, next question is कि वाइंडिंग अप, अगर आप एलएलपी को बंद करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं? तो लॉ बोलता है आप खुद से भी कर सकते हैं और ट्राइब्यूनल से भी करवा सकते हैं। आप खुद से भी कर सकते हैं, ट्राइब्यूनल से भी करवा सकते हैं। फिर यही वाले पॉइंट मैंने क्या करे हैं, आगे शीट में लिखे हुए हैं अलग क्वेश्चन बना के, ये पेपर में आया हुआ भी है। Explain the circumstances in which LLP may be wound up by the tribunal. Tribunal ऐसे कौन-कौन से रीजंस है, ऐसे कौन-कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जहाँ पे ट्राइब्यूनल आपकी एलएलपी का बंटाधार कर सकती है, यानी वाउंड अप करा सकती है। तो देखना, पहला है if, if the LLP decide कि एलएलपी ट्राइब्यूनल से बंद होगी तो बंद कर देना, एलएलपी बंद कर, ट्राइब्यूनल बंद कर देगी, ठीक है।
हाँ, अगर छह महीने से ज्यादा पार्टनर्स का नंबर दो से कम रहा तो, तो भी आपकी बंद कर सकती है। So this is the first reason, this is the second reason, ये साथ में आ गई, ये थर्ड रीजन है। If the LLP is unable to pay its debt, यानी इंसॉल्वेंट हो जाती है, अनेबल डेट अपना पे नहीं कर पा रही है तो ठीक है। चौथा, अगर एलएलपी ने interest of the sovereignty and integrity, country की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी के अगेंस्ट एक्ट करा है या उनकी सिक्योरिटी के अगेंस्ट एक्ट करा है तो भी इसको बंद करा जा सकता है। या अगर उसने क्या करा, इफ द ये आपको याद करके जाना पड़ेगा, if the LLP has made a default in filing with the registrar the statement of account and solvency, यानी आपको याद है ना आपको statement of account and solvency file करना था, अगर आपने वो फाइल नहीं करा या आपने एनुअल रिटर्न फाइल नहीं करा, कब, पाँच लगातार फाइनेंशियल ईयर्स तक, अगर आपने पाँच लगातार फाइनेंशियल ईयर्स तक या तो account and solvency annual return file नहीं करा तो ट्राइब्यूनल क्या करेगा, ये सिक्स्थ रीजन है, ट्राइब्यूनल क्या करेगा, बंद कर देगा। और if the tribunal is of the opinion की जस्ट एंड इक्विटेबल है, जस्ट एंड इक्विटेबल है, जस्ट एंड इक्विटेबल है तो भी वो कर सकता है, तो भी वो कर सकता है। So these are the six reason जिसकी वजह से आपकी एलएलपी क्या हो सकती है, ट्राइब्यूनल बंद कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अगर पार्टनर, देखना, एलएलपी को कैपिटल देता है और कॉन्ट्रैक्ट करता है अदर देन, कोई और कॉन्ट्रैक्ट करता है अदर देन कैपिटल, जैसे एडवांस देना, ठीक है, जैसे रेंट पे कोई चीज देना, जैसे परचेज ऑफ गुड्स। तो अगर पार्टनर कैपिटल छोड़ के कोई और कॉन्ट्रैक्ट करता है, देखो कैपिटल दे रहा है तो वो तो पार्टनर ही देगा ना एलएलपी को कैपिटल, यस और नो, यस सर। बट अगर कोई और कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है कैपिटल को छोड़ के, यानी हो सकता है उधार दे रहा हो एलएलपी को, हो सकता है कोई चीज रेंट पे दे रहा हो, या एलएलपी इसको रेंट पे दे रही हो कोई चीज, या परचेज कर रहा हो गुड्स और सर्विसेज, तो लॉ कहता है इन सारे कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए इस पार्टनर को ऐसे ट्रीट करना जैसे कि ये थर्ड पार्टी है। बस समझ रहे हो, यानी कैपिटल के रिलेटेड तो ये पार्टनर है, बट जो और सारे पार्टनर्स और सारे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं कैपिटल को छोड़ के, जो पार्टनरशिप से लेना देना जिसका नहीं है, उसके लिए इसे एक थर्ड पार्टी ट्रीट करके ही करना। ऐसा मत करना कि इसे सस्ते में सामान दे रहे हो, जस्ट बिकॉज ये पार्टनर है इसे सस्ते में मत देना, जो नॉर्मली थर्ड पार्टी को दिया जाता है जिस रेट पे वैसे ही करना। सो अ पार्टनर में lend money to transact other business with the LLP and has the same right and obligations होंगी जो एक थर्ड पार्टी को होती जब वो पार्टनर नहीं होता। यानी इसके पास वो सारे राइट्स होंगे, जब आप इसे थर्ड पार्टी ट्रीट कर रहे हैं तो वो भी आपको ऐसा थर्ड पार्टी ही ट्रीट करेगा in respect of these contract, in respect of these contracts.
और ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। क्या कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन भी एलएलपी को लगेंगे? तो सेक्शन 67 बोलता है हाँ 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 हाँ, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देके बता सकती है कि कोई भी कंपनीज एक्ट का प्रोविजन जो वो बताएंगे गैजेट में वो लग जाएगा, वो लग जाएगा एलएलपी को, टू एनी एलएलपी और shall apply to any LLP with such exception modification. वो कुछ भी करके बता सकते हैं बट लग सकता है। और कॉपी इस नोटिफिकेशन, लेकिन जो वो चेंज करना चाहते हैं वो क्योंकि लॉ चेंज हो रहा है इसीलिए ये नोटिफिकेशन पहले कहां रखा जाएगा, इसका ड्राफ्ट सबसे पहले दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट के सामने रखा जाएगा, because this is change in law, तो that should be presented before each house of parliament, ठीक है, for a total period of 30 दिन, ठीक है, 30 दिन के लिए ये ड्राफ्ट रखा जाएगा, 30 दिन के लिए ड्राफ्ट रखा जाएगा। क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, क्लियर हो गया। नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों स्पेशल कोर्ट्स का। कुछ सेक्शन है llp act में जो नए एडेड हुए हैं, है ना, वो पढ़ने जा रहे हैं। तो स्पेशल कोर्ट क्या होता है, करेक्ट, क्यों ये सेक्शंस डाले गए हैं, इसको समझेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये 2008 में एक्ट आया था और इसमें पार्टनरशिप और कंपनी दोनों के एडवांटेजेस थे, करेक्ट। तो उसकी वजह से आज जो है इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है पब्लिक के अमंग्स, और जो लोग हैं वो एलएलपी ज्यादा खोल रहे हैं जितनी पहले खोला करते थे जब ये नया नया एक्ट आया था, because नई चीज थी तो लोग थोड़ा डरते थे। लेकिन अब जो है इसकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ गई है, और पॉपुलैरिटी बढ़ गई है, एलएलपीज बहुत खुल रही हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ऑफेंसेस यानी जो लॉ में लिखा हुआ है वो तोड़ा भी ज्यादा जाएगा जैसे जैसे एलएलपीज बढ़ती जाएंगी। तो उसके लिए ये नया सेक्शन लाए गए स्पेशल कोर्ट करके कि अगर कोई भी ऑफेंस जो llp act में होता है, जैसे हमने बहुत सारे पढ़े कि अगर आपने ये फाइल नहीं करा तो जेल चले जाओगे, फ्रॉड किया तो जेल चले जाओगे, नहीं तो पनिशमेंट मिल जाएगी, वो सब चीजों के लिए, उन ऑफेंसेस के लिए कोई सुनने वाला होना चाहिए ना कि जज की तरह की कोई सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसके लिए सेक्शन लाया गया। ये सेक्शन क्या बोलता है, कहता है सेंट्रल गवर्नमेंट, किसके पास पावर है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, अगर वो चाहेगी तो वो स्टेब्लिश कर सकती है यानी बना सकती है या किसी को डेजिग्नेट कर सकती है। क्या डेजिग्नेट कर सकती है? As a special court, as a special court. और स्पेशल कोर्ट जो होते हैं वो एरिया वाइज रखे जाते हैं, यानी इस एरिया का ये स्पेशल कोर्ट, इस एरिया का ये स्पेशल कोर्ट, तो एरिया वाइज उसे रखा जाता है। तो किसी भी एरिया के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो स्पेशल कोर्ट बना सकती है। Okay sir, special court but क्यों बनाए गए? तो लॉ कहता है भैया स्पेशल कोर्ट बनाए जाएंगे स्पीडी ट्रायल्स। स्पीडी ट्रायल्स मतलब जल्दी जल्दी सुनवाई के लिए जो भी ऑफेंसेस इस एक्ट के अंदर किए जाएंगे ना, इस एक्ट, दिस एक्ट का मतलब है llp act 2008 के अंदर जो भी गुनाह ऑफेंसेस किए जाएंगे, लॉ तोड़ा जाएगा, उसकी जल्दी सुनवाई के लिए स्पेशल कोर्ट बनाए जाएंगे। और कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, या तो स्टेब्लिश करके या डेजिग्नेट करके। Okay sir, next is स्पेशल कोर्ट का कॉम्पोजिशन क्या होने वाला है, यानी कोर्ट में कितने जज होंगे, कौन जज होगा, कौन सुनेगा केसेस, उसकी बात कर रहे हैं। कह रहे हैं अगर जो सुनवाई है वो ऐसे ऑफेंस की है जिसकी पनिशमेंट एक्ट में जेल है, जिसकी पनिशमेंट एक्ट में जेल है, इंप्रिजनमेंट है, कितनी? तीन या तीन साल से ज्यादा की। अगर तीन या तीन साल से ज्यादा की मेरे बच्चा ऑफेंस में ऑफेंस पनिशेबल है, अगर आपने वो वाला लॉ तोड़ा है, क्योंकि सबकी सारे ऑफेंसेस ऐसे नहीं है कि जेल ही भेज देंगे, या सारे ऑफेंसेस ऐसे नहीं है कि तीन साल या तीन साल से ज्यादा की जेल भेजेंगे, तो वो कह रहे हैं हम पहले बता रहे हैं ऐसे ऑफेंसेस के बारे में जो तीन साल की जेल या उससे ज्यादा की पनिशमेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं, वहां पर सिंगल जज, सिंगल जज होगा। वहां पे कितना, कौन सा जज होगा? एक सिंगल जज बैठेगा उस ऑफेंस को सुनने के लिए एज सेशन जज, ठीक है, जो ऑलरेडी होल्ड करता होगा ऑफिस एज अ सेशन जज और आ एडिशनल सेशन जज। यानी वो बोल रहे हैं एक सिंगल जज होगा, या तो वो सेशन जज वाला होगा या एडिशनल सेशन जज वाला होगा, बट कौन से ऑफेंसेस के लिए? जो तीन साल या तीन साल से ज्यादा की इंप्रिजनमेंट प्रिस्क्राइब करते हैं एक्ट में। लेकिन मेरे बच्चा अदर ऑफेंसेस के केसेस में, यानी इस एक्ट में ही जो बाकी के ऑफेंसेस हैं जो इस कैटेगरी में फॉल नहीं करते, यानी जिनमें तीन साल से कम की जेल है या जेल है ही नहीं, उन ऑफेंसेस के लिए कौन जज होगा? उन ऑफेंसेस के लिए जज नहीं कह रहे, हम लेके आएंगे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट, मेट्रोपॉलिटन के मैजिस्ट्रेट को लेके आएंगे या जुडिशियल मैजिस्ट्रेट को लेके आएंगे, बट वो कौन सी क्लास का होगा? वो फर्स्ट क्लास का होना चाहिए। यानी मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट या जुडिशियल मैजिस्ट्रेट मेरे बच्चा फर्स्ट क्लास का होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इन्हें कौन अपॉइंट करता है? इन दोनों को ही कौन अपॉइंट करता है? एंड इन दोनों को ही कौन अपॉइंट करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या नॉलेज भैया, कौन सा जज कितना बढ़िया है, कहां करना चाहिए, तो वो हमेशा बात करेंगे, कॉन्करेंस, यानी उनसे कॉन्करेंस लेंगे। यानी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी जज को या मैजिस्ट्रेट को अपॉइंट किया है तो उसको फाइनल अपॉइंटमेंट से पहले चीफ जस्टिस हाई कोर्ट से कंकरेंस लेना होता है। कंकरेंस को तुम ये मान लो अप्रूवल, अप्रूवल लेगी सेंट्रल गवर्नमेंट एक तरह का कि ये बंदा सही रहेगा ना, इसको ले जा रहे हैं, वो करना बड़ा ही जरूरी रहेगा, ठीक है। लेकिन ये सेक्शन अभी नया ताजा आया है, नया ताजा सेक्शन है। स्पेशल कोर्ट्स बनने में लगेगा वक्त, स्पेशल कोर्ट्स लग-, बनने में लगेगा वक्त, नोटिफिकेशंस आने में लगेगा वक्त। तो तब तक, तब तक क्या करे भैया, तब तक कौन देखेगा? अगर स्पेशल कोर्ट्स बनाने में टाइम है, आज जो ऑफेंसेस हैं उन्हें कौन सुनने वाला है? तो लॉ ने कहा जब तक हम स्पेशल कोर्ट बनाते नहीं या एस्टेब्लिश या डेजिग्नेट नहीं करते, तब तक जो सेक्शन 435, सेक्शन 435 कंपनीज एक्ट 2013, Section 435 of the companies act 2013 में जो स्पेशल कोर्ट, यानी जो कंपनीज एक्ट के कोर्ट बने हुए हैं ना, कंपनीज एक्ट के कोर्ट, स्पेशल कोर्ट, वो सुनेंगे, वो सुनेंगे। क्या ये बात क्लियर हो गई आपको मेरे बच्चा? ठीक है, वो सुनेंगे। ओके, वो सुनेंगे मतलब हम मान लेंगे, हम डीम्ड कर लेंगे कि वही जो कंपनीज एक्ट में ये कोर्ट हैं वही ये वाले कोर्ट हैं जो यहां पे बनने वाले थे। क्लियर है आपको ये बात? लेकिन now the question comes, sir अगर उस एरिया में जिस एरिया का ऑफेंस, जिस एरिया में ऑफेंस हुआ है, मतलब जिस एरिया में, मतलब उस एलएलपी का रजिस्टर्ड ऑफिस था, उस एरिया में ना ही ये वाला स्पेशल कोर्ट बना था, ना ही कंपनीज एक्ट वाला अभी तक स्पेशल कोर्ट है, उस केस में क्या होगा सर? उस केस में क्या होगा? वेरी वेरी गुड क्वेश्चन मेरे बच्चों, क्या क्वेश्चन पूछ लिया तुमने मुझसे रिकॉर्डेड में। तो लॉ कहता है जान जहां पर ना ये वाला कोर्ट है ना कंपनीज एक्ट वाला कोर्ट है, तो वो कौन सुनेगा? तो लॉ कहता है वो सुनेगा court of session, court of session सुनेगा, या कोर्ट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट सुनेंगे, या कोर्ट ऑफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट सुनेंगे, फर्स्ट क्लास के एज द केस में भी जिसकी जुरिस्डिक्शन होगी उस एरिया पे। यानी कैसी हो गई देखो, सीक्वेंस समझो मेरे बच्चा, सीक्वेंस, ठीक है। सबसे पहले आप जाना चाहिए था आपको special court under this act, special court under this act, जो भी एरिया में आपके फॉल करता था उस पे जाना चाहिए था। कोई दिक्कत नहीं सर? नो दिक्कत, वेरी गुड मेरे बच्चा। सेकंड मेरे बच्चा वो कह रहे अगर ये नहीं है तो आप चले जाना स्पेशल कोर्ट। कौन से वाले स्पेशल कोर्ट के पास जाना? वो वाले स्पेशल कोर्ट के पास जाना जो हमने लगाया था कहां, सेक्शन जो हमने डेजिग्नेट करे थे अंडर सेक्शन 435 ऑफ, ऑफ कंपनीज एक्ट 2013, ठीक है। अगर ये भी नहीं है, ये है, ठीक है, पहले स्पेशल कोर्ट के पास, उस एरिया के स्पेशल कोर्ट पे जाना जो इस एक्ट में बना था, नहीं बनाया अभी तक, तो कंपनीज एक्ट वाले सर ये भी नहीं है तो चले जाना या तो कोर्ट ऑफ सेशन के पास, या तो कोर्ट ऑफ सेशन के पास जाओगे, या जाओगे मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के पास, मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट या जुडिशियल मैजिस्ट्रेट के कोर्ट के पास आपको जाना है, एज द केस में भी जिसके पास जुरिस्डिक्शन होगी उस एरिया की।
जुडिशियल मैजिस्ट्रेट। क्लियर है क्या मेरे बच्चा? यस सर, एकदम क्लियर है। सर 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 सर, हाँ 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 सर, अगर किसी एक एरिया में दो कोर्ट हो गए तो उन दोनों कोर्ट में से कौन सा कोर्ट के पास जाना है? अगर किसी एरिया की कॉमन जुरिस्डिक्शन में दो कोर्ट आ गए, जो दो कोर्ट है उस एरिया पे जुरिस्डिक्शन रखते हैं, तो कौन से कोर्ट के पास जाएंगे? तो लॉ कहता है उस कोर्ट के पास जाना जो हाई कोर्ट आपको बताएगा, उस कोर्ट के पास जाना जो कौन बताएगा, हाई कोर्ट आपको बताएगा। ठीक है, तो देखिए यही बात लिखी हुई है कि सारे ऑफेंसेस जो इस एक्ट में है उनकी सुनवाई स्पेशल कोर्ट करेंगे जो इस एक्ट में बनेंगे, यस और नो। लेकिन कौन से एरिया के, जहां पे रजिस्टर्ड ऑफिस होगा ना एलएलपी का, जिस एलएलपी ने गलत काम किया है या जिस एलएलपी के पार्टनर ने गलत काम किया है उस एलएलपी का रजिस्टर्ड ऑफिस होना मैंडेटरी, आपको पता है कि नहीं? तो एलएलपी का रजिस्टर्ड ऑफिस होना मैंडेटरी है, तो उस रजिस्टर्ड ऑफिस के एरिया को कौन सा स्पेशल कोर्ट देखता है उसके पास आपको जाके सुनवाई करेगी जाएगी। अच्छा, लेकिन जहां पर एक से ज्यादा स्पेशल कोर्ट है उस एरिया के लिए तो क्या करेंगे? तो कह रहा है भैया आप उसके पास जाना जो हाई कोर्ट आपको बताएगा, जो हाई कोर्ट आपको बताएगा। और यहां पे कंसर्न्ड वर्ड क्यों है? क्योंकि हाई कोर्ट भी स्टेट वाइज होते हैं, तो अगर उस एरिया का जो हाई कोर्ट होगा उस हाई कोर्ट के पास आपको जाके पता करना पड़ेगा कि किस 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 स्पेशल कोर्ट के पास जाकर आपको बात करनी है। क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर है। नॉर्मली ये स्पेशल कोर्ट्स क्यों बने हैं? नॉर्मली ये स्पेशल कोर्ट्स क्यों बने हैं? ये स्पेशल कोर्ट्स इसलिए बने हैं भैया कि वो llp act के ऑफेंसेस की सुनवाई कर सके, दूसरे एक्ट्स की सुनवाई के लिए क्या ये बने हैं? The answer is no. लेकिन, लेकिन इसका एक, एक एक्सेप्शन है, सुन लेना ध्यान से, कि भैया अगर हम इस एक्ट के अंदर सुनवाई कर रहे थे, इस एक्ट के किसी ऑफेंस की सुनवाई कर रहा था स्पेशल कोर्ट, स्पेशल कोर्ट इस एक्ट के अंदर सुनवाई कर रहा था, ठीक है, इस एक्ट के किसी ऑफेंस की सुनवाई कर रहा था, लेकिन उसे पता चला कि एक्यूज्ड, एक्यूज्ड ने इस एक्ट के अंदर तो ऑफेंस करा ही करा है, साथ में कोई और ऑफेंस करा है जो इस एक्ट को बिलोंग नहीं करता, तो वो स्पेशल कोर्ट के पास पावर है, उस ऑफेंस को भी वो सुन सकती है, उस, उसकी भी वो सुनवाई कर सकती है। क्लियर है क्या बच्चों? यानी लॉ कह रहा है वैसे तो स्पेशल कोर्ट्स ये वाले बने, ये सिर्फ एलएलपी की बात सुनेंगे, एलएलपी की सुनवाई करेंगे, llp act में जो ऑफेंसेस होंगे, लेकिन जो एक्यूज्ड है, एक्यूज्ड मतलब जिसपे, आ, क्या कहते हैं, जिसकी सुनवाई हो रही है भाई, जो मुजरिम है, आप ऐसा मान लीजिए, है ना, एक्यूज, जिसके ऊपर एक्यूज मतलब जिसको हमने लगाया है कि हाँ इसने गलत किया है, उसकी बात कर रहे हैं एक्यूज, ठीक है। तो उस एक्यूज की अगर हम बात करते हैं तो वो एक्यूज अगर इस एक्ट के अलावा किसी और, इस एक्ट के अलावा अगर किसी और एक्ट के अंदर भी ऑफेंस किया है तो वो भी स्पेशल कोर्ट साथ में ही सुन सकता है। नॉर्मली कौन से सुनेगा, इसी के, लेकिन अगर उस बंदे पे कोई और एलिगेशन है तो वो भी सुनवाई कर लेगा, वो भी सुनवाई कर लेगा। क्लियर है यहां तक सबको? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर है। अब आते हैं समरी ट्रायल के ऊपर। समरी ट्रायल देखो, सुनवाई ना दो तरह की होती है, देखना सुनवाई ट्रायल जो होते हैं वो टू टाइप के होते हैं। एक होता है समरी ट्रायल, ठीक है, और एक होता है रेगुलर ट्रायल। जैसे आपकी बैच होती है ना रेगुलर बैच और फास्ट ट्रैक बैच, वैसे ही सुनवाई भी समरी ट्रायल और रेगुलर ट्रायल होता है। तो लॉ देखो कितनी प्यारी बात लिखी लॉ ने, बड़ी प्यारी बात लिखी। लॉ ने कहा कि भैया notwithstanding anything contained in the code of civil criminal procedure 1973, code of criminal procedure क्या होता है, देखो वर्ड से ही पता चल रहा है, क्रिमिनल है ना, क्रिमिनल लिखा हुआ है, यानी क्राइम के ऊपर जो चीजें चलती है, आपने कोई किसी बंदे ने कोई क्राइम करा है उसकी सुनवाई के प्रोसीजर्स कहां लिखे हुए हैं, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर्स में लिखे हुए हैं, जो एक्ट कब आया था, 1973 का एक्ट है। लेकिन मेरे बच्चा द स्पेशल कोर्ट में कह रहा उस एक्ट में क्या लिखा वो छोड़ो, स्पेशल कोर्ट अगर उसको सही लगता है, इफ इट थिंक्स फिट, अगर स्पेशल कोर्ट को सही लगता है तो वो ऑफेंस को कैसे सुनेगा, समरी ट्रायल के थ्रू सुन सकता है, समरी ट्रायल के थ्रू सुन सकता है ऑफेंसेस को अगर उसे सही लगता है, यानी उसको ऑप्शन दे दिया कि वो रेगुलर ट्रायल से जाएगा या समरी ट्रायल से जाएगा। बट मेरे बच्चा ये सिर्फ ऑप्शन कब अवेलेबल है, अगर वो ऐसा ऑफेंस सुन रहा है जिसमें कि imprisonment for a term not exceeding three years है, यानी ये जो ऑप्शन दिया गया है ना, अगर उस ऑफेंस की एक्ट में तीन साल से ज्यादा की जेल बोली हुई है तो कभी भी समरी ट्रायल नहीं होगा, हमेशा रेगुलर ट्रायल होगा, हमेशा क्या होगा, रेगुलर ट्रायल होगा, समरी ट्रायल कभी नहीं हो सकता। बट स्पेशल कोर्ट को पावर दी गई है, अगर वो चाहे तो ऐसे ऑफेंसेस के लिए जहां पे कि जेल तीन साल से ज्यादा की नहीं है, नॉट एक्सीडिंग थ्री इयर्स है, वहां पे उसके पास ऑप्शन है, वो चाहे तो रेगुलर को समरी ट्रायल के थ्रू सुन सकता है, समरी ट्रायल के थ्रू सुन सकता है। लेकिन जब भी वो समरी ट्रायल के थ्रू सुनेगा तो वो कभी भी, कभी भी जो जेल है वो एक साल से ज्यादा की नहीं दे पाएगा।
जब भी वो समरी ट्रायल, यानी अगर उसने ये डिसाइड करा कि मैं समरी ट्रायल के थ्रू जा रहा हूं, तो वो मैक्सिमम कितने अक्यूज को कितनी सजा दे पाएगा? सिर्फ एक साल से ज्यादा की सजा नहीं दे सकता, एक साल तक की ही जेल कर सकता है in the case of summary trial. यानी समरी ट्रायल पे उस पर एक साल से ज्यादा की जेल, जबकि वो सुन कौन सा रहा था, हो सकता है वो वो सुन रहा हो जिसमें दो साल की जेल लिखी हो, बट लॉ कहता है आप उसमें भी आप उसे एक साल से ज्यादा की नहीं दे सकते अगर आप समरी वे में दे रहे हो तो। सर अगर लेकिन उसे लगा कि यहां पे दो साल की जेल देनी है तो, तो लॉ कहता है अगर आपको स्टार्टिंग में ही या समरी ट्रायल सुनते हुए ऐसा लगा कि भैया इसमें तो आपको एक साल से ज्यादा की जेल देनी पड़ेगी, तो आप उसको कन्वर्ट कर लेना रेगुलर ट्रायल में, तो आप उसको रीहियर करना केस को as per the procedure of regular trial, दोबारा से बुला लेना विटनेसेस को, दोबारा से सुन लेना पार्टीज को, और क्या करना समरी ट्रायल से रेगुलर ट्रायल पे आ जाना अगर आपको लग रहा है कि एक साल से ज्यादा की मुझे जेल देनी पड़ेगी इस बंदे को, क्योंकि ये बंदा बड़ा ही चतुर है। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर हो गया। गुड। नेक्स्ट आता है बेटा appeal and revision. Appeal and revision, पहले अपील वर्ड को समझते हैं, देखना। हाँ, अगर स्पेशल कोर्ट के डिसीजन से आप खुश नहीं हैं, ऐसा होता है ना कि आपने मम्मी को बताया आपकी छोटे भाई और आपकी लड़ाई हो गई थी, छोटे भाई और आपकी लड़ाई हो गई थी रिमोट के पीछे, टीवी के रिमोट के पीछे छोटे भाई और आपकी लड़ाई हो गई, और आपने उसे मारा, उसने आपको मारा, बहुत मारा है दोनों ने एक दूसरे को रिमोट के लिए, और आप मम्मी के पास गए और मम्मी ने कहा कि छोटा भाई ही सही है, तुम बेटा गलत हो, तुम तो बड़े हो गए हो। जबकि आपको पता है कि गलती उसकी थी, लेकिन मम्मी ने ममता में आके गलत वर्डिक्ट दे दी, गलत वर्डिक्ट दे दी, तो आप मम्मी के फैसले से खुश नहीं है। फिर आप जाते हैं पापा के पास, आप पापा के पास जाते हैं, पापा पापा भाई ने मुझे मारा है, मेरे छोटे भाई ने मुझे बहुत मारा पापा, और फिर आप पापा की सुनवाई के लिए जाते हैं। वैसे ही मेरे बच्चा, अगर आप स्पेशल कोर्ट के डिसीजन से खुश नहीं है तो लॉ कहता है कोई बात नहीं बेटा, हाई कोर्ट बैठा है ना, हाई कोर्ट बैठा है ना, उसके पास जाकर अपील लगाओ। यानी पहले मम्मी के पास जाके अपील लगाई थी, अगर मम्मी के फैसले से खुश नहीं हो कोई बात नहीं बेटा, हाई कोर्ट बैठा, हाई कोर्ट के पास जाके अपील लगाओ। इसी की बात हो रही है कि हाई कोर्ट जो है वो सारी पावर्स एक्सरसाइज कर सकता है जो चैप्टर नंबर 29 में दी हुई है, code of criminal procedure 1973, chapter number 29 में दी हुई है। और चैप्टर नंबर 29 का नाम क्या है? अपील नाम है मेरे बच्चा। यानी हाई कोर्ट के पास वो सारी पावर्स है स्पेशल कोर्ट की ऑर्डर को दोबारा से सुनने की, ठीक है, ये हो गया। देन उन्होंने बोला चैप्टर 30 की भी पावर है जिसका नाम है reference and revision. Reference and revision क्या हुआ? हाई कोर्ट ने भी हो सकता है कुछ गलत डिसीजन दे दिया हो तो वो अपने डिसीजन को ही रिव्यू कर सकता है, रिवाइज कर सकता है, उसी की बात करी गई है रेफरेंस एंड रिवीजन, ठीक है। और कौन सा हाई कोर्ट देखेगा? वो हाई कोर्ट देखेगा as if a special court within the local limits of the jurisdiction of the high court, यानी जिसकी ज्यूरिसडिक्शन में वो स्पेशल कोर्ट आता था आप उस हाई कोर्ट के पास जाकर अपील कर लेना, और अगर अपील के बाद उसने कुछ छोटी मोटी गड़बड़ कर दी तो रिवीजन भी करवा सकते हैं, रिवीजन भी करवा सकते हैं उसके ऑर्डर में। बस इतनी सी ही प्यारी सी बात इसमें लिखी हुई है, ज्यादा डिटेल में और मुझे लगता है हमें जाने की जरूरत इस सेक्शन को नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, can a person take the copy or extract of any document filed with registrar, will the same be admissible under the court of law as evidence? बड़े सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो हम रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास फाइल करती हैं एलएलपीज, करेक्ट। बड़े सारे रिटर्न्स हैं जो फाइल किए जाते हैं विद क्या, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। तो लॉ कह रहा है कि क्वेश्चन है आपसे कि क्या वो जो डॉक्यूमेंट्स है अगर उनका एक्सट्रैक्ट कोई बंदा आरओसी से निकलवाता है, क्या वो हम कोर्ट में प्रेजेंट कर सकते हैं क्या एज अ एविडेंस? तो इसी के बारे में बात हुई है कि कोई भी डॉक्यूमेंट, आओ कलर चेंज कर लिया जाए, आओ आओ आओ, any document required to be filed, recorded और रजिस्टर्ड। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट फाइल करना था, रिकॉर्ड करना था या रजिस्टर कराना था इस एक्ट में, तो वो आप फाइल भी कर सकते हैं, रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और रजिस्टर भी करा सकते हैं, रूल्स में जिस तरह की मैनर दी है उस प्रोसीजर को फॉलो करके, ठीक है, ओके। कॉपी, कॉपी मतलब पूरे डॉक्यूमेंट की कॉपी ले लिया आपने, या उसमें से छोटे से पार्ट की कॉपी ले ली, मतलब एक्सट्रैक्ट ले लिया। So a copy of document of any document या an extract from any document जो इलेक्ट्रॉनिकली फाइल्ड हुआ था, है ना, जो इलेक्ट्रॉनिकली फाइल्ड हुआ था, ये सबमिट हुआ था रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास, which is supplied, which is supplied और इश्यूड बाय द रजिस्ट्रार, ठीक है। आपने कॉपी ले ली रजिस्ट्रार से जाके और उसने आपको वो कॉपी दी, यानी पहले एलएलपी ने फाइल करा था डॉक्यूमेंट, अब कोई पर्सन कह रहा है भैया मुझे उस डॉक्यूमेंट की कॉपी दे दो जो एलएलपी ने फाइल करा था, या उस डॉक्यूमेंट का एक्सट्रैक्ट दे दो। तो अगर रजिस्ट्रार ने आपको उसका एक्सट्रैक्ट या कॉपी दी है अपना डिजिटल सिग्नेचर लगा के एज पर आईटी एक्ट 2013, तो हम ये मानेंगे कि आपके पास उसकी ट्रू कॉपी या ट्रू एक्सट्रैक्ट ही है उस डॉक्यूमेंट का, जो आप किसी भी प्रोसीडिंग्स में, किसी भी सुनवाई में क्या कर सकते हैं, एडमिसिबल कर सकते हैं in evidence as of equal validity. यानी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट किसके पास पड़ा है? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी ने आपको क्या दिया? उसकी सिर्फ एक कॉपी दी है, वो ओरिजिनल नहीं है, बट लॉ यहां पे पावर दे रहा है कि उस कॉपी को भी ओरिजिनल मान के एडमिट कर लिया जाएगा, उस पर शक नहीं किया जाएगा। ठीक है, ओके। अब ना हमने कॉपी ली ना हमने एक्सट्रैक्ट ली, हो सकता है हमने कोई इंफॉर्मेशन ली हो। तो कोई भी इंफॉर्मेशन जो रजिस्ट्रार ने दी है, रजिस्ट्रार, देखो आपने रजिस्ट्रार से पूछा कि इस एलएलपी ने लास्ट कब फाइल किया था अपना ये वाला रिटर्न, तो उसने क्या करा, आपको इंफॉर्मेशन दी अपने लेटर हेड पे लिख के कि इस तारीख को फाइल करा था और नीचे साइन करके दिया। So that is not a document, that is not a information, that is not a document, that is not a return, that is an information जो सप्लाइड करी है रजिस्ट्रार ने और सर्टिफाई भी करी है रजिस्ट्रार ने, कैसे, अपना डिजिटल सिग्नेचर करके कि हाँ हाँ ये ट्रू एक्सट्रैक्ट है किसी डॉक्यूमेंट का, तो वो भी आप क्या कर सकते हो, सबमिट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना। वो भी as a evidence court of law में चल सकता है, वो भी as a evidence court of law में चल सकता है, है ना। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है थ्योरी में और हो सकता है कोई केस स्टडी भी प्यारी सी बना ली जाए, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे बच्चा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है who has the power to appoint registrar, additional registrar, deputy registrar और असिस्टेंट रजिस्ट्रार। यानी ये रजिस्ट्रार की पोस्ट होती है बेटा, असिस्टेंट रजिस्ट्रार, उसके ऊपर आता है डेप्यूटी रजिस्ट्रार, उसके ऊपर आता है एडिशनल रजिस्ट्रार और उसके ऊपर आता है फाइनल रजिस्ट्रार, करेक्ट। तो ये पोस्ट है, इन पोस्ट को, इन पर्सन्स की पोस्ट को कौन अपॉइंट कर सकता है? पहले तो हमें यह समझना पड़ेगा कि इन्हें क्यों अपॉइंट करना है, है ना। फिर देखेंगे कि इन्हें कौन अपॉइंट कर सकता है। तो बेटा बड़े सारे काम हैं llp act से रिलेटेड, है ना। तो बड़े सारे काम है, एक तो मेन तो एलएलपी रजिस्ट्रेशन का ही काम है, ठीक है, और दूसरे और भी फंक्शंस है जो सेंट्रल गवर्नमेंट को करना है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट तो हर चीज नहीं कर सकती, तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, इन लोगों को अपॉइंट करती है जो कि अपने फंक्शंस वो सारे काम कर सके जो एक्ट में दिए गए हैं। तो उसी की बात करी गई है, for the purpose of exercising powers को एक्सरसाइज करने के लिए और डिस्चार्ज करने के लिए फंक्शंस को, ठीक है, जो कि as are conferred on the central government, जो इस एक्ट से या रूल से आए हैं, तो वो क्या करेंगे, वो रजिस्ट्रार को अपॉइंट कर सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट में अपॉइंट सच रजिस्ट्रार या एडिशनल, ये पोस्ट के नाम है बस, रजिस्ट्रार बंदे ही अपॉइंट होने हैं, एज इट इज कंसीडर, जित कितने करेगी अपॉइंट, कितने अपॉइंट करेगी, जितने उसको सही लगे, जितने उसको नेसेसरी लगेंगे ना, उतने अपॉइंट करेगी। किस लिए अपॉइंट कर रही है? For the registration of LLP या discharging functions under this act. Sir in registrar के पास क्या पावर और क्या ड्यूटीज होने वाली है? तो लॉ ने कहा भैया देखना कितनी प्यारी बात लिखता है, वो पावर और वो ड्यूटीज होने वाली है इनके पास। इनके पास कौन सी वाली पावर एंड ड्यूटीज? कौन से वाली पावर एंड ड्यूटीज? जो प्रिस्क्राइब करी जाएंगे, मतलब बताई नहीं है एक्ट में, कह रहा है जो हम प्रिस्क्राइब कर देंगे ना वो सारी पावर्स, मतलब वो ताकतें इनके पास होंगी, है ना, वो कर सकते हैं, और ड्यूटीज वो जिम्मेदारियां इनके ऊपर होंगी रजिस्ट्रार के ऊपर। रजिस्ट्रार मतलब यहां पे सारे रजिस्ट्रार की बात ये कर रहे हैं, ठीक है, ओके। साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी रजिस्ट्रार को ये बोल सकती है कि बना लो, क्या बना लो? सील बना लो। सील मतलब ठप्पा बना लो for the authentication of document, क्योंकि भैया अगर कोई डॉक्यूमेंट आएगा तो उसमें सील लगेगी तभी तो प्रूफ होगा कि आपने इशू करा है। तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट ये भी बोल सकती है रजिस्ट्रार को कि अपनी सील बना लो ताकि आप डॉक्यूमेंट्स को क्या कर सको, ऑथेंटिकेट कर सको, आप डॉक्यूमेंट को क्या कर सको, ऑथेंटिकेट कर सको। क्या यहां तक क्लियर हो गया है? I am going slow because these are the new section, so you should be able to understand everything in detail, है ना। यहां पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया तो आपको एटलीस्ट बनाते आना चाहिए, भले ही याद ना हो, कम से कम मीनिंग समझा होगा तो आप लिख तो पाएंगे। Is there any additional fees to be paid by LLP if it fails to file any document और रिटर्न विद इन विद रजिस्ट्रार? हाँ, तो लॉ कह रहा है, ये सवाल है, अगर किसी डॉक्यूमेंट को या रजि-, या रिटर्न को फाइल करने की एक टाइमलाइन दी हुई है एक्ट में कि ये चीज 30 दिन में फाइल हो जानी चाहिए, और एलएलपी उसे 30 दिन में फाइल नहीं करती है, मतलब उस टाइम लिमिट में फाइल नहीं करती है जिस टाइम लिमिट में उसे करना चाहिए था, तो क्या वो फाइल कर सकती है? क्या वो फाइल कर सकती है और एडिशनल फीस पे करके? एडिशनल फीस मतलब एक तो नॉर्मल फीस होती है, अगर आप टाइम पे भी पे करते हो, टाइम पे भी फाइल करते हो ना डॉक्यूमेंट्स को और रिटर्न्स को, है ना, टाइम पे भी फाइल करते हो तो लॉ कहता है भैया आपको एक प्रिस्क्राइब्ड फीस देनी है, बट अगर टाइम पे नहीं करते हो तो प्रिस्क्राइब्ड फीस तो देनी ही देनी है, साथ में एडिशनल फीस भी देनी पड़ेगी डिले के नाम पे, समझे? तो उसी की बात हो रही है कि कोई भी डॉक्यूमेंट अगर रजिस्टर कराना है और कोई भी रिटर्न अगर फाइल करना है, डॉक्यूमेंट अगर रजिस्टर कराना है या रिटर्न फाइल करना है इस एक्ट में किसके पास? रजिस्ट्रार के पास, और आप उसे टाइम पे देना भूल गए, टाइमलाइन पे देना भूल गए, तो क्या आप उसे बाद में दे सकते हैं उस टाइम के? यस, आप बाद में दे सकते हैं, लेकिन उसमें दिक्कत आएगी। क्या दिक्कत आएगी? आपको प्रिस्क्राइब्ड फीस के साथ एडिशनल फीस पे करनी पड़ेगी। यानी ये बोल रहे हैं आपको पहले तो देनी पड़ेगी प्रेस्क्राइब्ड फीस जो नॉर्मली आप देते जब टाइम पे फाइल करते, साथ में हम आपसे ना एडिशनल फीस भी लेंगे। इसको हम नॉर्मली लेट फाइलिंग फीस भी बोलते हैं, बट यहाँ पे इसको एडिशनल फीस के नाम से जाना गया है, ठीक है। और वो कितनी होगी? कह रहे जितनी प्रिस्क्राइब्ड करेगी उतनी होगी, टाइम भरते हुए जितनी भी प्रिस्क्राइब होगी उतनी देनी पड़ेगी। अच्छा, अब वो डॉक्यूमेंट अगर डिले हो गया था या रिटर्न डिले हो गया था तो हो सकता है उसकी कोई पेनल्टी भी बताई गई हो, हो सकता है उसकी कोई पेनल्टी बताई गई हो, तो क्या वो माफ हो जाएगी एडिशनल फीस पे करने से? नहीं। यानी अगर उसकी कोई पेनल्टी भी बताई गई है, पेनल्टी इफ एनी, वो भी पे करोगे, यानी प्रिस्क्राइब्ड फीस पे करोगे, एडिशनल फीस पे करोगे, पेनल्टी कोई प्रिस्क्राइब्ड है वो भी पे करोगे, साथ में अगर कोई पेनल्टी मतलब फाइन की बात कर रहा हूं यहां पे, इंप्रिजनमेंट या कोई भी अदर एक्शन, इंप्रिजनमेंट नहीं लिखता हूं, अदर एक्शन लिख देता हूं, ज्यादा सोफिस्टिकेटेड शब्द हो जाएगा, है ना, क्या बोलते हो, अदर एक्शन वो भी होगा आपके ऊपर। तो लॉ ने यही कहा, नॉर्मल फीस, एडिशनल फीस, कोई पेनल्टी हुई वो भी लगाई जाएगी और अदर एक्शन होगा वो भी लिया जाएगा, उस पर कोई इंपैक्ट नहीं है जस्ट बिकॉज आपने एडिशनल फीस पे करी है। ये मत समझना कि मैंने एडिशनल फीस पे कर दी तो अब मुझे फाइन नहीं लगेगा, मैंने एडिशनल फीस पे कर दी तो मुझे कोई और एक्शन नहीं लिया जाएगा। ना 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 ना, एडिशनल फीस तो लेंगे ही, साथ में ये सब भी करेंगे आपके साथ, ठीक है, ओके। नाउ अब लॉ चाहे तो हर चीज के लिए डिफरेंट फीस या एडिशनल फीस बता सकता है, जैसा भी उसको लगेगा, जैसा भी उसको लगेगा, यानी हर क्लास ऑफ एलएलपी के लिए वो अलग-अलग भी बता सकता है। कहता है स्मॉल एलएलपी के लिए ये होगी, फॉरेन एलएलपी के लिए ये होगी एडिशनल फीस, तो वो उसकी मर्जी है, वो कैसे किसके लिए कितनी एडिशनल फीस बता रहा है, वो लॉ ने उसके ऊपर छोड़ दिया है, उनकी पावर है, ठीक है, okay sir. Now going towards the differences, इसमें दो ही डिफरेंस है बेटा, एलएलपी वर्सेस पार्टनरशिप फर्म, यानी नॉर्मल पार्टनरशिप और जो Limited Liability Partnership आई है वही, करेक्ट, इन दोनों में क्या फर्क है, और कंपनीज में और एलएलपी में क्या फर्क है, तो दो ही डिफरेंसेस हैं, एक आ जाए तो मजा ही आ जाए, आप पढ़ के गए हो तो, है ना। चलो देखते हैं एक एक डिफरेंस, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है डिफरेंसेस। देखो सबसे पहला क्या है, यहां पे एलएलपी है और इस तरफ क्या है, पार्टनरशिप फर्म है। कौन सा एक्ट रेगुलेट करता है, कौन सा एक्ट रेगुलेट करता है? तो लॉ कहता है भैया कौन सा एक्ट रेगुलेट करता है एलएलपी को? Limited Liability Partnership Act 2008, Limited Liability Partnership Act 2008 regulate करता है, जबकि पार्टनरशिप को the Indian Partnership Act 1932 regulate करता है। अच्छा, बॉडी कॉर्पोरेट इसमें से कौन सी है?
कौन सी बॉडी कॉर्पोरेट है? सर एलएलपी बॉडी कॉर्पोरेट है और पार्टनरशिप बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है। ओके बेटा, सेपरेट लीगल एंटिटी कौन सी है? Sir LLP separate legal entity अपने मेंबर से यानी अपने पार्टनर से, बट पार्टनरशिप जो है वो सिर्फ ग्रुप ऑफ पर्सन है, वो एक सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है। क्रिएशन कैसे बनती है? एलएलपी बनती है रजिस्ट्रेशन से, जबकि पार्टनरशिप सिर्फ एग्रीमेंट से बन जाती है, फिर चाहे वो ओरल हो चाहे रिटर्न हो। रजिस्ट्रेशन किसमें मैंडेटरी है? सर एलएलपी में रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है, पार्टनरशिप में वॉलंटरी यानी ऑप्शनल है, ठीक है। लेकिन यह बात याद रखना कि रजिस्टर्ड पार्टनरशिप ही थर्ड पार्टीज के ऊपर केस कर सकती है। परपेचुअल सक्सेशन, परपेचुअल सक्सेशन यानी पार्टनर्स के मरने के बाद भी कौन सी पार्टनरशिप है जो चलती जाएगी चलती जाएगी, उस पर कोई इंपैक्ट नहीं होता, यानी डेथ हो जाए, इंसेनिटी हो जाए, कुछ भी हो जाए पार्टनर्स को, बट कौन सी पार्टनरशिप थी? एलएलपी। एलएलपी को कुछ नहीं होता, एलएलपी को कुछ नहीं होता, जबकि पार्टनरशिप जो नॉर्मल पार्टनरशिप होती है उसकी एग्जिस्टेंस अफेक्ट होती है, उसकी एग्जिस्टेंस अफेक्ट हो जाती है। नाम की अगर बात करें तो एलएलपी के नाम के आगे क्या लगाना जरूरी है? एलएलपी के नाम के आगे Limited Liability Partnership, यहां पे शिप नहीं आया, रुको मैं लिख देता हूं, है ना, the word Limited Liability Partners लिखा हुआ ना मेरे बच्चा, यहाँ पे पार्टनरशिप आएगा, ठीक है। तो नेम ऑफ द एलएलपी के आगे Limited Liability Partnership या स्मॉल एलएलपी लिखा होना ही चाहिए, एलएलपी लिखा ही होना चाहिए। बट कह रहा है पार्टनरशिप फर्म के लिए ऐसी कोई गाइडलाइंस नहीं है, have any name as per their choice, मैं मानता हूं, बट मैं इससे थोड़ा सा डिफर करता हूं। रीजन बीइंग, अगर एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप होती है तो उसके ब्रैकेट में नाम के आगे रजिस्टर्ड लगाना जरूरी होता है, जो यहां पे बात मेंशन करनी चाहिए थी इंस्टीट्यूट को, बट उन्होंने नहीं करी है, ठीक है, कोई बात नहीं, अब नहीं करी है तो यही याद करेंगे कि भैया कोई गाइडलाइन नहीं दे रखी है, the partners can have any name पे एज पर देयर गाइडलाइंस, ठीक है। और इवन यहाँ पे भी थोड़ी सी गाइडलाइन है, एम्परर वगैरह नाम नहीं यूज कर सकते, रॉयल नाम नहीं यूज कर सकते, बट ये लाइन से मैं मतलब खुश नहीं हूं जब ये लाइन आती है नो गाइडलाइंस वाली इंस्टीट्यूट लिखता है, because there are some guidelines, वो यहां पर आनी चाहिए थी, बट ठीक है, जो लिखा है भैया वही याद कर लिया जाएगा। चलो लायबिलिटी, लायबिलिटी, हर पार्टनर की लायबिलिटी एलएलपी के केस में क्या होती है? लिमिटेड होती है। कितनी लिमिटेड होती है? सिर्फ उसको एग्रीड कंट्रीब्यूशन, यानी उसने जितना बात किया है एग्रीड कंट्रीब्यूशन उतना ही देना होता है।
स्टडी मटेरियल में एक वर्ड मिसिंग है, एक्सेप्ट वर्ड मिसिंग है, ठीक है, यानी फ्रॉड के केस में लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाती है, ठीक है, तो वहाँ पे ना एक्सेप्ट वर्ड मिसिंग है आपके स्टडी मटेरियल में, उसको अपडेट कर लेना जो बच्चा बुक से पढ़ रहा है। So except in case of the wilful fraud, यानी अगर पार्टनर जानबूझ के फ्रॉड करता है तो उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, वरना उसकी लायबिलिटी क्या रहती है, लिमिटेड रहती है up to the agreed contribution. लेकिन पार्टनरशिप के केस में तो सब में ही, चाहे फ्रॉड हो चाहे ना हो, उसे फ्रॉडिया ही समझा जाता है और अनलिमिटेड लायबिलिटी रहती है, उसके पर्सनल एसेट्स को भी घेरे में ले लिया जाता है। म्यूचुअल एजेंसी का कंसेप्ट किसमें एप्लीकेबल होता है? म्यूचुअल एजेंसी का कंसेप्ट एप्लीकेबल होता है पार्टनरशिप में, करेक्ट, जिसमें एक पार्टनर दूसरे पार्टनर का क्या होता है, एजेंट भी होता है और प्रिंसिपल भी होता है। लेकिन एलएलपी के केस में एक पार्टनर सिर्फ एलएलपी को बाइंड कर सकता है, यानी एक पार्टनर सिर्फ किसका एजेंट माना जाता है, एलएलपी का, ना कि दूसरे पार्टनर्स का। डेजिग्नेटेड पार्टनर्स का कॉन्सेप्ट किसमें है? डेजिग्नेटेड पार्टनर्स का कॉन्सेप्ट जो है वो एलएलपी में है कि मिनिमम दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए, वो भी इंडिविजुअल डेजिग्नेटेड पार्टनर, जिसमें से एक रेसिडेंट इन इंडिया होना चाहिए, यानी 120 दिन इंडिया में रहना चाहिए। बट ऐसा कोई भी बात इंडियन Partnership Act में नहीं दी गई है, ऐसी कोई भी बात इंडियन Partnership Act 1932 में नहीं दी गई है। कॉमन सील की बात करूँ तो कॉमन सील किसमें है? एलएलपी में है, वो भी ऑप्शनल है, चाहो तो रख लो चाहो तो मत रखो as a official signature, but partnership में ऐसा, नॉर्मल पार्टनरशिप में ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं है। लीगल कंप्लायंसेस की अगर बात करें तो कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? यहाँ पे लीगल कंप्लायंसेस की जगह पता पॉइंट क्या होना चाहिए था? रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ लीगल कंप्लायंसेस होना चाहिए था। Responsible person for legal compliances, ठीक है, कौन पर्सन रिस्पॉन्सिबल होगा लीगल कंप्लायंसेस के लिए? तो एलएलपी में तो एक अलग से ही पार्टनर होते हैं जिनका नाम होता है डेजिग्नेटेड पार्टनर, तो सारे डेजिग्नेटेड पार्टनर जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कंप्लायंसेस के लिए और पेनल्टीज के लिए। लेकिन नॉर्मल Partnership Act में एक तो कंप्लायंसेस पहले ही कम होते हैं, बट उसमें सारे के सारे पार्टनर्स होते हैं, क्योंकि वहाँ पे डेजिग्नेटेड पार्टनर जैसा कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं, ठीक है। एनुअल फाइलिंग ऑफ अगर डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ जो सालाना करने होते हैं, तो एलएलपी को फाइल करने होते हैं, ये एनुअल स्टेटमेंट्स फाइल करनी होती हैं, ठीक है, एनुअल रिटर्न फाइल करना होता है, statements of accounts and solvency file करना होता है। लेकिन पार्टनरशिप को ऐसी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, पार्टनरशिप को ऐसी कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। क्लियर है क्या? फॉरेन पार्टनरशिप, क्या फॉरेन नेशनल जो बाहर के सिटीजन है, बाहर के नेशनल है, क्या वो एलएलपी में पार्टनर बन सकते हैं? The answer is yes. But क्या वो नॉर्मल पार्टनरशिप में पार्टनर बन सकते हैं? The answer is no. But अगर आप ये, ये बात याद रखेंगे, जब हमने इंडियन Partnership Act 1932 पढ़ा था ना, ये लाइन आपको कहीं नहीं पढ़ाई थी मैंने, ना आपके स्टडी मटेरियल में ये लाइन लिखी हुई है। जब हमने इंडियन Partnership Act पढ़ा था कि फॉरेन नेशनल यानी बाहर का बंदा पार्टनर नहीं बन सकता, उसका रीजन है हमने ये लाइन क्यों नहीं पढ़ी थी, बिकॉज ये लाइन इंडियन Partnership Act से आती ही नहीं है। ये लाइन आती है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट की गाइडलाइन से कि फेमा में लिखा हुआ है कि कोई भी बाहर का बंदा जो है वो यहाँ पे पार्टनर नहीं बन सकता है। बट ठीक है, याद कर लेंगे इस बात को भी। ओके, माइनर पार्टनर या बेनिफिशियरी बन सकता है क्या? तो एलएलपी में माइनर ना तो पार्टनर ना ही बेनिफिशियरी बन सकता है। एलएलपी के केस में माइनर पार्टनर भी नहीं बन सकता और बेनिफिशियरी भी नहीं बन सकता, जबकि पार्टनरशिप के केस में वो पार्टनर तो नहीं बन सकता, बट क्या बन सकता है, बेनिफिशियरी बन सकता है with the prior consent of all the existing partners. Clear है यहां तक? ये आपको इजीली क्लियर हो जाएगा अगर आपने इंडियन Partnership Act का हमारा लेक्चर पूरा देखा होगा या कहीं से पढ़ा हुआ होगा, तो आपको कोई भी डिफरेंस में दिक्कत नहीं आएगी, बिकॉज हर चीज ऑलरेडी पार्टनरशिप की कवर हो चुकी थी और एलएलपी की यहां पे कवर कर ली है, है ना। ठीक है, नेक्स्ट आता है एलएलपी और कंपनी में डिफरेंस, Limited Liability कंपनी में क्या डिफरेंस है। तो देखो दोनों के एक्ट अलग हैं, llp act 2008, कंपनीज एक्ट 2013। मेंबर पार्टनर्स, एलएलपी में जो पर्सन पैसा डालता है उसको पार्टनर कहते हैं, जबकि कंपनी के केस में जो शेयर्स खरीदता है उसको मेंबर कहते हैं। इंटरनल गवर्नेंस स्ट्रक्चर की बात करें तो कहां से रेगुलेट होता है? एलएलपी में हर चीज एग्रीमेंट से ही होती है रेगुलेट, हर चीज इंटरनली कैसे चलेगा वो एग्रीमेंट देखा जाता है, लेकिन यहां पर कंपनीज एक्ट 2013 से इंटरनल गवर्नेंस रेगुलेट होता है। नाम की बात करें तो एलएलपी के नाम के आगे Limited Liability Partnership या एलएलपी आना मैंडेटरी है। वहीं अगर कंपनी की बात करें तो पब्लिक कंपनी के केस में सिर्फ वर्ड लिमिटेड आना जरूरी है एंड में, और प्राइवेट लिमिटेड और प्राइवेट कंपनी के केस में private limited as suffix, suffix मतलब जो एंड में आता है, है ना, जो एंड में आता है, बाद में आता है, उसकी बात कर रहे हैं, वो आना जरूरी है। Number of members partners, number of members partners minimum कितने होने चाहिए? दो मेंबर्स। दो मेंबर्स नहीं, यहाँ पे आई शुड, क्या मैं यहां लिख सकता हूं दो पार्टनर होने चाहिए? क्या बोलता है मेरा बच्चा? ठीक है, दो पार्टनर्स होने चाहिए। Maximum no such limit, act में कोई लिमिट नहीं दी गई है। इंडिविजुअल्स और बॉडी कॉर्पोरेट अपने नॉमिनीज के थ्रू जो है वो बन सकते हैं। इंडिविजुअल डायरेक्टली और बॉडी कॉर्पोरेट अपने नॉमिनी के थ्रू पार्टनर्स बन सकते हैं एलएलपी में। वहीं अगर मैं इनकी बात करता हूं तो प्राइवेट कंपनी में मिनिमम कितने थे? दो, और मैक्सिमम कितने थे? 200 मेंबर्स, जिनकी काउंटिंग भी स्पेशल तरीके से होती है। पब्लिक कंपनी के केस में मिनिमम सात मेंबर्स और मैक्सिमम पे कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मेंबर्स कौन बन सकता है? कोई भी organisation, trust, another business firm और इंडिविजुअल्स बन सकते हैं। लायबिलिटी ऑफ मेंबर्स, एलएलपी के पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होती है? लिमिटेड होती है। कितनी? Extent of agreed contribution except in case of intention is fraud. और Limited Liability कंपनी के केस में कितनी होती है? Liability of a member is limited to the amount unpaid on the shares held by them, यानी सिर्फ उतना शेयर्स पे जितना पैसा देना बाकी है उतना ही आप उनसे मंगा सकते हैं। Management, the business of the company managed by the partners, यानी जो बिजनेस का मैनेजमेंट है, यहाँ पे मैनेजमेंट क्या लिख दूँ? मैनेजमेंट, हाँ, यहाँ पे कंपनी वर्ड नहीं आएगा मेरे बच्चा, यहाँ पे ना एलएलपी वर्ड आएगा, ठीक है। आप इसको देख लेना, मुझे लगता है ये बात फिर स्टडी मटेरियल में भी गलत लिखी होगी अगर यहाँ गलत आई है, है ना, तो ये देख लेना आपके स्टडी मटेरियल में तो नहीं यहाँ पे कंपनी लिखा हुआ है, यहाँ पे एलएलपी वर्ड होना चाहिए था, ठीक है। The business of the LLP managed by the partners including the designated partner, यानी जो मैनेजमेंट है ना वो कौन करेगा? वो सारे पार्टनर्स करते हैं including designated partner. But company के केस में कौन मैनेज करता है बिजनेस? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करता है, जिनको अपॉइंट किसने करा होता है? शेयर होल्डर्स ने अपॉइंट करा होता है। मिनिमम नंबर्स ऑफ डायरेक्टर और डेजिग्नेटेड पार्टनर मिनिमम कितने होते हैं? दो डेजिग्नेटेड पार्टनर चाहिए होते हैं, हमने llp act में पढ़ा। बट डायरेक्टर मिनिमम कितने चाहिए होते हैं ये हमने कंपनीज एक्ट में नहीं पढ़ा। ये सीए इंटर सीए फाइनल पे कवर किए जाता है कि डायरेक्टर्स कितने होते हैं भैया। ये फाउंडेशन लेवल का पॉइंट नहीं है, इसलिए हमने जब कंपनीज एक्ट पढ़ा था तो ये बातें हमें पता नहीं चली थी, बट डिफरेंसेस में उन्होंने लिख दिया तो हमें याद करनी पड़ेगी। प्राइवेट कंपनी के केस में दो डायरेक्टर्स, पब्लिक कंपनी के केस में तीन डायरेक्टर्स लगते हैं, ठीक है। यहां पे मेरे बच्चा खत्म हो जाता है फाइनली हमारा बिजनेस लॉस का syllabus. बिजनेस लॉस का syllabus 60 मार्क्स का हमने कवर कर लिया है और मुझे लगता है लेक्चर ज्यादा लंबा नहीं हुआ होगा लिमिटेड एलएलपी का जो हम पढ़ा रहे थे, है ना। तो फाइनली जिनका लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा उसको क्या लिखना है भाई साहब? अब की बार CA Foundation बार, अब की बार CA Foundation बार। और मैं जानता हूं कि कई बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए हैं, लेकिन how to write in exam उन्हें क्लियर नहीं हो रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो मेरे बच्चा उसी पे ही आने वाला है, how to write law in exam, how to write law in exam like a ranker. Detailed video होने वाला है, आपके सारे doubts को वो फॉर श्योर क्लैरिफाई कर देगा। इतना डिटेल्ड वीडियो आपने उस पर कभी नहीं देखा होगा इस टॉपिक के ऊपर, ठीक है। तो अब की बार CA Foundation पास 60 मार्क्स की तैयारी हो गई है, अब बस हमें बाकी के 40 मार्क्स की तैयारी करनी है, that is BCR. बहुत मजा आने वाला है, BCR में भी आप चिंता मत करिएगा, ऐसे ही पढ़ेंगे जैसे हमने लॉ में पढ़ा। Thank you and bye bye.